तो हाय एवरीवन, मेरा नाम pratik jagati और आज का हमारा वीडियो लेक्चर बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि आज हम करेंगे one of the most important topic, that is आपका interest rate risk management. इस टॉपिक के अंदर हम क्या-क्या पहले कवर करेंगे, पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम स्ट्रेट अवे क्वेश्चंस पे मूव करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सबसे पहले मैं आपको ये समझाऊंगा इंटरेस्ट रेट ऑप्शंस, जहां पर हम ये सीखेंगे कि कॉलर स्ट्रेटेजी कैसे वर्क करता है अगर आपको इंटरेस्ट रेट में हेजिंग करना हो, that is cap option, floor option. इससे रिलेटेड दो क्वेश्चन भी है जो आपको प्रीवियस आरटीपी में भी मिल जाएंगे। तो ये दोनों क्वेश्चन हम इसी वीडियो में कवर करेंगे। क्वेश्चन वन और क्वेश्चन टू, एक में कैप ऑप्शन का क्वेश्चन है और दूसरा है आपका कैप एंड फ्लोर का। ये दोनों क्वेश्चन प्रीवियस आरटीपी में भी है, तो मैं बता रहा हूँ ये छोड़ के नहीं जा सकते, ये दोनों क्वेश्चन हम कवर करेंगे। ये करने के बाद इसके बाद हम डिस्कस करेंगे forward rate agreement. Forward rate agreement के मैं आपको कंसेप्ट समझाऊंगा इजीली विदाउट एनी फॉर्मूला। ये कंसेप्ट क्लियर करने के बाद हम question number four, question number five, maximum सारे जितने क्वेश्चन है वो सारे क्वेश्चन कर लेंगे। बस मैं बता दूं एक क्वेश्चन मैं आपको नहीं कराऊंगा, that is interest rate future का क्वेश्चन नहीं कराऊंगा। क्यों नहीं कराऊंगा? क्योंकि ये क्वेश्चन अकेला एक घंटा ले लेगा। तो यहां पर इसके लिए भी मैंने आपके लिए एक ऑप्शन रखा है, जहां पर आप क्या कर सकते हो, आप जाना मेरे Android Application में जाना, जिसके बारे में फर्दर डिस्कशन करके बता दूंगा, आप वहां से इसको आराम से देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिना कोई परचेज करे। फिर ये करने के बाद फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट करने के बाद हम स्वैपिंग का कंसेप्ट सीखेंगे, जहां पर हम स्वैपिंग के जितने क्वेश्चन हैं, जितने सारे प्रैक्टिस मैनुअल स्टडी मटेरियल के जो क्वेश्चन हैं, वो सारे क्वेश्चंस भी मैं आपको कवर करा दूंगा अल्टीमेटली। तो that means interest rate risk management हमारा यहाँ पर हम कह सकते हैं कि हमारा हंड्रेड परसेंट कवरेज हो जाएगा, वो भी विद इन ए शॉर्ट टाइम, बहुत कम से कम टाइम में हम पूरा का पूरा ये कवर कर देंगे। और मैं आपको बता दूं एक और खास बात, अगर आपको मेरा पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ चाहिए तो एज यूजुअल आप क्या करोगे, मेरा टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लोगे। अब उसका लिंक कहाँ मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे दिया है, आप वहां से जाओ एंड टेलीग्राम चैनल से आप डाउनलोड कर सकते हो इजीली, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड कोई अगर डाउट हो तो कमेंट करना और प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना अगर मेरा वीडियोस पसंद आ रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इंटरेस्ट रेट ऑप्शंस, जहां पर हम ये सीखेंगे कि cap options and floor options का यूज लेके आप कैसे इंटरेस्ट रेट्स का हेजिंग कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपके साथ एग्जांपल शेयर कर रहा हूं, मान लो मैं, मैंने क्या किया, मार्केट से मैंने टेन लाख रुपीस बोरो किया at the rate floating interest rate. अब आप बोलोगे फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट क्या हो गया? अगर मैं मार्केट से फिक्स इंटरेस्ट रेट में बोरो करता हूँ, मान लो फॉर फाइव ईयर्स के लिए मुझे लोन चाहिए, मैंने फंड्स बोरो किया टेन लाख रुपीस फाइव ईयर्स के लिए। अगर मैं फिक्स इंटरेस्ट पे, फिक्स रेट पे बोरो करता हूँ तो मुझे every year fix rate of interest देना पड़ेगा। That is अगर एट परसेंट है तो मुझे हर साल एट परसेंट ही देना पड़ेगा। मार्केट का कुछ भी रेट हो जाए फर्क नहीं पड़ता। पर यहाँ पर मैंने फिक्स रेट पे बोरोइंग नहीं किया, मैंने बोरोइंग किया फ्लोटिंग रेट इंटरेस्ट पे बोरोइंग। मतलब मुझे एवरी ईयर इंटरेस्ट देना पड़ेगा, पर एवरी ईयर मुझे ये देखना पड़ेगा कि मार्केट का क्या रेट है। जो एवरी ईयर मार्केट का इंटरेस्ट रेट होगा उस टाइम पे वही इंटरेस्ट रेट मुझे देना पड़ेगा, जिसको हम कहते हैं फ्लोटिंग रेट। मान लो लाइबोर का हम यूज लेंगे, मान लेते हैं फॉर एग्जांपल, वापस से मैं रिपीट कर रहा हूँ, मैंने फाइव ईयर्स के लिए लोन बोरो किया है और मुझे इंटरेस्ट हर सिक्स मंथ्स में देना है। एवरी सिक्स मंथ्स में मुझे इंटरेस्ट देना पड़ेगा। कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा? मैंने आपसे कहा कि फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट है तो मान लेते हैं लाइबोर, जो लाइबोर होगा एवरी सिक्स मंथ्स उस लाइबोर के रेट में मैं इंटरेस्ट दूंगा। लाइबोर क्या हो गया? लंदन इंटरबैंक ऑफर रेट, जो कि आपका जनरली तीन महीने छह महीने का साल का अलग अलग रेट्स निकलता है, वो जो मार्केट का रेट है हम उसे कहते हैं। लाइबोर भी होता है, माइबोर भी होता है, अलग अलग टाइप्स का होता है। तो यहाँ पर मान लो हमने लाइबोर पे हमने किया सारा सौदा कि जो लाइबोर का रेट होगा हर छः महीना में वो रेट्स में मार्केट को दूंगा। तो सिंपल सा बात है, मार्केट से मैंने टेन लाख रुपीस बोरो किया है और एवरी सिक्स मंथ्स में उसे इंटरेस्ट दूंगा लाइबोर का रेट पे, जो लाइबोर का रेट होगा वो मैं इंटरेस्ट दूंगा। अब देखो मान लेते हैं फॉर एग्जांपल लाइबोर का रेट हो गया पहले छः महीने में एट परसेंट, मुझे कितना देना है? एट परसेंट का छः महीने का फोर परसेंट देना पड़ेगा मुझे, क्योंकि एट परसेंट तो पर एनम है, तो फोर परसेंट मुझे देना पड़ेगा। मान लो नेक्स्ट छः महीना में इंटरेस्ट रेट हो गया ट्वेल्व परसेंट, तो ट्वेल्व परसेंट का छः महीने का सिक्स परसेंट होता है, तो मुझे सिक्स परसेंट देना पड़ेगा। मतलब मार्केट में मुझे फ्लक्चुएट करेगा मेरा इंटरेस्ट रेट, जो मार्केट में मुझे इंटरेस्ट रेट देना वो डिपेंड करेगा लाइबोर के रेट पे। तो अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि मुझे डर किस बात का होगा, इंटरेस्ट रेट बढ़े कि इंटरेस्ट रेट गिरे। देखो ना, अगर इंटरेस्ट रेट गिरता है तब तो मेरे लिए खुशी की बात है। मान लो इंटरेस्ट रेट हो गया फोर परसेंट पर एनम, तो मुझे टू परसेंट ही देना पड़ेगा छह महीने का, तो मैं तो खुश हो जाऊंगा ना क्या मुझे कम इंटरेस्ट देना पड़ेगा क्योंकि मेरा इंटरेस्ट आउटफ्लो हो रहा है। तो मैं चाहूंगा कि इंटरेस्ट रेट गिरे, मैं कभी नहीं चाहूंगा इंटरेस्ट रेट बढ़े। सोचो ना, अगर इंटरेस्ट रेट ट्वेंटी परसेंट हो गया तो मुझे छह महीने का इंटरेस्ट देना पड़ेगा टेन परसेंट, अगर इंटरेस्ट रेट थर्टी परसेंट हो गया तो मुझे छह महीने का इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा फिफ्टीन परसेंट। मतलब मुझे डर इस बात का है कि कहीं इंटरेस्ट रेट बढ़ ना जाए, इस बात का मुझे डर है। अब मैंने फ्लोटिंग में बोरिंग तो कर लिया, पर मुझे डर सता रहा है, मैं रात को सो नहीं पा रहा हूँ, मुझे नींद नहीं आ रही, यार क्या पता इंटरेस्ट रेट बढ़ गया तो फिर क्या होगा, ये मेरा टेंशन सता रहा है। तो इस टेंशन से बचने के लिए आपके पास एक उपाय है, उस उपाय को कहा जाता है कैप ऑप्शन। कैप ऑप्शन क्या, कैसे वर्क करता है अभी हम ये समझेंगे। अब देखो हम सेपरेट थिंग रखेंगे। मेरा एक कॉन्ट्रैक्ट है, किसके साथ? मार्केट में कॉन्ट्रैक्ट है, मार्केट से मैंने फंड्स बोरो किया है और मार्केट में मैं फ्लोटिंग रेट दूंगा। मैं वापस से रिपीट कर रहा हूँ, टेन लाख रुपीस मार्केट में फंड्स मैंने बोरो किया है और उस पर मैं इंटरेस्ट देने वाला हूँ हर छः महीना में लाइबोर का रेट पे। अब ये हो गया साइड में। अब मैंने क्या किया, एक और कॉन्ट्रैक्ट पे एंटर करना चाहा। क्यों एंटर करना चाहा? ताकि मैं कैप ऑप्शन पे हेजिंग कर सकूँ। वो कॉन्ट्रैक्ट मान लो मैं आप लोगों के साथ कर रहा हूँ, आप लोगों जिस जो मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट करोगे, मैंने आप लोगों से कहा चल ना एक, एक काम करते हैं, हम लोग एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं जहां पर तू मुझे एक ऑप्शन देना, मतलब आप लोग मुझे एक ऑप्शन दोगे और मैं बदले में आज आप लोग को एक नॉमिनल प्रीमियम दूंगा। जो हम लोग ऑप्शन में पढ़ते थे ना कि मैं आपको एक प्रीमियम दूंगा और आप मुझे एक हक दोगे। हक क्या चीज़ का दोगे? मैंने आपसे बोला कि अगर इंटरेस्ट रेट एट परसेंट के ऊपर जाता है, अगर इंटरेस्ट रेट एट परसेंट के ऊपर जाता है, किसका लाइबोर का रेट अगर एट परसेंट के ऊपर जाता है, तो वैसा सिचुएशन में जितना ऊपर जाएगा उतना आप मुझे देना।
ये मैंने हक आपसे ले लिया। अब आप बोलोगे आप थोड़े ना फ्री में हमें हक दोगे, नहीं दोगे, बदले में आप क्या लेते हो, प्रीमियम लेते हो। और ऑब्वियस सा बात है, आपके दिमाग में थॉट आ रहा होगा कि इंटरेस्ट रेट तो बढ़ेगा नहीं, तो आप उस तरीके से आपको ये मानना पड़ेगा कि वहां पर दो अलग-अलग पार्टीज रहते हैं जिनका अलग-अलग थॉट्स रहता है, तभी तो ये सब वर्क करेगा। तो यहाँ पर आप मुझे एक ऑप्शन दोगे, आप लोग मुझे एक हक दोगे और बदले में मैं आज आपको एक नॉमिनल प्रीमियम दूंगा। और हर छः महीना में जब इंटरेस्ट रेट एट परसेंट के ऊपर जाएगा तो जितना ऊपर जाएगा उतना मुझे एक्स्ट्रा पैसा दोगे, और अगर नीचे जाएगा तो मुझे आपको देना नहीं, क्योंकि मैंने आपसे हक लिया है, मैंने आपको हक दिया नहीं है। हक लेने के लिए बदले में मैंने आपको प्रीमियम दिया है ना। तो यहाँ पर आप मत बोलना कि फाइव परसेंट हो गया तो मैं आपको दूंगा, नहीं दूंगा मैं आपको। जनरली आप इंश्योरेंस कंपनीज का बात करते हो तो आप प्रीमियम देके मेडिक्लेम वगैरह का कराते हो तो इंश्योरेंस कंपनी बीमार होता है तो थोड़े ना आप पैसा देते हो। तो वैसे आप समझो यहाँ पर मैं हक ले रहा हूँ, मैं हक दे नहीं रहा, और बदले में मैं प्रीमियम पे कर रहा हूँ। तो यहाँ पर अब मानते कि क्या होगा, मान लो नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में क्या हो गया, इंटरेस्ट रेट हो गया ट्वेल्व परसेंट। नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में इंटरेस्ट रेट ट्वेल्व परसेंट हो गया आपका पर एनम, और हमने कॉन्ट्रैक्ट कर रखा आपके साथ कितना, एट परसेंट का कॉन्ट्रैक्ट कर रखा हुआ है, है ना। तो यहां पर ऊपर गया कि कितना गया, एट परसेंट के ऊपर गया, मतलब ऑप्शन एक्सरसाइज होगा, और आप लोग मुझे कितना दोगे, एट परसेंट के ऊपर कितना गया, फोर परसेंट गया ना। तो फोर परसेंट का छह महीने का यानी टू परसेंट आप लोग मुझे दोगे, क्योंकि छह छह महीने का कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है हमारा, तो फोर परसेंट तो पर एनम हुआ, छह महीने का टू परसेंट आप मुझे दोगे। अब देखो मार्केट में कितना हो गया, मार्केट में हो गया ट्वेल्व परसेंट, जो ट्वेल्व परसेंट वही तो मार्केट का रहेगा। तो मार्केट में ट्वेल्व परसेंट का छह महीने का मुझे कितना देना, मुझे सिक्स परसेंट देना, मतलब मार्केट में मुझे देना है सिक्स परसेंट छह महीने का, और आपसे मुझे मिलना है टू परसेंट छह महीने का। तो अल्टीमेटली मेरा नेट कितना लग रहा है, फोर परसेंट ही तो लग रहा है छह महीने का, मतलब आठ परसेंट पर एनम ही लग रहा है मेरा। तो यानी मुझे आपको ये समझाना है कि अगर मैं कैप ऑप्शन में एंटर करता हूं तो वैसा सिचुएशन में मेरा फायदा हो जाता है, मतलब मेरा रिस्क जो है वो रिस्क मिटिगेट हो जाता है। वापस एग्जांपल को कंटिन्यू रखते हैं, मान लेते हैं फॉर एग्जांपल फिफ्टीन परसेंट इंटरेस्ट हो गया मार्केट का, मार्केट का इंटरेस्ट रेट हो गया फिफ्टीन परसेंट, तो मुझे मार्केट में देना पड़ेगा फिफ्टीन, क्योंकि मैंने फ्लोटिंग में बोरो किया है। लेकिन इधर साइड में मैंने आप लोगों के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया ना कि एट परसेंट के ऊपर जाएगा तो जितना ऊपर जाएगा उतना आप मुझे देना। तो मार्केट में फिफ्टीन परसेंट का छः महीना मुझे कितना देना पड़ेगा, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, और आप मुझे एट परसेंट के ऊपर गया सेवन परसेंट, सेवन परसेंट का छः महीने का कितना, साढ़े तीन परसेंट, थ्री पॉइंट फाइव परसेंट आप मुझे दोगे, यानी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट मुझे मार्केट में देना है और आप मुझे दोगे थ्री पॉइंट फाइव परसेंट, यानी अल्टीमेटली मेरा लगा कितना, फोर परसेंट ही मेरा लगा इफेक्टिवली छः महीने का, और पर एनम बोलोगे तो एट परसेंट ही होगा। अब वापस एक और ले लेते हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट हो गया मार्केट का, मार्केट का रेट हो गया ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो मुझे मार्केट में देना पड़ेगा twelve point five percent six months का, मुझे twelve point five percent six months का मार्केट में देना, और यहाँ पर एट परसेंट के ऊपर ऑप्शन एक्सरसाइज होगा तो आप मुझे कितना दोगे, एट के ऊपर कितना गया, सेवनटीन परसेंट गया ना, तो सेवनटीन परसेंट का छह महीने का एट पॉइंट फाइव परसेंट आप मुझे दोगे।
तो मुझे ये पता चला कि 12.5% तो मुझे मार्केट में देना है सिक्स मंथ्स का, और आप मुझे दोगे कितना, 8.5%, यानी अल्टीमेटली मेरा तो 4% नहीं लगा इफेक्टिवली। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि अगर इंटरेस्ट रेट 8% के ऊपर जाएगा तो जितना भी ऊपर चला जाए मेरा तो इफेक्टिवली छः महीने का 4% ही लगेगा, मतलब पर एनम मेरा 8% ही लगेगा। तो मैंने क्या किया, मैंने कैपिंग लगा दिया, मैंने 8% पे कैपिंग लगा दिया, मैंने एक अलग से कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, उस कैपिंग के चलते वो ऊपर जा रहा है तो मुझे बेनिफिट मिल जा रहा है, क्योंकि 8 के ऊपर जाएगा तो जितना ऊपर जाएगा मार्केट में तो मुझे पूरा ही देना है, पर आपसे मुझे एक्सेस जितना 8 के ऊपर जा रहा है उतना मुझे आपसे मिल जाएगा। तो ये प्लेन हमने समझा इस तरीके से कि कैसे वर्क करता है। अब यहाँ पर आप देखो, मान लेते हैं मार्केट का इंटरेस्ट रेट हो गया जस्ट 4%। अब मार्केट का इंटरेस्ट रेट 4% हो जाएगा तो मुझे मार्केट में देना ओनली 2% छः महीने का, और इधर ऑप्शन लैप्स हो जाएगा क्योंकि मैंने तो हक लिया है, हक दिया नहीं है ना। तो यानी आपको ये समझना है कि अगर 4 से नीचे भी मेरा हो सकता है, 4 से नीचे भी मेरा लग सकता है क्योंकि मैंने हक लिया है, लेकिन 4 से ऊपर मेरा नहीं जाएगा, ये मुझे समझना है। अब फटाफट से एक और एग्जांपल ले लेते हैं, इस बार छः छः महीने का लिया था तो आप कहीं ना कहीं कंफ्यूज हो जा रहे हो, तो हम क्या करते हैं पर एनम का ले लेते हैं, फटाफट से पर एनम का रखते हैं। तो मान लेते हैं कि मैंने मार्केट में 10 लाख रुपीस बोरो किया है, एट, अ, फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट में मार्केट में दूंगा, 10 लाख बोरो किया फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट मार्केट में दूंगा। अभी चल रहा है, चलो पहला छः महीने का लाइबोर चल रहा है 8%, है ना, तो मुझे कितना देना है, पहला छः महीना नहीं, गलत ले लेते, पूरा साल भर का लेते हैं। फर्स्ट ईयर का लाइबोर चल रहा है 8%, तो मुझे मार्केट में 8% देना है। अब मुझे क्या डर लग रहा है आगे जाके कि कहीं लाइबोर बढ़ जाएगा तो मुझे ज़्यादा देना पड़ सकता है। मैंने आप लोगों से एक सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट करा लिया, मैंने सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट ये करा आप लोगों से कि अगर सुनो इस बार, इस बार मैं 8% का कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं आप लोगों से इस बार कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हूँ 10% का। मैंने आप लोगों से कहा कि अगर 10% के ऊपर जाएगा, अगर 10% के ऊपर जाएगा तो जितना ऊपर जाएगा उतना आप मुझे देना पड़ेगा, बदले में मैं आपको नॉमिनल प्रीमियम दूंगा। अभी प्रीमियम की बात नहीं कर रहे एक बार हम, बदले में नॉमिनल प्रीमियम मैं आपको दूंगा। तो 10% का स्ट्राइक रेट पे मैंने आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। तो ऐसा सिचुएशन में पता है क्या होगा, भले इंटरेस्ट रेट कितना भी बढ़ जाए मेरा 10% ही लगेगा। कैसे लगेगा मैं आपको समझा रहा हूँ। मान लेते हैं नेक्स्ट ईयर आपका मार्केट का interest rate that is LIBOR हो गया 15%, तो मुझे मार्केट में कितना देना, 15% देना है, और आप मुझे कितना दे दोगे, ऑप्शन एक्सरसाइज होगा ना, 10 के ऊपर गया, आप मुझे कितना दे दोगे, आप मुझे दोगे 5%, तो 5% मेरे पास आपसे आ जाएगा, मुझे मार्केट में देना 15%। अल्टीमेटली मेरा लगा कितना, मेरा जस्ट 10% ही लगा। मान लेते हैं मार्केट का इंटरेस्ट रेट हो गया 40%, फोर जीरो, फोर्टी परसेंट हो गया, मुझे मार्केट में देना 40%, और इधर 10 के ऊपर कितना गया, 30 तक, 30 एक्स्ट्रा हो गया ना, 40, 10 के ऊपर 40 तक, यानी 30% आप मुझे दोगे, तो 30 आप मुझे दोगे, मैं मार्केट को दूंगा 40, यानी मेरा लगा कितना, 10% लगा। मतलब आपको ये समझना, जिस स्ट्राइक रेट पे मैं ऑप्शन खरीदूंगा, कैप ऑप्शन खरीदूंगा जिस स्ट्राइक रेट पे, उससे ज़्यादा मेरा इंटरेस्ट लगने वाला नहीं है।
उतना ही मेरा लगेगा। जिस स्ट्राइक रेट में मैं खरीदूंगा उतना ही लगेगा, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा। हाँ, उससे कम लग सकता है अगर इंटरेस्ट रेट गिरता है तो, क्योंकि तब तो ऑप्शन लैप्स होगा ना आपका, और मार्केट में जितना गिरा हुआ उतना ही आपको देना पड़ेगा, पर उससे ज़्यादा मेरा कभी नहीं लगेगा। इस तरीके से कैप ऑप्शन वर्क करता है। बस हालांकि कैप ऑप्शन का एक ही डिमेरिट है कि हमारा प्रीमियम लगता है, प्रीमियम हमारा लगेगा, भले इंटरेस्ट रेट कुछ भी हो हमें प्रीमियम देना पड़ेगा, नॉमिनल सा प्रीमियम देना पड़ेगा, वो अलग बात है। अदरवाइज वो प्रीमियम अगर आप देते हो तो आपने कैपिंग लगा दिया है, जहां पर जिस स्ट्राइक रेट में आपने कैपिंग लगाया उसके ऊपर जाने पर आपका एक रुपया भी एक्स्ट्रा नहीं लगने वाला, आपका सेट ऑफ हो जाएगा। जो भी मार्केट का रेट बढ़ेगा तो मार्केट में आपको ज़्यादा पे करना पड़ेगा, वो आपका सेटअप हो जाएगा किसके साथ में, जो आपने ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट किया, कैप ऑप्शन का कॉन्ट्रैक्ट किया उसके साथ सेटअप हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने समझा कि किस तरीके से कैप ऑप्शन वर्क करता है। अब हम इसी से रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे, जो डेट is ये क्वेश्चन आपके स्टडी मटेरियल में भी मिलेगा आपको, प्रैक्टिस मैनुअल में भी ये क्वेश्चन है आपके, और I think पिछले टर्म, टर्म के आरटीपी में भी है ये क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन आप समझ सकते हो कितना ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन वन को हम पहले ऑरली डिस्कस करेंगे, ऑरली आपको समझ में आ जाएगा, फिर सॉल्यूशन करके मजा आएगा। हम पहले ऑरली सॉल्व कर देंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। X Y Z limited borrows pound fifteen million of six months LIBOR plus ten percent for a period of twenty four months. यानी इसका बोरोइंग कितना है, ट्वेंटी फोर मंथ्स का बोरोइंग पीरियड है इसका, दो इयर्स, टू इयर्स का, और ये हर सिक्स मंथ्स में इंटरेस्ट देने वाला है। एवरी सिक्स मंथ्स ये इंटरेस्ट देगा। कितना, लाइबोर प्लस टेन परसेंट का ऑब्वियस बात है आधा, क्योंकि लाइबोर प्लस टेन परसेंट जो है ना ये, ये ऑब्वियसली पर एनम है, तो इसका आधा ही देना पड़ेगा आपको छः महीना में। The company anticipates a rise in LIBOR, इसे डर लग रहा है कि कहीं इंटरेस्ट रेट बढ़ गया, लाइबोर बढ़ गया तो ज़्यादा पे करना पड़ेगा ना, तो ये एंटिसिपेट कर रहा है कि बढ़ेगा। Hence it proposes to buy a cap option, capping लगाना चाहता है ये from its banker at the strike rate of eight percent. यानी ये स्ट्राइक रेट एट परसेंट आप बोलोगे किसका, इस लाइबोर का। यानी एट परसेंट के ऊपर अगर ये लाइबोर जाएगा तो वैसा सिचुएशन में क्या होगा, वैसा सिचुएशन में जो कैप ऑप्शन एक्सरसाइज होगा और वहां से आपको मिल जाएगा बेनिफिट। तो लमसम प्रीमियम, प्रीमियम मैंने बोला था ना प्रीमियम देना पड़ता है आपको ख-, अगर कैप ऑप्शन खरीदोगे आप। वन परसेंट लगने वाला for the entire, entire word important है, पूरा का पूरा एंटायर रिसेट पीरियड का एक ही बार लगेगा one percent lump sum. And the fix rate of interest is seven percent per annum, बता दिया, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। The actual position of LIBOR during the forthcoming reset period is under, देखो अलग अलग रिसेट पीरियड का इंटरेस्ट दिया हुआ है, लाइबोर का रेट दिया हुआ है, मतलब फर्स्ट सिक्स मंथ्स में कितना हो गया, नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में कितना हो गया, नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में कितना लाइबोर का रेट हो गया, ये मैं बता दिया। फोर्थ वाले का बता नहीं तो हम इग्नोर करेंगे। You are required to show how far interest rate risk is hedge through cap option. For calculation workout figures at each stage up to four decimal point. चलो ठीक है, अब मेरा बात ध्यान से सुनो। यहाँ पर हमने क्या किया, स्ट्राइक रेट क्या किया, एट परसेंट के स्ट्राइक रेट पे हमने सौदा किया, मतलब लाइबोर प्लस टेन परसेंट आपको देना है, लाइबोर प्लस टेन परसेंट आपको देना है, ये आपको समझ में आया, ये पूरा पर एनम का है। तो यानी अगर लाइबोर को हमने एट परसेंट में डन कर दिया स्ट्राइक रेट में, यानी एट परसेंट के ऊपर जाएगा तो कैप एक्सरसाइज होगा, ये हमें पता चला। एट परसेंट प्लस टेन परसेंट कितना होता है, ये होता है एटीन परसेंट और इसका छः महीने का होगा आपका नाइन परसेंट, क्योंकि छः छः महीना में हम देंगे ना इंटरेस्ट। तो मैं ये कहना चाहता हूँ आपको कि नाइन से ऊपर लगेगा ही नहीं, क्योंकि एट अगर लाइबोर का रेट आपका एट परसेंट है तो अल्टीमेटली आपको छः महीने का फोर परसेंट तक ही आपका लगने वाला है, उसके ऊपर तो कैप से मिल जाएगा आपको। और इधर टेन का आधा फाइव यानी नाइन परसेंट से ज़्यादा आपका नहीं लगने वाला। मैं आपको पहले ये क्लियर कर रहा हूँ। अब हम आगे वेरीफाई करते हैं। अब देखो मान लेते हैं फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट रिसेट पीरियड में लाइबोर हो गया कितना, नाइन परसेंट हो गया, लाइबोर हो गया नाइन परसेंट। हमें मार्केट में कितना देना है, हमें मार्केट में देना है नाइन प्लस टेन, क्योंकि लाइबोर प्लस टेन परसेंट तो हमें मार्केट में देना है। ये रहा नाइन प्लस टेन यानी नाइनटीन परसेंट का आधा कितना होता है, नाइन पॉइंट फाइव परसेंट हमें मार्केट में देना पड़ेगा। फर्स्ट सिक्स मंथ्स में अगर लाइबोर का रेट हो जाता है नाइन परसेंट और हमें मार्केट में देना छह महीने का लाइबोर प्लस टेन परसेंट, ये रहा यहाँ पर दिया हुआ, वापस से मैं रिपीट कर रहा हूँ। तो लाइबोर हो गया नाइन, मार्केट का रेट नाइन हो गया, नाइन प्लस टेन कितना हो गया नाइनटीन परसेंट, हमें तो छह महीने का देना है, तो नाइनटीन परसेंट का छह महीने का कितना हुआ नाइन पॉइंट फाइव परसेंट। मतलब मुझे पता चला कि मुझे मार्केट में देना है फर्स्ट सिक्स मंथ्स में नाइन पॉइंट फाइव परसेंट, ये मुझे पता चला। अब हम देखेंगे क्या कैप एक्सरसाइज हो रहा है, हम ये चेक करेंगे। देखो एट परसेंट स्ट्राइक रेट है लाइबोर का और हो गया कितना नाइन परसेंट, तो वन परसेंट बढ़ाना तो वन परसेंट का आपको बेनिफिट मिलेगा, पर पूरा वन परसेंट मिलेगा नहीं, पूरा वन परसेंट तो पर एनम है, क्योंकि ये एट परसेंट भी पर एनम है, ये भी पर एनम है, तो वन परसेंट पर एनम का बेनिफिट हो रहा है, कैप एक्सरसाइज हो रहा है, एट के ऊपर गया, कैप एक्सरसाइज हो गया वन परसेंट का, पर हमने तो छः छः महीने का कैप ले रखा है, ऑब्वियस बात जो आपका आउटफ्लो होगा बोरोइंग में वैसा ही आप कैपिंग लोगे। तो यहाँ पर वन परसेंट का छः महीने का कितना हुआ पॉइंट फाइव परसेंट, मतलब कैप से आपका ये तो आउटफ्लो हुआ और कैप से आपका आया पॉइंट फाइव परसेंट, यानी अल्टीमेटली नेट कितना लगा आपका, नेट नाइन परसेंट ही तो लगा, क्योंकि नाइन पॉइंट फाइव परसेंट मार्केट में लगेगा, कैप एक्सरसाइज होगा, पॉइंट फाइव परसेंट आपके पास आएगा, अल्टीमेटली आपका लगेगा नेट नाइन परसेंट ही लगेगा। दूसरे केस में, दूसरे केस में आप देखो नाइन पॉइंट फाइव परसेंट अगर हो जाता है तो, तो मार्केट में कितना लगेगा नाइन पॉइंट फाइव प्लस टेन, है ना, क्योंकि लाइबोर प्लस टेन परसेंट हम दे रहे हैं, तो नाइन पॉइंट फाइव लाइबोर हो गया प्लस टेन, नाइनटीन पॉइंट फाइव का आधा देना है छह महीने का, यानी कितना आएगा नाइन पॉइंट सेवन फाइव परसेंट। मतलब मुझे मार्केट में जो मैंने रियल में बोरोइंग किया है मुझे nine point seven five percent market में देना है, ये मुझे समझ में आया। और इधर क्या कैप एक्सरसाइज हो रहा है, एट के ऊपर गया क्या, हाँ गया ना, नाइन पॉइंट फाइव हो गया, यानी वन पॉइंट फाइव परसेंट से कैप एक्सरसाइज हो रहा है, इसका छह महीना कितना होता है पॉइंट सेवन फाइव परसेंट, मतलब पॉइंट सेवन फाइव परसेंट आपको मिलेगा कैप से, और नाइन पॉइंट सेवन फाइव मार्केट में लगा, यानी नेट कितना लगा, नेट लगा नाइन परसेंट, ये भी वेरीफाइड हो रहा है। दूसरे तीसरे वाले सिचुएशन में, तीसरे वाले सिचुएशन में मार्केट में कितना देना है टेन, लाइबोर प्लस टेन परसेंट, टेन प्लस टेन कितना होगा ट्वेंटी परसेंट, लाइबोर भी टेन और टेन यानी ट्वेंटी परसेंट का छः महीने कितना देना है टेन परसेंट, यानी हमें पता चला मार्केट में तो हमें टेन परसेंट देना है, मार्केट में हमें टेन परसेंट देना है। और क्या कैप एक्सरसाइज हो रहा है एट परसेंट, एट परसेंट लाइबोर का स्ट्राइक रेट था, हो गया कितना टेन परसेंट, तो हाँ कैप एक्सरसाइज होगा टू परसेंट छः महीने का, यानी वन परसेंट से कैप एक्सरसाइज होगा।
यानी अल्टीमेटली नेट कितना आएगा, नाइन परसेंट। तो देखो ना, हर सिचुएशन में हमारा नेट कितना लग रहा है, हर सिचुएशन में हमारा नेट नाइन परसेंट ही लग रहा है, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा। हाँ, उससे कम लग सकता है नाइन परसेंट से अगर लाइबोर गिरेगा तो, पर नाइन से ज़्यादा कभी नहीं लगेगा। ये आपका हर सिचुएशन में लगेगा और जो प्रीमियम लगना वो तो लगेगा आपका। तो मैंने एक बार के लिए आपको ये समझा दिया वेरीफाई करके कि देखो ना कितना प्रॉपर तरीके से हमारा हैजिंग हो रहा है, जहां पर हमने पहले ही निकाल लिया था कि नाइन परसेंट से ज़्यादा हमारा नहीं लगेगा। मैंने पहले ही बताया था नाइन से ज़्यादा आपका नहीं लगेगा, क्योंकि जो स्ट्राइक रेट है उतना ही आपका लगेगा। स्ट्राइक रेट हमने क्या लिया, लाइबोर का एट परसेंट लिया ना, और लाइबोर प्लस टेन परसेंट में एट प्लस टेन कितना, एटीन का आधा नाइन परसेंट। तो नाइन परसेंट से ज़्यादा तो लगना ही नहीं, कोई हालत में भी नाइन परसेंट से आपका ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लगेगा यहाँ पर। तो मैंने ये आपको जो समझाया, ये हालांकि आपका क्वेश्चन में ये चीज़ आपको नहीं देना, ये मैंने आपके सेल्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए समझाया, क्योंकि इस क्वेश्चन में ऐसा पूछा नहीं गया, ये मैं रब कर रहा हूँ पूरा, इस क्वेश्चन में ऐसा पूछा नहीं गया। इस क्वेश्चन में इन्होंने जो रिक्वायरमेंट हमसे मांगा है, हमें तो रिक्वायरमेंट के हिसाब से आंसर देना पड़ेगा। इन्होंने हैजिंग का रिक्वायरमेंट मांगा ही नहीं। इन्होंने हमसे क्या मांगा, इन्होंने हमसे ये मांगा you are required to show how far interest rate risk hedge risk is hedge through cap option. मतलब आपको ये बताना है कि कैप ऑप्शन से आपका कितना इंटरेस्ट रेट का हैजिंग हुआ, मतलब हम ये बताएंगे कि कैप ऑप्शन से हमें बेनिफिट कितना मिला। तो हम यहाँ पर सबसे पहले तो ये निकालेंगे कि कैप ऑप्शन एक्सरसाइज होने पर हमारे पास फंड्स कितना आ रहा है, इनफ्लो कितना आ रहा है। हम कैसे निकालेंगे, देखो हम लिखेंगे यहाँ पर inflow from cap option first reset period में क्या हुआ इनफ्लो फ्रॉम कैप ऑप्शन। देखो यहाँ पर हम ये चेक करना आराम से करेंगे। एट परसेंट स्ट्राइक रेट है, एट परसेंट स्ट्राइक रेट है लाइबोर का, और हो गया कितना नाइन परसेंट फर्स्ट रिसेट पीरियड में, यानी वन परसेंट आपका बढ़ा, वन परसेंट छः महीने का पॉइंट फाइव परसेंट, यानी पॉइंट फाइव परसेंट तो मिलेगा ना मुझे, इनफ्लो होगा ना, किस पे, पाउंड फिफ्टीन मिलियन पे, यानी मैं ये लिखूंगा पाउंड फिफ्टीन मिलियन पे नाइन परसेंट माइनस एट परसेंट, यानी वन परसेंट आपका एक्सरसाइज होगा इंटू सिक्स बाई ट्वेल्व, ये तो होगा हमारा, कितना आएगा हम ये चेक कर लेते हैं, यानी आएगा कितना पॉइंट वन पॉइंट फाइव यानी सेवेंटी फाइव थाउजेंड आएगा, ये पाउंड सेवेंटी फाइव थाउजेंड का बेनिफिट आएगा। आप चेक कर सकते हो यहाँ पर, ये आ गया हमारा। फिर दूसरे वाले सिचुएशन में हम देखते हैं, दूसरे वाले सिचुएशन में आप देखो एट आपका स्ट्राइक रेट है, नाइन पॉइंट फाइव परसेंट हो चुका है, मतलब वन पॉइंट फाइव परसेंट बढ़ा, वन पॉइंट फाइव परसेंट का छः महीना पॉइंट सेवन फाइव परसेंट आपका कैप से आपको बेनिफिट मिलेगा ना, इनफ्लो मिलेगा। इसको भी हम ऐसे लिख सकते हैं pound fifteen million into nine point five percent minus eight percent into six by twelve, ये आएगा, यानी ये आ जाएगा कितना thirty seven thousand five hundred, इसमें ऐड कर देंगे एटी फाइव, यानी कितना आपका one lakh twelve thousand five hundred आएगा।
One lakh twelve thousand five hundred ये आपका इनफ्लो हो रहा है। किससे? कैप से, कैप एक्सरसाइज होकर आपका इतना इनफ्लो हो रहा है। ये कैप एक्सरसाइज होने की वजह से आपका इतना इनफ्लो हो रहा है। तीसरे सिचुएशन में पाउंड फिफ्टीन मिलियन, तीसरा रिसेट पीरियड में क्या हो गया, एट एक्सरसाइज था, एट स्ट्राइक था, टेन हो चुका है, तो टू परसेंट बेनिफिट छः महीने का वन परसेंट मिलेगा आपको। हम यहाँ लिखेंगे ten percent minus eight percent into छः बाई ट्वेल्व ना, यानी वन परसेंट ही आपका आने वाला अल्टीमेटली। पाउंड आएगा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। आप कैलकुलेटर से चेक कर सकते हो। तो इस तरीके से देखो ना, हमने कैप एक्सरसाइज क्या क्या होगा, ये हमने अमाउंट निकाल लिया, हमने निकाला फर्स्ट रिसेट पीरियड में हमें इतना बेनिफिट मिलेगा कैप से, सेकंड रिसेट पीरियड में हमें इतना बेनिफिट मिलेगा कैप से, थर्ड रिसेट पीरियड में हमें इतना बेनिफिट मिलेगा कैप से। अब ये तो हमें पता चल गया कि कैप से हमें इतना बेनिफिट मिलने वाला है, पर प्रीमियम भी तो लगेगा आपका, तो रियल में इतना बेनिफिट नहीं मिलेगा, प्रीमियम भी तो हमारा खर्चा लगेगा। तो प्रीमियम आउटफ्लो कितना हो रहा है, हमारा प्रीमियम आउटफ्लो हो रहा है इनिशियली एक ही बार लगेगा। देखो प्रीमियम का खर्चा लगेगा क्या, हाँ लगेगा, लमसम प्रीमियम का खर्चा लगेगा कितना, वन परसेंट। वन परसेंट हमारा प्रीमियम का खर्चा लगेगा lump sum entire entire reset period के लिए एक ही बार लगेगा आपका। तो वन परसेंट अगर आपका लगेगा प्रीमियम, यहाँ पर आप मत बोलना छः महीना, ये आपका प्रीमियम मतलब कमीशन है देखा जाए तो, ये कमीशन सीधा आपका जो भी अमाउंट है उस पर लिया जाता है, इस पर कोई पीरियड नहीं है ना, ये एंटायर रिसेट पीरियड का डायरेक्टली कमीशन इतना लिया जा रहा है। तो मतलब वन परसेंट हम सीधा अमाउंट पे लगाएंगे, पीरियड मत लगाना यहाँ पर, लॉजिकली खुद सोचो गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे प्रीमियम आउटफ्लो क्या होगा, one percent of pound fifteen million है ना, तो pound one point five point one five million आएगा आपका, point one point one five million pound हो गया आपका। Point one five million pound मतलब क्या, one lakh fifty thousand pound होगा ना। ये आपका कब लगेगा, जीरोथ ईयर में हमारा ये लगेगा, इतना हमारा प्रीमियम आउटफ्लो कब लगेगा, जीरोथ ईयर में लगेगा। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन ने हमें ये बताया तो नहीं यहाँ पर कि प्रीमियम आप जीरोथ ईयर में नहीं दोगे फ्यूचर ईयर्स में दोगे, ऐसा बताया नहीं। पर इन्होंने क्वेश्चन ने क्या बोला पता है, and the fix rate of interest is seven percent per annum. मतलब जैसे हम होता है ना कि हम कोई कार खरीदना चाहते हैं तो कार हम इनिशियली देंगे, इनिशियली हम खरीदेंगे तो मान लो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड में हमारा कार आ रहा है, लेकिन अगर हम मान लो फ्यूचर में पेमेंट करेंगे तो फ्यूचर में इंस्टॉलमेंट देंगे तो उसमें तो इंटरेस्ट भी होगा, तो फ्यूचर में तो हमें इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा, ये आपको समझना है ना। और यहाँ पर क्वेश्चन ने क्लेरिफाई नहीं किया हमें, क्वेश्चन को बता देना था चला के कि भैया देखो ना यहाँ पर ये स्पॉट आज पेमेंट नहीं करेगा, ये फ्यूचर में इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करेगा, तो इसको इंटरेस्ट के साथ इसका क्या इंस्टॉलमेंट बनेगा बताओ, ऐसा नहीं बोला इन्होंने, बस हल्का सा हिंट दे दिया हमें कि fix rate of interest seven percent per annum है। मतलब हम ये मानेंगे कि ये जो one lakh fifty thousand pound जो है ना, टोटल फोर रिसेट पीरियड है, चार अलग अलग रिसेट पीरियड है ना टोटल, ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पे नहीं दिया जाएगा। हम ये एज्यूम करें ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तोड़ तोड़ के, तोड़ तोड़ के, तोड़ तोड़ के ये चार पीरियड में दिया जाएगा, चार पीरियड में दिया जाएगा। और रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या लेंगे हम, सेवन परसेंट। अब देखो ये तो छः महीना है, फर्स्ट सिक्स मंथ है, सेकंड सिक्स मंथ है, थर्ड सिक्स मंथ है, फोर्थ सिक्स मंथ है, ये तो छः छः महीने का पीरियड है। तो छः छः महीने का पीरियड अगर हम लेंगे तो इंटरेस्ट रेट आपका दिया हुआ है मार्केट का, ये यूज़ करने के लिए कितना सेवन परसेंट दिया हुआ है ना, पर हम इसे लेंगे कितना, ये पर एनम है, हम तो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट लेंगे सिक्स मंथ्स का, हमें सिक्स मंथ्स का थ्री पॉइंट फाइव परसेंट। मतलब हमें अभी क्या करना है, सिक्योरिटी एनालिसिस आपने पढ़ा होगा, मैंने उसका भी वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, है ना। तो आप वहां पर समझोगे हम क्या कर सकते हैं, हम ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड को हमें यहाँ पहुँचाना है, यहाँ पहुँचाना है, यहाँ पहुँचाना है और यहाँ पहुँचाना है। तो आप बोलोगे अच्छा ये चार अलग पीरियड में पहुंचाना है, काम करो ना one lakh fifty thousand divided by four कर दो, पहुंचा दो अलग अलग, यानी thirty seven thousand five hundred यहाँ पहुंचा दो, thirty seven thousand five hundred यहाँ पहुंचा दो। आप बोलोगे thirty seven thousand five hundred यहाँ पहुंचा दो, thirty seven thousand five hundred यहाँ पहुंचा दो। मैं कहूँगा गलत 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 गलत, नहीं हो सकता ऐसा। अरे भैया अगर फ्यूचर में दोगे तो इंटरेस्ट भी तो लगेगा आपका, तो इंटरेस्ट भी लगेगा हमारा, तुम्हें इंटरेस्ट कैलकुलेट करना पड़ेगा यहाँ पर। वो हम कैसे करेंगे ये हम समझते हैं। वन लाख फिफ्टी थाउजेंड को हमें ये तो पता चला कि चार हिस्सों में भेजना है, है ना। एक आपका फर्स्ट फर्स्ट सिक्स मंथ में भेजना है, दूसरा सेकंड सिक्स मंथ में, तीसरा थर्ड सिक्स मंथ में, चौथा फोर्थ सिक्स मंथ में, चार हिस्सों में भेजना है। अब हम कैसे भेजेंगे? अब देखो जीरो ईयर तो प्रेजेंट वैल्यू में रहता है और यहाँ पर फ्यूचर में क्या रहता है, इंटरेस्ट रहता है फ्यूचर में। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हमें निकालना पड़ेगा कि अगर फर्स्ट सिक्स मंथ में यहाँ पर वन है, यहाँ पर अगर वन है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर वन है, तो इसका वैल्यू क्या होगा। अगर फर्स्ट सिक्स मंथ्स में वन वैल्यू है तो प्रेजेंट का क्या होगा, one divided one point one divided one point zero three, three point five percent था ना, तो जीरो थ्री फाइव से लेंगे हम, यानी पॉइंट नाइन सिक्स सिक्स आएगा। पहले वाला पॉइंट नाइन सिक्स आएगा, दूसरे वाला पॉइंट नाइन थ्री थ्री, चौथे वा, तीसरे वाला point nine zero two and चौथे वाला हो जाएगा पॉइंट एट सेवन वन। ये मैंने ऐसा इसलिए लिया क्योंकि पॉइंट नाइन सिक्स वन में अब आप थ्री पॉइंट फाइव परसेंट ऐड करोगे वन आ जाएगा आपका। पॉइंट नाइन थ्री थ्री में अगर आप दो बार थ्री पॉइंट फाइव परसेंट ऐड करोगे ये आ जाएगा आपका। पॉइंट नाइन जीरो टू में अब अगर आप तीन बार थ्री पॉइंट फाइव परसेंट ऐड करोगे ये आ जाएगा। एंड पॉइंट एट सेवन वन में आप चार बार पॉइंट थ्री फाइव परसेंट ऐड करोगे थ्री पॉइंट फाइव परसेंट तो ये आ जाएगा आपका। तो ये आपको अगर अभी तो शॉर्टकट में इतना हमारे पास टाइम नहीं है कि हम इस पर डिस्कशन करें पूरा लंबा चौड़ा, मैं यहाँ पर फटाफट से करा देता हूँ। आप अगर अपना फॉर्मूला लगाना चाहो तो आपके ऊपर है, जिन्होंने अपने आप खुद सेल्फ स्टडी किया फिर कहीं से पढ़ा है वो अपने हिसाब से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Point nine six six plus point nine three three plus point nine zero two plus point eight seven one. तो हम क्या करेंगे, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड को थ्री पॉइंट सिक्स सेवन टू से भेजेंगे।
ये आएगा four zero eight five zero हर बार का आ रहा है, मतलब एवरी ईयर का four zero eight five zero आपका प्रीमियम बन रहा है, four zero eight five zero आपका प्रीमियम बन रहा है एवरी ईयर का, है ना। तो ये एवरी ईयर आपको प्रीमियम इतना देना पड़ रहा है। तो आप देखोगे four zero eight five zero जो है ना इंटू फोर कर दोगे आप, आपको one lakh sixty three thousand four hundred something लग रहा है। ऐसे वन लाख फिफ्टी थाउजेंड लगता, आपका इतना लग रहा है। क्यों लग रहा है? क्योंकि इंटरेस्ट लग रहा है, क्योंकि आप फ्यूचर डेट में दे रहे हो। तो मतलब हमने ये समझा यहाँ पर कि देखो ना, हमारा कैप एक्सरसाइज होने पर हमारा इतना बेनिफिट आएगा एवरी ईयर, और जिसमें से हमारा प्रीमियम आउटफ्लो इतना जाएगा हर छः छः महीना पे, है ना। तो हर छः महीना में, पहला छः महीना में इतने आया तो four zero eight five zero pound चला भी तो गया प्रीमियम के नाम पे, प्रीमियम आउटफ्लो four zero eight five zero pound चला गया, यहाँ पर भी four zero eight five zero pound चला गया, यहाँ पर भी four zero eight five zero pound चला गया आपका। तो ये अगर आपका चला जाएगा तो अल्टीमेटली आपका कितना बचेगा डिफरेंस, वो हमारा क्या होगा, अल्टीमेटली बेनिफिट होगा हमारा काम कर। तो अब हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे। देखो सेवेंटी फाइव थाउजेंड बेनिफिट है पहला सिक्स मंथ्स में, और पहला सिक्स मंथ्स का हमने प्रीमियम निकाले कितना बनता है फोर जीरो एट फाइव जीरो या रहा थ्री फोर वन फाइव जीरो आपका अल्टीमेटली इतने पाउंड का बेनिफिट हुआ कैप ऑप्शन से। दूसरे वाले में one one two five double zero minus four zero eight five zero, seven one six five zero pound का बेनिफिट हुआ आपका कैप ऑप्शन से सेकंड रिसेट पीरियड में। फिर one lakh fifty thousand minus four zero eight five zero आया one zero nine one five zero pound है हमारा थर्ड रिसेट पीरियड में। मतलब यहाँ पर हमने पूरा कैलकुलेशन करके नहीं बताया कि हैजिंग होने से क्या फायदा हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, क्योंकि क्वेश्चन ने पूछा ही नहीं। क्वेश्चन ने बस इतना पूछा कि कैप ऑप्शन से आपको कितना बेनिफिट मिला, कितना इंटरेस्ट रेट आपका हैजिंग हुआ, कितना आपको बेनिफिट मिला। हालांकि मैंने तो आपको बताया कैप ऑप्शन से आपका पूरा परफेक्ट हैजिंग हो जाता है आपका, बस प्रीमियम का खर्चा लगता है। पर यहाँ पर हमने बताया कि आपका बेनिफिट ड्यू टू कैप हमारा कितना हुआ, ये हमने बता दिया। ड्यू टू कैप ऑप्शन हमारा कितना बेनिफिट हुआ, three four one five zero, seven one six five zero, one zero one nine five zero. अब आप बोलोगे क्या हमें ये करना है, मैं कहूँगा नहीं ये सब नहीं करना आपको, ये भी नहीं करना आपको। ये तो मैंने आपको अंडरस्टैंडिंग हल्का सा दिया। मेरा कहना यही है कि वो जीरो ईयर में आपका वन लाख फिफ्टी थाउजेंड लगना है, ये हमने खर्चा निकाला था, और हम इसको क्या करेंगे चार रिसेट पीरियड में हमें बेचना है। तो चार रिसेट पीरियड का हम एक साथ कर सकते हैं। कैलकुलेटर में क्या करेंगे, one divided one point zero three five है ना, करेंगे इक्वल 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 चार बार करेंगे, जीटी कर देंगे। अच्छा जीटी है नहीं मेरे में, रुक जाओ। <clears throat> One point zero three five equal M plus equal M plus equal M plus equal M plus M R C कर देंगे। थ्री पॉइंट सिक्स सेवन थ्री आ रहा है आपका, यानी हम क्या करेंगे यहाँ पर इसे डायरेक्टली डिवाइड कर देंगे थ्री पॉइंट सिक्स सेवन थ्री। और ये आया कैसे मैं आपको ये भी बता देता हूँ, one into P V I F A three point five percent और फोर टाइम्स।
तो छः महीने का इससे हमने निकाला, ये आ गया आपका, यानी one lakh fifty thousand divided three point six seven three, ये आ रहा फोर जीरो एट थ्री एट, हमने फोर जीरो एट फोर जीरो ले लिया था ना, चलो कोई बात नहीं, फोर जीरो एट थ्री एट आ रहा है अभी, और हमने फोर जीरो एट फाइव जीरो ले लिया था, तो यहाँ पर आप देखो इसको बदल के फोर जीरो एट थ्री एट लिख के आंसर लिखो, चलेगा, कोई बात नहीं, हर ट्वेल्व रुपीज़ का फ़र्क आएगा, कोई मायने नहीं रखेगा, तो अब इसका टेंशन ना लो। यहाँ पर मैं ये भी लिख देता हूँ मैं, तो इसके हिसाब से यहाँ पर भी ट्वेल्व का डिफरेंस आ जाएगा, जो आप एडजस्ट कर लेना, कोई बात नहीं। अलग अलग हम तरीके से करते तो आपका डेसिमल प्लेसेस की वजह से अलग अलग फिगर आता है, यानी ये आपका एवरी रिसेट पीरियड में लगना है प्रीमियम, ठीक है। तो यहाँ पर आप बोलोगे कि यार इतना लंबा चौड़ा पढ़ा है, ऐसा कुछ नहीं है, समझाने के लिए पढ़ाना था ताकि एग्जाम में इजी हो जाए। एग्जाम में आपको क्या करना है, एग्जाम में आपको सीधा इस क्वेश्चन को देखते हुए आप देखोगे कि इस इंटरेस्ट रेट को हमें हैच क्या करना है, हमें क्या करना है। सबसे पहले हम एग्जाम में ये देखेंगे एट परसेंट हमारा स्ट्राइक रेट है, ये सारा रेट्स हो जाएगा तो हमारा फायदा कितना होगा। ये पता चल गया वन परसेंट हो रहा है, यहाँ वन पॉइंट फाइव परसेंट हो रहा है, यहाँ टू परसेंट हो रहा है, फायदा चला हमें एट के ऊपर कितना क्या फायदा चला, पर छः महीने का क्या होगा, पॉइंट फाइव, पॉइंट सेवन फाइव और वन होगा। तो ये हम लगा देंगे किसमें, पाउंड फिफ्टीन मिलियन पे लगा देंगे। देखो ना यहाँ पर ही कर पा रहा हूँ मैं, पाउंड फिफ्टीन मिलियन पे लगा देंगे, ये आएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ये आएगा one one two five double zero, ये आएगा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो देखो आधा आंसर तो हमारे यहीं कंप्लीट हो गया। अब ये हो गया कंप्लीट। अब हम प्रीमियम आउटफ्लो है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, उसका छः महीने का निकालेंगे कितना, फोर जीरो एट थ्री एट आया था ना आपका, या फोर जीरो एट फाइव जीरो जो भी बोलो आप, ये माइनस इसमें से कर देंगे, आपका आंसर आ गया। देखो कितना टाइम लगा रिवाइज कराने में, इसका आंसर आया तीनों बार का, और वही आपका नेट बेनिफिट होने वाला है कैप ऑप्शन की वजह से जो हमारा आंसर होगा। डन। तो क्वेश्चन देखो कितना सिंपल है ये। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, question number two, that is इसमें आपको कैप ऑप्शन भी समझाना मुझे, फ्लोर ऑप्शन भी समझाना है। ये क्वेश्चन सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसका आईसीए का जो सॉल्यूशन है वो रॉन्ग है, ठीक है। तो आपको आईसीए का सॉल्यूशन फॉलो नहीं करना है और नहीं मुझे आप कमेंट करना बोलना कि आईसीए के आंसर से आपका मैच नहीं करे, कैसे मैच करे, उनका सॉल्यूशन ही गलत है। तो यहाँ पर हम स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये समझाऊंगा कि cap option and floor option दोनों आप एक तरह एक ही साइमल्टेनियसली एक साथ कैसे ले सकते हो किसी कॉन्ट्रैक्ट में, यानी दोनों का कॉन्ट्रैक्ट आप कर रहे हो अपार्ट फ्रॉम जो आपका रियल बोरोइंग जो है वो कैसे करोगे। सुनना मेरा बात ध्यान से। मान लो क्या हुआ, फॉर एग्जाम्पल मैंने टेन लाख रुपीस मार्केट से बोरो किया है और मुझे इंटरेस्ट वहां पर फ्लोटिंग रेट पे देना है। अब क्या होगा फ्यूचर में, मुझे डर किस बात का होगी कहीं इंटरेस्ट रेट बढ़ ना जाए, तो इस डर से बचने के लिए हमने सीखा था क्वेश्चन नंबर वन में कि हम क्या करते, कैप खरीद लेते हैं, यानी कैप लगा देते किसी एक, अ, इंटरेस्ट रेट पे। मान लो टेन परसेंट के स्ट्राइक रेट पे हमने कैप लगा दिया, तो ऐसा सिचुएशन में अगर इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट के ऊपर जाता भी है तो मेरा रियल में टेन ही लगेगा। कैसे लगेगा, क्योंकि टेन के ऊपर जितना जाएगा उतना मुझे कैप ऑप्शन वाला जहां पर मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया है कैप ऑप्शन का, वहां से एक्सरसाइज होकर मुझे पैसा मिल जाएगा। यानी अल्टीमेटली मेरा लगेगा कितना, टेन परसेंट या उससे कम ही लगेगा, उससे ज़्यादा लगने वाला नहीं है। लेकिन मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि साथ ही साथ आपका क्या लगता है, प्रीमियम लग जाता है। मतलब टेन परसेंट का कैपिंग अगर मैं लगाऊंगा तो ऑब्वियस सी बात है मेरा प्रीमियम आउटफ्लो होगा, क्योंकि मैंने हक लिया है, तो हक लिया है तो मुझे प्रीमियम देना पड़ेगा। तो अब इसको रिकवर करने के लिए आपके पास एक और उपाय है, वो है फ्लोर ऑप्शन।
फ्लोर ऑप्शन में आप क्या करोगे, आप नीचे का रेट पे फ्लोर बेच दोगे। इसका मतलब ये कि मान लो टेन परसेंट में मैंने कैपिंग लगाया, यानी टेन परसेंट के ऊपर जाएगा तो मुझे प्रीमियम देना है तो है ही, टेन परसेंट के ऊपर जाएगा तो मुझे बेनिफिट मिलेगा। वैसे मैं क्या करूंगा, मैं five percent, six percent, four percent जो भी किसी एक स्ट्राइक रेट में मैं फ्लोर बेच डालूंगा। मतलब मैं किसी एक दूसरे बंदे को पकड़ूंगा, मान लो आपके फ्रेंड को मैंने पकड़ा, आपके फ्रेंड को मैंने बोला सुनना मेरे भाई एक काम करते हैं, अगर सिक्स परसेंट के नीचे इंटरेस्ट रेट जाएगा तो इस बारी जितना इंटरेस्ट रेट सिक्स परसेंट के नीचे जाएगा उतना मैं आपको दूंगा। मतलब अगर सिक्स परसेंट के नीचे इंटरेस्ट जाएगा तो जितना नीचे जाएगा वो मैं आपको दूंगा, वो सिक्स सेवन एट कुछ भी हो सकता है, वो डिपेंड करेगा आपके ऊपर। तो मैंने माना कि सिक्स परसेंट के नीचे जाएगा तो जितना जाएगा इंटरेस्ट मैं दूंगा, मतलब इस बार मैं राइटर बन रहा हूँ और मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप मुझे प्रीमियम दो, आप फ्लोर ऑप्शन के होल्डर बन जाओ और आप मुझे प्रीमियम दो। और अगर मान लो इंटरेस्ट रेट लाइबोर जो है वो अगर सिक्स परसेंट के नीचे जाएगा तो जितना नीचे जाएगा उतना मैं आपको देने वाला हूँ। तो इस बार मैंने हक खरीदा नहीं है, इस बार मैंने हक बेचा है। कैप ऑप्शन में मैंने हक खरीदा था इसलिए मैंने प्रीमियम दिया था। फ्लोर ऑप्शन में मैं क्या करूंगा, हक बेचूंगा तो मुझे प्रीमियम मिलेगा। तो वैसा सिचुएशन में जब कैप एक्सरसाइज होगा तो मेरे पास पैसा आएगा और फ्लोर जब एक्सरसाइज होगा तो मेरे से पैसा जाएगा। तो मतलब अल्टीमेटली टेन परसेंट के ऊपर गया इंटरेस्ट रेट, अगर स्ट्राइक रेट टेन परसेंट है कैप का, टेन परसेंट के ऊपर जाएगा तो वैसा सिचुएशन में कैप एक्सरसाइज होगा और मुझे पैसा मिलेगा। और अगर मान लो सिक्स परसेंट के नीचे चला जाएगा तो फ्लोर एक्सरसाइज होगा और मुझे पैसा देना पड़ेगा, है ना, ये मुझे समझ में आया। और प्रीमियम मेरा कैप में जाएगा और फ्लोर में मेरा प्रीमियम आएगा। अब ये जरूरी नहीं कि कैप में जो प्रीमियम जाएगा वही फ्लोर में आएगा, ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। पर यहां पर ये क्वेश्चन जो हम अभी करने वाले क्वेश्चन नंबर टू, यहां पर इन्होंने क्या कहा, यहां पर इन्होंने हमसे ये कहा कि प्रीमियम आपका जीरो लगेगा, क्योंकि इनका कहना है कि जो आपका प्रीमियम आपका कैप में जाएगा वही प्रीमियम आपका फ्लोर में आएगा। रियल लाइफ में ऐसा जरूरी नहीं है, पर यहां पर हम मान रहे कि जो प्रीमियम हम दे रहे हैं कैप में वही हमें फ्लोर में रिटर्न मिल जाएगा। तो अल्टीमेटली हमारा प्रीमियम क्या लगने वाला है, नील लगने वाला है। तो यहां पर इसी क्वेश्चन को अब मैं ऑरली आपको समझाता हूं। ऑरली आप यहां पर ध्यान दो, सेवन परसेंट आपका कैप है, मतलब सेवन परसेंट में आपने कैप खरीद लिया तो सेवन परसेंट के ऊपर जाएगा तो कैप एक्सरसाइज होगा, और फोर परसेंट में आपने फ्लोर बेचा है, ठीक है, सेल किया है, ध्यान रखना ये आपने सेल किया, आगे हम पढ़ेंगे पूरा क्वेश्चन, और यहां पर आपने कैप बाई किया तो फोर परसेंट के नीचे जाएगा तो फ्लोर एक्सरसाइज होगा और आपको पैसा देना पड़ेगा। ये हमें समझ में आया। अब यहां पर हमें क्या किया हुआ है, हमें अलग अलग रिसेट पीरियड का लाइबोर का रेट्स दिया हुआ है। मैं आपको बता दूं, जो अगर कोई बंदा पुराना प्रैक्टिस मैनुअल, पुराना स्टडी मटेरियल फॉलो कर रहा है तो उसमें रेट्स गलत नहीं दिया हुआ था, पहले के मुकाबले अभी कंपैरेटिवली इन्होंने नया मटेरियल में चेंज कर दिया, तो आपको यही रेट्स फॉलो करना है, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पर अगर बात करें, देखो पहले वाले सिचुएशन में अगर लाइबोर, मैं बस सिर्फ अभी मैं समझा रहा हूं आपको, मैं ध्यान से सुनना, अगर लाइबोर सिक्स परसेंट हो जाएगा, कैप तो सेवन के ऊपर एक्सरसाइज होगा, यहां पर लिख देता हूं मैं, कैप एक्सरसाइज होगा जब सेवन परसेंट के ऊपर जाएगा, सेवन परसेंट तक कैप एक्सरसाइज नहीं होगा क्योंकि सेवन परसेंट तो स्ट्राइक रेट है, तो सेवन के ऊपर जाएगा तो कैप एक्सरसाइज होगा। और फ्लोर कब एक्सरसाइज होगा, जब फोर के नीचे जाएगा, फोर तक भी नहीं होगा, फोर के जब नीचे जाएगा तो फ्लोर आपका एक्सरसाइज होगा। तो आप यहाँ पर सुनो, क्या सिक्स परसेंट में कैप या फ्लोर एक्सरसाइज होगा? मैं कहूँगा नहीं होगा, क्योंकि सेवन के ऊपर भी नहीं है, फोर के नीचे भी नहीं है। तो बोथ हम कहेंगे लैप्सेस, दोनों लैप्स हो जाएगा, कैप एंड फ्लोर दोनों लैप्स हो जाएगा। सेवन पॉइंट फाइव में आप देखो सेवन के ऊपर गया ना, यानी यहाँ पर क्या होगा, कैप एक्सरसाइज होगा। और ऑब्वियसली बात है एट ए टाइम तो इधर कैप एक्सरसाइज होगा या फ्लोर एक्सरसाइज होगा, दोनों तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि सेवन के ऊपर फोर के नीचे दोनों एक साथ कैसे होगा। तो यहाँ पर हमें पता चले यहाँ पर दोनों लैप्स हो रहा है, यहाँ पर कैप एक्सरसाइज हो रहा है। फाइव परसेंट में दोनों लैप्स होगा, फोर परसेंट में देखो फोर के नीचे जाना पड़ेगा, फोर में भी क्या होगा, दोनों लैप्स हो जाएगा। थ्री पॉइंट सेवन फाइव में कैप तो लैप्स हो गया, पर फ्लोर आपका एक्सरसाइज हो जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर हमें पता चला कि फ्लोर हमारा क्या होगा, एक्सरसाइज होगा। फिर आगे four point two five percent में देखो फ्लोर भी लैप्स होगा, क्योंकि फोर के नीचे एक्सरसाइज होता है, सेवन के ऊपर कैप एक्सरसाइज होता है, तो ये भी क्या होगा, लैप्स हो जाएगा। तो मतलब अल्टीमेटली मुझे क्या पता चला, मुझे ये पता चला एक तो इसमें कैप एक्सरसाइज होने वाला है और दूसरा इसमें फ्लोर एक्सरसाइज होने वाला है, बस ये दो रेट में आपका एक्सरसाइज होने वाला है। अब अगर हम बात करें पूरा हंड्रेड परसेंट इस क्वेश्चन का, तो ध्यान से सुनो मेरे बात। अब हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमने समझ लिया यहाँ पर कि अगर हम कैप और फ्लोर दोनों लेंगे, प्रीमियम हमारा जीरो लगना है, और दो सिचुएशन में एक में कैप एक्सरसाइज होगा, एक में फ्लोर एक्सरसाइज होगा। मतलब यहाँ पर हम कह सकते हैं कैप एक्सरसाइज होने पर तो पैसा आएगा, क्योंकि कैप हमने खरीदा है, हक लिया हमने, यहाँ पर इनफ्लो होगा, और फ्लोर एक्सरसाइज करने पर पैसा जाएगा, क्योंकि अपने हक का बेचा है। ये आपको ध्यान से सुनना, ये हमने समझा। अब अगर हम बात करें क्वेश्चन का स्टार्टिंग करते, देखो पाउंड टेन मिलियन आपने इशू किया है फ्लोटिंग रेट लोन, मतलब आपने पता है आपने कुछ लोन डॉक्यूमेंट्स इशू किया, लोन नोट्स इशू किया है, या फिर आप कह सकते हो आपने डिबेंचर इशू किया है। इसका मतलब ये नहीं कि फंड आपने इशू किया, आपने तो फंड बोरो किया है। जैसे हम बॉन्ड्स, डिबेंचर ये सब इशू करके फंड्स रेज करते हैं ना, तो वैसे यहाँ पर इन्होंने लोन इशू करने का मतलब इनके पास इतना फंड आया है, पाउंड टेन मिलियन फंड्स मतलब मैंने बोरो किया, कब, वन जुलाई टू थाउजेंड थर्टीन को, जिसका कूपन रीसेट होगा एवरी सिक्स मंथ्स, मतलब आपका इंटरेस्ट का पेमेंट छः छः महीना से होगा। तो ऑब्वियसली बात है ये सारे रेट्स तो मानेंगे क्या है, ये सारे पर एनम के रेट्स ही होते हैं हमेशा हर जगह पे, कुछ नहीं बोला हुआ तब भी समझ लेना वो पर एनम की है, तो हमें छः महीने के हिसाब से करना पड़ेगा यहाँ पर। आगे देखते हैं मार्केट में ये कितना देगा, ये जो टेन मिलियन फंड बोरो कर रहा है, ये फंड बोरो करने का ये रेट क्या देगा मार्केट में, ये देगा लाइबोर प्लस फिफ्टी बेसिस पॉइंट, मतलब लाइबोर तो देगा साथ में पॉइंट फाइव परसेंट और देगा। और ये भी क्या मैं बताऊँ, ये पर एनम है, लाइबोर प्लस पॉइंट फाइव परसेंट जो है ना, ये भी ध्यान है सब पर एनम में रहता है, पर हमें तो छः छः महीने का हिसाब करना है। X Y Z is interested in a collar strategy by selling floor, देखो सेल किया फ्लोर एंड बाई किया cap. X Y Z buys the three years cap and sell three years floor as per the following details. अब देखो नोशनल प्रिंसिपल अमाउंट, ये डॉलर गलती से लिखा हुआ है इनका, ये पाउंड होगा, पाउंड टेन मिलियन है ना यहाँ पर भी, तो पाउंड होगा ये। रेफरेंस रेट सिक्स मंथ्स लाइबोर आपका दिया हुआ है, स्ट्राइक रेट हमें पता है, तो मतलब अल्टीमेटली हमें सारा क्वेश्चन पता चल गया कि क्या है। अब आगे पूछा गया है इफेक्टिव इंटरेस्ट बताओ कितना आपने पे किया है एट ईच रिसेट डेट में, कितना आपका लगे ये हमें बताना। चलो बता देंगे।
Average overall effective rate of interest भी बताना, हम बता देंगे। तो सबसे पहले तो मैं ओरल डिस्कशन कर लेता हूँ आपके साथ। देखो पहला छः महीना में यहाँ पर ओरल डिस्कशन हो रहा है, फिर मैं ये रब कर दूंगा, दो मिनट सुन लो मेरी बात ताकि आपका हंड्रेड परसेंट क्लैरिटी आ जाए। पहला छः महीने में क्या हुआ, आपको मार्केट में देना इतना LIBOR plus point five percent per annum का आपको इतना देना है। और पहला छः महीने में हुआ कितना, सिक्स परसेंट। तो सिक्स परसेंट अगर है तो LIBOR plus point five percent ये आपका पर एनम है, ध्यान रहे, है ना। तो अगर पहला छः महीना का लाइबोर सिक्स हो जाएगा तो सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट देना है पर एनम, पर ये छः महीने का आपको निकाल के देना पड़ेगा, इतना आपको देना पड़ेगा। एक बार हम साल के करते हैं, छः महीने का जब मैं सॉल्यूशन कराऊंगा तब मैं आपको बता दूंगा। मतलब पर एनम के हिसाब से सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट आपको मार्केट में देना है, इसका छः महीने का देना है, एग्री करता हूँ। लाइबोर सिक्स परसेंट है, पॉइंट फाइव परसेंट आपका बेसिस पॉइंट है, मतलब सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट आपको मार्केट में देना है। और क्या यहाँ पर कुछ भी एक्सरसाइज हो रहा है? नहीं हो रहा, बोथ लैप्सेस हो रहा है, तो मतलब अल्टीमेटली आपका इतना ही जाएगा, पर ये छः महीने का हिसाब से जाएगा। ये हमें पता चला पहला सिचुएशन में। दूसरा सिचुएशन में आप देखो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट अगर लाइबोर हो जाता है तो मार्केट में कितना देना पर एनम के हिसाब से, सेवन पॉइंट फाइव प्लस पॉइंट फाइव यानी एट परसेंट पर एनम, ये हमें मार्केट में देना है छः महीने का कैलकुलेट करके, है ना, ये मार्केट में देना है। और हमारे पास आएगा क्या, क्या कुछ एक्सरसाइज होगा? हाँ, कैप एक्सरसाइज होगा ना। कैप कितना एक्सरसाइज होगा? देखो आपने क्या किया है, आपने सेवन परसेंट में कैपिंग लगाया है, तो कैप एक्सरसाइज हो रहा है ना, कितना में होगा आपका एक्सरसाइज होने पर, सेवन पॉइंट फाइव हो गया तो पॉइंट फाइव परसेंट आपको मिलेगा ना। तो पॉइंट फाइव परसेंट अगर हमें मिलेगा तो हमारा लग रहा है मार्केट में कितना, मार्केट में हमारा लग रहा है एट परसेंट और हमें अल्टीमेटली मिल जाएगा कितना, पॉइंट फाइव परसेंट हमें मिल जाएगा अल्टीमेटली। तो अगर हमें पॉइंट फाइव परसेंट इनफ्लो होगा हमारा तो अल्टीमेटली देखा जाए तो हमारा लगेगा कितना, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट ही तो हमारा लगेगा। मतलब आपको ये समझना है कि आपका जो स्ट्राइक रेट है वो कैप का है सेवन परसेंट, स्ट्राइक रेट कैप का सेवन परसेंट है और एक्स्ट्रा से पॉइंट फाइव परसेंट आप दे रहे हो। तो मेरा कहना ये कि सेवन पॉइंट फाइव से ज़्यादा तो लगेगा नहीं, क्योंकि स्ट्राइक रेट सेवन परसेंट है, एक्स्ट्रा से पॉइंट फाइव भी तो जा रहा है, तो साढ़े सात परसेंट से सेवन पॉइंट फाइव परसेंट से ज़्यादा कोई भी सिचुएशन में नहीं होगा आपका। आप कुछ भी ले लेना, फिफ्टीन ट्वेंटी थर्टी परसेंट जो भी ले लेना, उससे ज़्यादा आपका लगने वाला नहीं। सेवन पॉइंट फाइव मैक्सिमम है, नीचे हो सकता आपका, ऊपर नहीं जाएगा आपका। तो देखो पहला सिचुएशन में हमने पता किया सिक्स पॉइंट फाइव लगेगा, दूसरे वाले में हमने पता किया कि एट मार्केट में जाएगा और कैप से पॉइंट फाइव आएगा, यानी अल्टीमेटली सेवन पॉइंट फाइव ही लगेगा, है ना। तीसरे वाले सिचुएशन में देखो फाइव परसेंट आपका लगेगा मार्केट में, फाइव नहीं लगेगा, फाइव पॉइंट फाइव लगेगा, क्योंकि लाइबोर प्लस पॉइंट फाइव परसेंट ना, फाइव पॉइंट फाइव परसेंट लगेगा आपका मार्केट में छह महीने का कैलकुलेट करके, और दोनों लैप्स हो जाएगा। चौथे सिचुएशन में four plus point five, four point five percent market में लगेगा, दोनों लैप्स हो जाएगा। पांचवें सिचुएशन में देखो three point seven five plus point five basis point जो था, यानी फोर पॉइंट टू फाइव परसेंट तो मार्केट में लगेगा आपका, और साथ साथ में यहां पर मैं कह रहा हूं फोर पॉइंट टू फाइव परसेंट तो मार्केट में लगेगा आपका, साथ में फ्लोर भी तो एक्सरसाइज होगा, तो फ्लोर हमने बेचा था फोर परसेंट में और हो गया थ्री पॉइंट सेवन फाइव परसेंट, यानी पॉइंट टू फाइव परसेंट हमें और देना पड़ेगा, आउटफ्लो होगा हमारा, क्योंकि फ्लोर तो हमने बेचा था, यानी plus point two five percent और लग जाएगा आपका, यानी कितना लगेगा, फोर पॉइंट फाइव परसेंट आपका लगेगा।
यहाँ पर हमारा 4.5% लग जाएगा। फिर आगे नीचे वाले में 4.25% में देखो दोनों लैप्स ही हो रहा है, तो अल्टीमेटली 4.25 प्लस 0.5 आपका एक्स्ट्रा से, यानी 4.75% ही आपका लगेगा पर एनम का। 6 महीने का कैलकुलेट हमें करना जो हम करेंगे। तो मैंने आपको समझा दिया कि इफेक्टिवली आपका क्या परसेंटेज लगी, उसको हम लोन अमाउंट से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा, खत्म होता कहानी। लेकिन अब मैं इसको सोल्यूशन को प्रॉपर्ली प्रेजेंट करूंगा ताकि आपको बेहतर तरीके से समझ में आए। अब वापस से एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, आईसीए ने जो सोल्यूशन किया है, आईसीए ने सोल्यूशन करते वक्त में इन्होंने नंबर ऑफ डेज के बेसिस में कैलकुलेशन किया। हालांकि यहाँ क्वेश्चन में कुछ मेंशन नहीं है कि नंबर ऑफ डेज के हिसाब से करो, पर आपको तो आईसीए का एग्जाम ही लिखना है, मेरा एग्जाम थोड़ा ना लिखना है। तो यहाँ पर हम मंथ्स के हिसाब से भी करना गलत नहीं है, पर मुझे डर है कि कहीं आईसीए गलत करके काट ना दे उसको। तो आप ध्यान रखना जहाँ पर भी कैप और फ्लोर दोनों रहे वहाँ पर आप क्या करोगे, डेट्स वगैरह अगर सारा मेंशन किया हुआ आपका डेट्स, जैसे अलग अलग डेट्स यहाँ पर मेंशन किया हुआ है ना, तो जहाँ पर आपको लग रहा है पॉसिबिलिटी कि नंबर ऑफ डेज निकाला जा सकता है, आप नंबर ऑफ डेज के बेसिस में ही करना, वो आपके लिए सबसे बेस्ट सूटेबल रहेगा। तो हम यहाँ पर नंबर ऑफ डेज के बेसिस में कैलकुलेशन करेंगे। तो यहाँ तक तो अभी मैंने समझाया आपको, अब मैं सोल्यूशन करा के दिखाऊंगा कि कैसे करेंगे एकदम सिंपलेस्ट तरीके से। क्वेश्चन नंबर 2 अब हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि आपका आउटफ्लो जो है वो रियल बोरोइंग जो आपने किया है ना उस पर कितना लगेगा। एवरी रिसेट पीरियड में हमें ये निकालना है, तो हम निकालेंगे यहाँ पर रिसेट पीरियड आपका जो होगा है ना, और इधर हम कैप ऑब्लिक फ्लोर ऑप्शन का बात करेंगे। चलो इसको थोड़ा सा इधर ले आता हूँ, इसमें आपका इनफ्लो या आउटफ्लो होगा और यहाँ पर हम रख देंगे नेट, नेट कितना आपका लग रहा है। अब देखो पहला रिसेट पीरियड का अगर मैं बात करूँ तो फर्स्ट रिसेट पीरियड आपका है ना, तो फर्स्ट रिसेट पीरियड क्या डेट है, डेट ही लिख देते हैं क्या 31 दिसंबर 2013, ये हमने लिख दिया। अब देखो फर्स्ट रिसेट पीरियड में रियल में आपने जो बोरोइंग किया है, कितना बोरोइंग किया आपने, रियल में आपने 10 मिलियन बोरोइंग किया, यानी 100 लाख होते हैं, आपने 100 लाख का बोरोइंग किया है रियल में, इतने का आपने बोरोइंग किया। अब ये जो आपने बोरोइंग किया इस पे आपका मार्केट में रियल में कितना इंटरेस्ट लगे आपको ये जानना है। देखो लाइबर प्लस 0.5% आपको देना है, ये हमें पता चला पर एनम का। लाइबोर हो गया 6%, मैं ये सब भी मिटा रहा हूँ अभी एक बार, ये सारा मैं मिटा रहा हूँ, ठीक है, रुक जाओ। हाँ यहाँ पर देखो लाइबोर हो गया 6% और हमें तो देना है लाइबोर प्लस 0.5% देना है मार्केट पे, ये हमने ऑलरेडी पहले किया था लाइबोर प्लस 50 बेसिस पॉइंट है ना, ये हमें देना है, मतलब हमें लाइबोर प्लस 0.5% और रेट हो गया 6% आपका, तो हमें देना कितना पड़ेगा, एल प्लस 0.5% है 6.5% देना है, ये आएगा हमारा 6.5%। मैं यहाँ पर भी लिख देता हूँ क्योंकि यहाँ पर आप देखो ये आएगा प्लस 0.5 आएगा ना, तो 6.5% आपको देना पड़ेगा, 6.5% हमें देना है। पर हमें तो 6 महीने का देना है, 6 महीने का हम क्या करेंगे, नंबर ऑफ डेज निकालेंगे। यहाँ पर हम कैसे निकाल सकते हैं आप देखो, आपने फर्स्ट जुलाई 2013 को इशू किया और आज का डेट है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2013, तो हम ये कहेंगे फर्स्ट जुलाई से लेकर थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक का। तो फर्स्ट जुलाई हमने ले लिया पूरा, जुलाई का महीना का कितना दिन होता है, थर्टी वन डेज होता है। जुलाई का महीने का थर्टी वन डेज हो गया आपका पूरा, अगस्त का महीने का थर्टी वन डेज, सितंबर का महीने का थर्टी डेज, अक्टूबर का महीने का थर्टी वन डेज, नवंबर का महीने का थर्टी डेज, दिसंबर का महीने का थर्टी वन डेज। वापस से बोल रहा हूँ, जुलाई का थर्टी वन, अगस्त का थर्टी वन, सितंबर का थर्टी, ठीक है। ये सारा करने पर वन एटी फोर डेज आ रहा है। ये वन एटी फोर डेज हमने निकाला। यहाँ पर आईसीए के अकॉर्डिंगली हमने क्या किया, हमने फर्स्ट डे वाला का भी डेट काउंट किया, लास्ट डे वाला भी डे काउंट किया। ये भी आईसीए के हिसाब से मैंने ये डे काउंट दोनों कर दिया। अदरवाइज वन एटी थ्री डेज लोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे ख्याल से। तो यहाँ पर ये आपने कर दिया। तो ये करने पर अब आपको पता चल जाएगा कि आपका अल्टीमेटली लगेगा कितना पैसा। मतलब मेरा मार्केट में जाएगा हंड्रेड टेन मिलियन पाउंड का सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट जो मार्केट का रेट होगा लाइबोर प्लस पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से, इसका वन एटी फोर डेज का मैं पेमेंट कर दूंगा। मैं कर लेता हूँ कैलकुलेशन, वन हंड्रेड लाख हो गया, हाँ, into six point five percent into one eighty four divided three sixty five, मतलब three two seven six seven one मुझे देना है। ये मेरा आउटफ्लो होगा। और यहाँ पर देखो कैप और फ्लोर के दोनों में से कुछ भी एक्सरसाइज होगा, फोर के नीचे सेवन के ऊपर नहीं है, मतलब दोनों क्या होगा, लैप्स। यानी अल्टीमेटली नेट क्या लगेगा मेरा, नेट मेरा लगने वाला है three two seven six seven one ही मेरा नेट लगेगा पहले वाले सिचुएशन में, मुझे पता चल गया है ना, क्योंकि कैप भी लैप्स हो रहा है, फ्लोर भी लैप्स हो रहा है आपका, ये मुझे पता चला यहाँ पर। अब दूसरे वाला बात करता हूँ, thirty first, thirty June two thousand fourteen, thirty June two thousand fourteen है। इसमें भी हम क्या करेंगे, हंड्रेड लाख का कितना परसेंट देना आपको ये चेक करना है। हो गया देखो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट हो गया, लेकिन लाइबोर प्लस पॉइंट फाइव यानी एट परसेंट हमें मार्केट में देना है, यानी होगा एट परसेंट। और नंबर ऑफ डेज निकालेंगे आप देखो नंबर ऑफ डेज क्या, थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक का तो हिसाब हो गया पहले तक का। अभी देखो जनवरी का पूरा महीना कितना, थर्टी वन डेज, फरवरी का महीना हम ट्वेंटी एट डेज ले लेते हैं, twenty eight twenty nine leap year का होता है, मैं इग्नोर कर रहा हूँ, ट्वेंटी एट डेज हमने ले लिया। मार्च का थर्टी वन, अप्रैल का थर्टी, मई का थर्टी वन, जून का थर्टी डेज, ये हमने ले लिया पूरा। तो यहाँ पर आप देखो कितना आ रहा है, थर्टी सिक्सटी नाइन्टी वन फिफ्टी आ रहा है, वन फिफ्टी थ्री और वन फिफ्टी थ्री और, अ, one sixty three, one, one eighty one days आ रहा है, यानी ये आएगा one eighty one days divided by three sixty five आ जाएगा आपका इससे। यानी मार्केट में हमें देना है इतना Three nine six seven one two हमें मार्केट में देना है। और कैप और फ्लोर में से क्या कुछ भी एक्सरसाइज होगा? मैं कहूँगा यस होगा, क्योंकि देखो ना कैप आपने सेवन परसेंट में स्ट्राइक रेट में लिया था ना, हो गया कितना? पॉइंट फाइव परसेंट। तो कैप आपका एक्सरसाइज होगा कितना? पॉइंट फाइव परसेंट आपका कैप एक्सरसाइज होगा ना, सेवन के ऊपर सेवन पॉइंट फाइव चला गया, तो हम यहाँ पर हम कहेंगे यस कैप एक्सरसाइज होगा आपका। कितना होगा? इनफ्लो होगा आपका कैप में, कैप में इनफ्लो होगा कितना? हंड्रेड लाख पे पॉइंट फाइव परसेंट इनफ्लो होगा, और वही सेम वन एटी वन डेज, यहाँ पर भी वन एटी वन डेज के हिसाब से कर लेंगे, आ जाएगा ना आपका। वापस से रिपीट कर दे रहा हूँ, देखो सेवन परसेंट आपका कैप का स्ट्राइक रेट था जिसमें आपने सौदा किया था, हो गया कितना? Point five, seven point five percent, मतलब, मतलब लाइबोर पॉइंट फाइव परसेंट से बढ़ा तो पॉइंट फाइव परसेंट आपका कैप एक्सरसाइज होगा, लेकिन हमें तो छः महीने का निकालना है, तो मैंने नंबर ऑफ डेज लगा दिया पॉइंट फाइव परसेंट में। तो यहाँ पर अब हम निकाल सकते हैं वन लाख हंड्रेड लाख का point five percent into one eighty one divided three sixty five, यार two four seven nine four, two four seven nine four. तो देखो ये आपका इनफ्लो है और एक तरफ आपका आउटफ्लो है, ठीक है, ये आपका इनफ्लो है, ध्यान रखना। तो आपका आएगा three nine six seven one two minus करेंगे ना इनफ्लो को, सेवन नाइन फोर, ये आ रहा three seven one nine one eight, ये आ गया। तो सेकेंड रिसेट पीरियड भी हमने निकाल लिया। अब हम थर्ड वाला कर लेते हैं। थर्ड वाला क्या होगा, डेट थर्टी फर्स्ट दिसंबर ना, थर्टी फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड फोर्टीन, यहाँ पर भी हंड्रेड लाख होगा, इंटू करेंगे कितना, थर्ड रिसेट पीरियड में देखो कितना हो गया, फाइव परसेंट रेट हो गया, लाइबोर प्लस पॉइंट फाइव, भूलना मत पॉइंट फाइव वाले को, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। मैं आपके लिए आराम से कर रहा हूँ। इंटू नंबर ऑफ डेज लेंगे यहाँ पर। अब नंबर ऑफ डेज कैसे लेंगे देख लो, यहाँ पर जून तक का हमारा हिसाब है, जुलाई से, जुलाई का थर्टी वन डेज, अगस्त का थर्टी वन डेज, सितंबर का थर्टी डेज, अक्टूबर का थर्टी वन, नवंबर का थर्टी, और इधर आपका आ जाएगा दिसंबर का थर्टी वन, यानी आपका चार वन एटी फोर डेज ही आएगा। तो वन एटी फोर डेज हम यहाँ पर ले लेंगे, बाई थ्री सिक्सटी फाइव आ जाएगा हमारा hundred lakh into five point five percent into one eighty four divided three five, two seven seven two six zero, यार two double seven two six zero आ रहा है आपका। फाइव पॉइंट फाइव परसेंट दिया था हमने परफेक्ट, और दोनों लैप्स हो रहा है इधर, ये तो दोनों लैप्स हो जाएगा ना आपका इस पर, यानी अल्टीमेटली लगेगा कितना, two double seven two six zero हमारा अल्टीमेटली लगा यहाँ पर। नेक्स्ट वाला करेंगे अब हम, थर्टी जून टू थाउजेंड फिफ्टीन, यहाँ पर भी हंड्रेड लाख पे कितना परसेंटेज लगाना है, देखो फोर परसेंट हो गया, लाइबोर प्लस पॉइंट फाइव यानी four point five percent, four point five percent, और नंबर ऑफ डेज निकालना पड़ेगा, तो करेंगे नंबर ऑफ डेज निकालेंगे। यहाँ पर आपका क्या आएगा, दिसंबर से जून तक ना, जनवरी का थर्टी वन, फरवरी का ट्वेंटी एट निकाला तो था, ये ना ये वाला निकाला था ना, यानी अल्टीमेटली वन एटी वन डेज ही तो आएगा आपका। मैं लीप ईयर कोई काउंट नहीं कर रहा हूँ, कंसिडर नहीं करूँ, किसी एक में आएगा आएगा, मैं इग्नोर कर देना, आप देख लेना। अगर आईसी ने लीप ईयर लिया तो आप चेक कर लेना, अभी इतना फुर्सत नहीं है मेरे पास कि लीप ईयर भी देखते रहूँ मैं, ठीक है। आपका लीप ईयर कौन से पीरियड में मुझे भी ध्यान में नहीं है अभी, ये रट्टाबाजी नहीं होता मेरे से। Hundred lakh into four point five percentage, four, four point five percentage है, into one eighty one divided three sixty five, two two three one five zero. और इसमें भी देखो दोनों लैप्स होगा, हमने पहले निकाल लिया था, दोनों लैप्स होगा, फोर के नीचे भी नहीं, सेवन के ऊपर भी नहीं है, यानी ये दोनों लैप्स हो जाएगा आपका। तो अल्टीमेटली लगेगा कितना, two two three one five zero, ये आ गया। फिर वापस से नेक्स्ट आपका आएगा थर्टी फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड फिफ्टीन, हंड्रेड लाख पे कितना देना पड़ेगा आपको इंटरेस्ट, थ्री पॉइंट सेवन फाइव हो गया ना, तो मार्केट में देना है प्लस पॉइंट फाइव यानी फोर पॉइंट टू फाइव परसेंट। और नंबर ऑफ डेज क्या होगा आपका, वही जनवरी से लेके सॉरी हाँ आपका जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर ना, एट वन एटी फोर डेज ही आने वाला है ये, थ्री सिक्सटी फाइव है ना, ये कर लेंगे, यानी hundred lakh into four point two five percent into one eighty four divided three sixty five, यार two one four two four six ये आ गया। और क्या यहाँ पर कॉल या, अ, अ, जो कैप या फ्लोर एक्सरसाइज हो रहा है, यस हो रहा है, फ्लोर आपका एक्सरसाइज होगा और यहाँ पर क्या होगा, हमारा आउटफ्लो होगा, क्योंकि फ्लोर हमने फोर परसेंट में बेचा था लाइबोर का और हो गया three point seven five percent. जब आप कैप और फ्लोर देखोगे तो फिफ्टी बेसिस पॉइंट को मत देखना, उसका इससे कोई कनेक्शन नहीं हो, तो मार्केट में आप दे रहे हो एक्स्ट्रा से, तो यहाँ पर तो लाइबोर से मिलाएंगे। लाइबोर आपका फोर के नीचे फ्लोर सेल किया था हमने और थ्री पॉइंट सेवन फाइव हो गया, यानी पॉइंट टू फाइव परसेंट आपका एक्सरसाइज होगा ना। तो हम यहाँ पर कहेंगे यस, देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे, यहाँ पर इस बार आउटफ्लो होगा, फ्लोर में आपका आउटफ्लो होता है, कितना होगा, वही हंड्रेड लाख पे point two five percentage one eighty four days के लिए, है ना। हंड्रेड लाख का पॉइंट टू फाइव परसेंट, क्योंकि फोर के नीचे थ्री पॉइंट सेवन फाइव गया ना, पॉइंट टू फाइव परसेंटेज, और ये जाएगा कितने दिनों का, वन एटी फोर डेज का।
वन टू सिक्स जीरो टू जा रहा है, वन टू सिक्स जीरो टू आपका ये आउटफ्लो होगा, ये आपको ध्यान में रखना। तो दोनों इस बार ये आउटफ्लो है, two one four two four six, one two six zero two. ICA का सॉल्यूशन मत मिलाना प्लीज़, मैंने बता दिया ऑलरेडी, गलत है। टू टू सिक्स एट फोर एट जरूरी नहीं हमेशा आईसीए सही होगा, हमेशा क्या बहुत सारी जगह में गलत होता है वो, ये आपको भी पता है। थर्टीथ जून टू थाउजेंड सिक्सटीन हंड्रेड लाख पे क्या लगेगा मार्केट पे, फोर पॉइंट टू फाइव हो गया तो फोर पॉइंट सेवन फाइव लगेगा ना, प्लस फिफ्टी बेसिस पॉइंट लगा दिया हमने, और ये भी आएगा वन एटी वन डेज से ले लेते हैं फटाफट से, कितना आएगा, यानी हंड्रेड, हंड्रेड लाख पे four point seven five percentage into one eighty one divided three sixty five, यार two three double five four seven, ये आ गया two three double five four seven. और इधर हमारा देखो ना फोर पॉइंट टू फाइव है तो दोनों लैप्स होगा, यानी ये हमारा आ गया कितना two three double five four seven आ गया। तो देखो ना हमने क्या किया, हमने एवरी रिसेट पीरियड का क्या हमारा आउटफ्लो है ये हमने निकाल लिया, सारे रिसेट पीरियड का। यहाँ पर ध्यान रखना, यहाँ पर हमने क्या किया है मैं लिखवा देता हूँ, यहाँ पर हमने माइनस किया है क्योंकि three nine six seven one two minus two four seven nine four किया, क्योंकि एक आउटफ्लो और एक इनफ्लो है आपका। पर यहाँ पर आपको मैं बता दूँ, यहाँ पर हमने प्लस किया है क्योंकि दोनों आउटफ्लो है, है ना। ये क्या बाकी हमारा सारा आ चुका है। मतलब हमें जो इन्होंने पूछा effective interest paid out at each reset date हमने बता दिया। अब हमें क्या करना है, average overall effective rate of interest per annum निकालना है, पूरा का पूरा, अ, छ-, तीन साल का पूरा का। यहाँ पर पॉइंट नंबर टू करेंगे हम, एवरेज इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट ये हमें निकालना है। कैसे निकालेंगे देखो, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे पूरा का पूरा एंटायर जो तीन साल में हमने कितना इंटरेस्ट पे किया, ये हम कैलकुलेट कर लेंगे। तो हम बोलेंगे three two seven six seven one पहले बार दिया, फिर three seven one nine one eight plus two double seven two six zero plus double two three one five zero plus double two six eight four eight plus two three double five four seven. ये आ रहा वन टोटल आ रहा है one double six two three nine four. मैं चेक कर लेता हूँ एक बार, three two seven six seven one, three seven one nine eight eight, three two seven two six zero, two three one one zero, two two six eight four eight, two double three, हाँ ठीक है, परफेक्ट।
तो यहाँ पर ये आया आपका। तो आपने देखो, आपने पूरे के पूरे तीन साल में one double six two three nine four, अब देखो एक साल में थ्री सिक्सटी फाइव डेज होता है, ये इंटरेस्ट आपने कितने डेज में पे किया आप ये जानो। ये इंटरेस्ट हमने कितने डेज में किया, तीन साल में हमने इंटरेस्ट पे किया, यानी आप देख सकते हो यहाँ पर भी डेज आप काउंट कर लोगे ना, one eighty four, one eighty one, one eighty four, one eighty one, one eighty four, one eighty five, मतलब एक साल में थ्री सिक्सटी फाइव डेज के हिसाब से मैंने किया, मतलब टोटल आपने पेमेंट किया है, टोटल आपने one zero nine five days में इतना इंटरेस्ट पे किया है। मतलब मेरा कहना ये कि इतना इंटरेस्ट आपका लगा है, पर कितने डेज में लगा, one zero nine five days में लगा है, और हमें पर एनम का बताना है इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट। तो हम क्या करेंगे, हम मेरा कहना ये है कि हमारा इंटरेस्ट लगा one double six two three nine four, हमारा इंटरेस्ट लगा कितना का बोरोइंग में लगा, हंड्रेड लाख का बोरोइंग में लगा, लगा इतना, इससे इंटू हंड्रेड करेंगे तो हमारा परसेंटेज आ जाता है, आप ये कहोगे। पर ये जो परसेंटेज हमारा आएगा ये one thousand ninety five days का आएगा, क्योंकि इतना इंटरेस्ट हमने one thousand ninety five days पे पेमेंट किया है। तो मैं क्या करूंगा, divided by one nine one thousand ninety five days कर दूंगा। अगर मैं डिवाइड करूंगा ना one zero nine five days से तो वन डे का आ जाएगा, तो total one zero nine five days का था, डिवाइड किया तो वन डे का आ गया, मुझे चाहिए कितने का, थ्री सिक्सटी फाइव डेज का, तो मेरा एक साल का आ जाएगा मल्टीप्लाई करने पर। ये तो स्कूल का मैथ्स है, आप जानते हो। One double six two three nine four into hundred divided hundred zero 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 into three sixty five divided one zero nine five, ये आ रहा five point five four percentage per annum. आपका इफेक्टिवली आपने इतना इंटरेस्ट पे किया, हमने निकाल दिया five point five four percent per annum, और आपका सॉल्यूशन ये एंड होता है। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट। ये forward rate agreement that is F R A समझाने से पहले मैं आपको कंसेप्ट समझाऊंगा, उसके बाद हम क्वेश्चंस करेंगे। चलिए समझते हैं कंसेप्ट इसका। तो यहाँ पर एफ आर ए को हम कैसे समझेंगे, मान लेते हैं जो बैंक्स है वो बैंक्स क्या करते हैं, अगर अलग-अलग कस्टमर को अलग-अलग पीरियड के लिए इन्वेस्टमेंट करना होता है। ऐसा हो सकता है कि कोई बंदा थ्री मंथ्स के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, कोई बंदा सिक्स मंथ्स के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, कोई बंदा नाइन मंथ्स के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, तो कोई वन ईयर के लिए, कोई फाइव ईयर के लिए, कोई टेन ईयर्स के लिए, अलग-अलग पीरियड के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहता है। तो ऑब्वियसली ऐसा सिचुएशन में अलग-अलग पीरियड का इन्वेस्टमेंट का अलग-अलग इंटरेस्ट रेट होता है, ये आपको समझना पड़ेगा। जरूरी नहीं है कि हर कोई भी पीरियड के लिए आप लगाओगे सेम इंटरेस्ट रेट होगा, क्योंकि वो डिपेंड करता है ना सिचुएशन वाइज। जहाँ पर बैंक देखता है कि लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है तो उन्हें लंबे समय के लिए फंड्स मिलता है, तो वैसा सिचुएशन में वो इंटरेस्ट रेट ज़्यादा भी देते हैं, पर शॉर्टर पीरियड के लिए वो नहीं देना चाहते। तो इसलिए आपको ये समझना है कि अलग-अलग पीरियड का अलग-अलग जनरली इंटरेस्ट रेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम ये समझते हैं कि मान लो सिक्स मंथ्स लाइबोर का अगर मैं बात करूँ, सिक्स मंथ्स लाइबोर का रेट चल रहा है मान लो टेन परसेंट पर एनम।
ठीक है, रेट चल रहा है टेन परसेंट पर एनम, यानी इफेक्टिवली आप कह सकते हो कितना होगा सिक्स मंथ्स का, ten into six by twelve, यानी फाइव परसेंट इफेक्टिव होगा। ये हमें पता चला सिक्स मंथ्स लाइबोर का रेट चल रहा है। ट्वेल्व मंथ्स के लिए अगर कोई बंदा इन्वेस्ट करना चाहता है तो ट्वेल्व मंथ्स का लाइबोर का रेट हालांकि अलग होगा, पर एक बार मैं आपको समझाने के लिए मैं इसे भी टेन परसेंट पर एनम ही मान रहा हूँ, ये भी टेन परसेंट पर एनम ही है। तो यहाँ पर इफेक्टिव कितना होगा, ten percent into twelve by twelve ही होगा, क्योंकि ट्वेल्व मंथ्स ही है, यानी ये टेन परसेंट ही इफेक्टिव आएगा। अब मान लो दो जुड़वा भाई है, एक का नाम है राम और एक का नाम है श्याम। राम थोड़ा सा सिंसियर टाइप का इंसान है, श्याम थोड़ा सा होशियार बनता है। अब यहाँ पर देखो राम ने क्या सोचा, राम के पास पॉकेट में हंड्रेड रुपीज़ है आज के डेट में, और राम बोला कि इसे एक साल के लिए पैसा लगाना है। राम ने सीधा सीधी एक साल के लिए पैसा लगाने का बैंक से रेट पूछा, बैंक ने बताया ट्वेल्व मंथ्स का टेन परसेंट इफेक्टिव रेट है। तो राम ने बोला ठीक है, इसे वन ईयर के लिए इन्वेस्टमेंट करना है, और इसने बोला ठीक है हंड्रेड रुपीज़ अगर ये लगा देगा तो वन ईयर के बाद इसे कितना मिलेगा, hundred plus ten percent of hundred, यानी इसे हंड्रेड टेन मिलेगा वन ईयर के बाद। और वही अगर हम श्याम का बात करें ना, तो श्याम है ना थोड़ा ज़्यादा होशियार बनता है। श्याम को भी हालांकि वन ईयर के लिए ही पैसा लगाना है, पर श्याम ने बोला क्यों ना पहले छः महीने के लिए पैसा लगा दिया जाए, फिर छः महीने के बाद और छः महीने के लिए पैसा लगा दिया जाएगा। ये श्याम का सोचना है। तो श्याम ने क्या सोचा, वो होशियार बन रहा था, श्याम ने सोचा कि पहले सिक्स मंथ्स के लिए पैसा लगाएगा ये। श्याम ने बैंक से पूछा सिक्स मंथ्स का क्या रेट है, बैंक ने बोला फाइव परसेंट इफेक्टिवली सिक्स मंथ्स का रेट है। तो श्याम ने बोला चलो ठीक है, इसके पास भी रुपीज़ हंड्रेड है, इसने क्या किया हंड्रेड को फाइव परसेंट इसको इंटरेस्ट मिल गया हंड्रेड पे, क्योंकि सिक्स मंथ्स का तो फाइव परसेंट नहीं मिलेगा, तो यहाँ पर हंड्रेड फाइव हो गया। अब देखो ना, क्या छः महीने के बाद राम को रुपया मिलेगा? नहीं मिलेगा। राम को सीधा वन ईयर के बाद ही रुपया मिलेगा, ट्वेल्व मंथ्स के बाद ही हंड्रेड टेन मिलेगा, इन बिटवीन बीच में नहीं मिलने वाला राम को। पर श्याम को क्या सिक्स मंथ्स के बाद पैसा मिलेगा? मैं कहूँगा यस, श्याम को सिक्स मंथ्स के बाद हंड्रेड फाइव रुपीज़ मिल जाएगा। अब मान लो ये इसके पास एक पॉसिबिलिटी है जहां पर ये बैंक से आज यहाँ पर ही बैठा हुआ जीरो ईयर में ये बैंक के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। बैंक को बोलेगा सुनना बैंक, छः महीने के बाद मैं तेरे से कुछ इन्वेस्टमेंट करूंगा अमाउंट, और जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट करूंगा तो उसका रेट मेरे से टेन परसेंट ही देगा पर एनम का लगाएगा, यानी जो रेट है वो छः महीने का भी रेट आगे का वही होगा। तो ऐसा अगर कोई फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट कर ले श्याम, तो श्याम क्या करेगा, आगे श्याम को कितना मिलेगा, आगे श्याम को यहाँ पर श्याम के पास अपॉर्चुनिटी यहाँ पर कि ये हंड्रेड फाइव इन्वेस्टमेंट कर सकता है, क्योंकि इसके पास अभी हंड्रेड फाइव रुपीज़ है, हंड्रेड नहीं हंड्रेड फाइव ये इन्वेस्टमेंट कर सकता है। और श्याम को सोचो ना, अगर बैंक ने हंड्रेड फाइव पे फर्दर फाइव परसेंट का रिटर्न का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, तो ऐसा सिचुएशन में श्याम के पास कितना आएगा, हंड्रेड फाइव पे फाइव परसेंट इसे इंटरेस्ट मिलेगा, इसका बन जाएगा यहाँ पर वैल्यू कितना, हंड्रेड टेन पॉइंट टू फाइव।
इसका इतना वैल्यू बन गया। तो मतलब हमने यहाँ पर ये देखा कि जो सिक्स मंथ्स का लाइबोर का रेट यहाँ पर फाइव परसेंट था इफेक्टिवली, और यहाँ पर हम इसे क्या कहते हैं, सिक्स बाई ट्वेल्व हम इसे एफ आर ए कहते हैं, जो मैं आपको फर्दर और समझाऊंगा। यानी छः महीने के बाद छः महीने के लिए कॉन्ट्रैक्ट, छः महीने से लेकर बारह महीने तक का कॉन्ट्रैक्ट का ये रेट भी इनको फाइव परसेंट अगर मिल गया इफेक्टिव, तो ऐसा सिचुएशन में श्याम जो है वो hundred ten point two five घर लेके जा रहा है और राम जो है उसे तो कितना मिलेगा, हंड्रेड टेन मिलेगा, यानी घर में तो श्याम को बहुत ज़्यादा ही वाह वाही मिलेगा, ऐसा हो जाएगा। पर बैंक बेवकूफ़ नहीं, बैंक कभी भी आपको पता है six by twelve F R A का रेट ये नहीं देने वाला, बैंक ये रेट आपको कभी देगा ही नहीं। तो बैंक क्या रेट देगा सबसे पहले तो हमें ये जानना है। तो मैं आपको समझाऊंगा कि six by twelve F R A theoretically क्या होना चाहिए कि श्याम अगर छः छः महीने वाला रास्ता भी चुने ना तो श्याम का भी कितना हो, हंड्रेड टेन ही होना कि हंड्रेड टेन पॉइंट टू फाइव हो। वही हम निकालना भी सीख रहे हैं, that is six by twelve F R A हम ये निकालेंगे। मतलब आज के दिन मैं बैठा हुआ फ्यूचर का अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट करना चाहता हूँ इंटरेस्ट रेट का, तो वो क्या इंटरेस्ट रेट बैंक कोट करेगा, हम ये भी सीखेंगे। तो चलिए अब हम इसको वापस से सीखते हैं। इसको सीखने के लिए मैं इस तरीके से समझाऊंगा यहाँ पर। चलो ये आपका हो गया, यहाँ पर, यहाँ पर ये जीरोथ आज का पीरियड है, ये ट्वेल्व मंथ्स है मैंने माना, और यहाँ पर, यहाँ पर ये मान लो ये सिक्स मंथ्स का पीरियड है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ का बात करूँ, यहाँ से लेके यहाँ पर ये फर्दर सिक्स मंथ्स का पीरियड हो गया है ना, ये फर्दर सिक्स मंथ्स का पीरियड हो गया, और ये तो आपका ट्वेल्व मंथ्स पीरियड है ही पूरा। तो देखो दो रास्ता, एक तो जीरो से लेके ट्वेल्व मंथ्स का सीधा रास्ता जाता फ्लैट है ना, एक रास्ता जाता टेढ़ा टेढ़ा करके पहले छः महीना यहाँ पर सिक्स मंथ्स का, फिर वहां से फर्दर सिक्स मंथ्स का रास्ता जाता है। ये जो सिक्स मंथ्स है इसे तो हम कहते हैं सिक्स मंथ्स लाइबोर कह सकते हैं, सिक्स मंथ्स का रेट है, सिक्स मंथ्स लाइबोर कह दिया। यहाँ पर हम इसे कह सकते हैं ट्वेल्व मंथ्स लाइबोर। ये जो फर्दर सिक्स मंथ्स है ना, ये फर्दर सिक्स मंथ्स क्या हुआ, ये फर्दर सिक्स मंथ्स ये कहता है कि छः महीना के बाद, छः महीना से लेके बारह महीने तक, यानी सिक्स मंथ से शुरुआत होगा, ट्वेल्व मंथ्स में एंड होगा ना, इसलिए हम इसे कहते हैं क्या होता है six into twelve F R A कहते हैं। हम इसे six into twelve F R A कहते हैं, मतलब छः महीने से लेके बारह महीना तक का एफ आर ए। ये जनरली कॉन्ट्रैक्ट होता है इसका, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ, मैं यहाँ पर हूँ और मेरे साथ मेरा भाई भी यहाँ पर है, ठीक है, एक हो गया राम और दूसरा हो गया श्याम। तो यहाँ पर देखो राम ने बोला कि सीधा सीधी वो जीरो मंथ से लेकर ट्वेल्व मंथ तक के लिए बारह महीने के लिए पैसा लगाना चाहता है, और रेट अगर हम ये वाला ले सिक्स मंथ्स का लाइबोर का रेट मान ले फाइव परसेंट इफेक्टिव है, है ना, इफेक्टिव फाइव परसेंट, और ट्वेल्व मंथ्स का लाइबोर का रेट है टेन परसेंट इफेक्टिव, ये हमने माना। तो देखो ना, राम अगर पैसा लगाएगा यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ अगर राम लगाएगा तो राम को सीधा बारह महीने के बाद कितना मिलेगा, hundred plus ten percent of hundred.
है ना, ये राम को मिलेगा। कहाँ पर? यहाँ पर राम को हंड्रेड टेन मिल जाएगा। ये हमें पता चल चुका है कि राम को इतना मिलेगा यहाँ पर। अब देखो श्याम क्या करना चाहता है, श्याम कहता है कि वो छः महीने के लिए पैसा लगाएगा। अगर श्याम छः महीने के लिए पैसा लगाएगा तो श्याम को ऐसा सिचुएशन में मिलेगा यहाँ पर hundred plus five percent of hundred छः महीने के लिए, और श्याम का पैसा यहाँ पर हो जाएगा कितना, हंड्रेड फाइव। अब श्याम यहाँ पर ही बैठा बैठा, ये जो जीरो ईयर है ना, यहाँ पर ही बैठा बैठा श्याम दो चीज़ कर रहा है। श्याम बोल रहा है एक तो मैं छः महीने के लिए पैसा लगाऊंगा, हंड्रेड को फाइव परसेंट में लगा दूंगा जो फाइव परसेंट रेट है। और श्याम ये कहना चाहता है कि अगर ये आज ही कॉन्ट्रैक्ट कर ले, मतलब जीरो डे में आज कॉन्ट्रैक्ट कर ले कि ये छः महीने के बाद बैंक के पास आएगा और छः महीने के बाद ये हंड्रेड फाइव अगर इन्वेस्टमेंट करेगा तो क्या रेट दिया जाएगा। मतलब ये मांग रहा है कि ये six by twelve F R आप हमें आज ही बता दो। हालांकि इन्वेस्टमेंट कब होगा, छः महीने के बाद होगा, छः महीने के लिए, पर रेट जो है श्याम आज ही मांग रहा है। देखो तो कहा जाता है फॉरवर्ड रेट का एग्रीमेंट कर लेना, मतलब आज ही फ्यूचर का इंटरेस्ट रेट का एग्रीमेंट कर लेना श्याम ये चाहता है, क्योंकि श्याम ने आज तो छः महीने के लिए पैसा लगाया है और आगे छः महीने का फ्यूचर में तो रेट बदल जाएगा, फ्यूचर में तो आगे छः महीने का रेट क्या होगा क्या पता। तो श्याम वो रिस्क लेना नहीं चाहता। श्याम बोलता है फ्यूचर में क्या पता रेट घट गया तो, तो श्याम कहना चाहता है कि आप हमें आज ही रेट बता दो कि छः महीने के बाद अगर मैं आपके पास आऊंगा हंड्रेड फाइव रुपीज़ इन्वेस्ट करने के लिए तो आप मुझे क्या रेट पे इन्वेस्ट करने का मौका दोगे। इसका कॉन्ट्रैक्ट आज कर लो। जैसे हमने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट किया वैसे यहाँ पर हम फॉरवर्ड रेट का एग्रीमेंट का कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं। फॉरवर्ड रेट का मतलब ही आप समझ लो, फॉरवर्ड रेट मतलब इंटरेस्ट रेट का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, फॉरवर्ड यानी फ्यूचर के डेट का रेट का एग्रीमेंट कर लेना इंटरेस्ट का। तो यहाँ पर अब बैंक टेंशन में है, बैंक बोलता है कि हम क्या रेट दें इसको। बैंक अब ऐसा रेट देना चाहेगा कि जैसे राम का हंड्रेड बना हंड्रेड टेन ना, बैंक चाहेगा कि श्याम का भी हंड्रेड रुपीज़ जो है ना वो कितना बने, श्याम का भी हंड्रेड रुपीज़ हंड्रेड टेन ही बने, बैंक ये चाहेगा। तो बैंक ये बोलेगा, बैंक ये बोलेगा कि देखो श्याम का यहाँ तक कमाई हंड्रेड फाइव हो जाएगा, यहाँ तक श्याम का कमाई हंड्रेड फाइव हो जाएगा, आगे हम श्याम को कितना कमाने का मौका देंगे। बैंक बोलेगा आगे श्याम का भी अमाउंट कितना होना चाहिए, हंड्रेड टेन होना चाहिए, यानी आगे जाके श्याम को फाइव रुपीज़ ही कमाने का मौका दिया जाएगा ताकि हंड्रेड फाइव से वो हंड्रेड टेन में पहुंच जाए। तो फाइव रुपीज़ उसे कमाने का मौका दिया जाएगा। पर ये फाइव रुपीज़ इन्वेस्टमेंट कौन सा अमाउंट पे करेगा, इन्वेस्टमेंट तो हंड्रेड फाइव करेगा, तो ये जो फाइव रुपीज़ कमाएगा कितना लगा के, हंड्रेड फाइव लगा के कमाएगा, तो फाइव रुपीज़ को हंड्रेड फाइव से डिवाइड किया जाएगा इंटू हंड्रेड, कितना हो जाएगा, ये आएगा four point seven six one nine percentage. तो यहाँ पर श्याम को जो फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट दिया जाएगा six by twelve F R A का जो रेट दिया जाएगा वो दिया जाएगा four point seven six one nine percentage effective six months का ये रेट दिया जाएगा, इफेक्टिवली छः महीने का ये रेट दिया जाएगा। हालांकि हम जब सॉल्यूशन एग्जाम में दिखाएंगे तो हम इसे कन्वर्ट कर देंगे।
to twelve months, है ना, फॉर डिस्प्ले। डिस्प्ले करने के लिए हम ट्वेल्व मंथ्स में कन्वर्ट कर देंगे। मतलब हम क्या करेंगे, इसे दिखाने के लिए हम दिखाएंगे four point seven six one nine, ये छः महीने का है, हम इसे ट्वेल्व मंथ से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी डबल कर देंगे, यानी दिखाने के लिए आपका रहेगा nine point five two percent per annum. ये आपका सोल्यूशन होगा, पर हालांकि आपके लिए काम का तो ये रहेगा। तो मतलब मुझे आपको ये समझाना था कि यहाँ पर आप देखो, अब हम देखते हैं राम का क्या हाल होगा और श्याम का क्या हाल होगा। राम यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ लगा रहा है, उसका सीधा हंड्रेड टेन बनेगा एक साल के बाद, है ना, हंड्रेड टेन बनेगा। और श्याम जो हंड्रेड रुपीज़ लगाएगा उसका पहले उसे रेट क्या मिल रहा है, पहला रेट तो उसका फाइव परसेंट है, रेट फाइव परसेंट मिल रहा है, तो यहाँ पर उसका बनेगा हंड्रेड फाइव, और यहाँ से उसका रेट कितना दिया जा रहा है उसको four point seven six one nine percent दिया जाएगा, है ना, four point seven six one nine percent दिया जाएगा। इन सिक्स मंथ्स के बाद से लेके छः महीने के लिए फॉरवर्ड रेट बैंक ने कोट करना है इतना, तो इतना रेट अगर उसे मिलेगा कितना लगाने पर, हंड्रेड फाइव में four point seven six one nine percentage अगर उसे मिलेगा तो आ रहा है हंड्रेड नाइन पॉइंट नाइन नाइन, यानी हंड्रेड टेन आ रहा है यहाँ पर भी। तो मतलब पैरिटी में रखने के लिए, ताकि कोई बंदा अगर बारह महीने के लिए पैसा लगाए और कोई बंदा छः महीने के लिए पैसा लगा के छः महीने का अगर फॉरवर्ड रेट का कॉन्ट्रैक्ट करना चाहे तो उस कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू इस तरीके से रखा जाएगा कि कोई आर्बिट्राज ना हो। कोई बंदा जैसे श्याम चालाकी खेल रहा था ना, श्याम चालाकी खेल के एक्स्ट्रा से पैसा कमा के नहीं लेके जा सके, इसलिए ये फॉरवर्ड रेट इस तरीके से निकाला जाता है। और इसी को हम क्या कहते हैं पता है, इसी को हम कहते हैं थ्योरिटिकल एफ आर ए। मतलब थ्योरिटिकली एफ आर ए इतना होना चाहिए कि आपका कोई भी आर्बिट्राज ना हो, ये आपको मुझे समझाना था। तो चलिए, अगर आपने ये समझा, आगे हम एक और एग्जांपल फटाफट से करते हैं ताकि आपका हंड्रेड परसेंट क्लैरिटी हो जाए। मैं लेता हूँ मान लो सिक्स मंथ्स का लाइबोर, सिक्स मंथ्स नहीं लेता हूँ इस बार, थोड़ा सा अलग लेता हूँ। मैं लेता हूँ four months LIBOR twelve percent per annum, ठीक है। और एक लेता हूँ मैं नाइन मंथ्स, चलो नाइन नहीं टेन मंथ्स ले लेता हूँ, या फिर हाँ टेन मंथ्स लाइबोर ले लेता हूँ। टेन मंथ्स लाइबोर मैंने ले लिया, मान लो टेन मंथ्स लाइबोर ले लेते, कितना ले ले, कितना ले ले, ये ले लेते फिफ्टीन परसेंट पर एनम, ऐसे रैंडमली मैंने लिया ट्वेल्व परसेंट पर एनम। तो बताओ ना इफेक्टिवली कितना होगा ये ट्वेल्व परसेंट, तो चार महीने का है ना ये रेट, तो चार बाई बारह कर देंगे, है ना। ट्वेल्व परसेंट जो चार महीने का रेट है तो चार बाई बारह कर देंगे तो कितना आएगा, फोर परसेंट ही आएगा। ये आएगा फोर परसेंट इफेक्टिव फोर मंथ्स का, ये हम पहले निकाल लेंगे यहाँ पर। और टेन मंथ्स का लाइबोर फिफ्टीन परसेंट, तो हम ये कहेंगे fifteen into ten by twelve कहेंगे, ये कितना आएगा, ये आएगा twelve point five percent ten months, ये दस महीने का हमने निकाल दिया यहाँ पर। तो दोनों इफेक्टिव हमने निकाल दिया। अब हमसे अगर कोई पूछे कि बताओ ना four by ten F R A क्या होगा, Theoretically four by ten F R A क्या होना चाहिए, मतलब ऐसा four by ten F R A हो कि कोई बंदा अगर टेन मंथ्स का सीधा रास्ता चुने या फोर से लेके टेन मंथ्स में जाए तो उनका बराबर पड़ना चाहिए। तो हम इसको सिंपल तरीके से हम क्या करेंगे, ऐसे दिखाएंगे, फटाफट दिखा सकते हैं। यहाँ पर ये फोर मंथ्स है, ये आपका यहाँ पर फोर मंथ्स हो गया है ना, ये वाला, और यहाँ पर ये टेन मंथ्स हो गया, यहाँ पर जीरो मंथ हो गया। अब देखो कोई बंदा अगर सीधा टेन मंथ्स में पैसा लगाएगा तो उसका इफेक्टिव रेट क्या होगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। यानी हम लिखेंगे hundred plus twelve point five percent of hundred, है ना, ये बारह महीने का रेट हो गया, तो हंड्रेड ट्वेल्व पॉइंट फाइव बनेगा। अब कोई बंदा फोर मंथ्स का रास्ता चुनेगा तो उसे फोर मंथ्स में कितना मिलेगा, फोर परसेंट, यानी यहाँ पर होगा hundred plus four percent of hundred, ये कितना बनेगा, हंड्रेड फोर बनेगा यहाँ पर। अब बताओ थ्योरेटिकल एफ आर ए में निकालना है, कितना निकालना है, हमें निकालना है four by ten F R A, चार महीना से लेकर दस महीना तक का एफ आर ए, तो कितना होना चाहिए, हम बोलेंगे ये हंड्रेड फोर बनना चाहिए, कितना, हंड्रेड ट्वेल्व पॉइंट फाइव बनना चाहिए। मतलब बढ़ाना कितना पड़ेगा हमें, एट पॉइंट फाइव इसे कमाना चाहिए ताकि इसका हंड्रेड ट्वेल्व पॉइंट फाइव में आगे बढ़ जाए। एट पॉइंट फाइव कहाँ से कमाएगा ये, हंड्रेड फोर से कमाएगा, इंटू हंड्रेड आ जाएगा आपका, यानी eight fifty divided by hundred four, यार eight point one seven three percent, eight point one seven three percentage आ गया। ये इफेक्टिव कितने महीने का है, सिक्स मंथ्स का हो गया ना आपका, सिक्स मंथ्स, फोर से लेकर टेन मंथ्स तक सिक्स मंथ्स ही होते हैं, सिक्स मंथ्स हो गया। अब देखो वेरीफाई अगर हम करते हैं तो हम बोलेंगे हंड्रेड प्लस फोर परसेंट चार महीने का plus eight point one seven three percent छः महीने का, मतलब ये फोर मंथ्स का है और ये आपका छः महीने का है, है ना। क्यूमुलेटिव ही मिलेगा आपको, कंपाउंडिंग में मिलेगा। तो देखो हंड्रेड पे मैं फोर परसेंट ऐड करता हूँ, फिर उस पर मैं eight point one seven three percent करता हूँ, ये कितना आ रहा है hundred twelve point four nine यानी हंड्रेड ट्वेल्व पॉइंट फाइव हो रहा है। और अगर मैं बोलूँ सीधा हंड्रेड को मैं ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट ही जोड़ू जो डायरेक्ट वाला है, ये भी कितना होगा हंड्रेड ट्वेल्व पॉइंट फाइव होगा। मतलब पैरिटी में दोनों दोनों रास्ते पैरिटी में कब होगा, जब आपका four by ten F R A जो है इतना होगा। तो हमने four by ten F R A निकालना सीखा हमने कि किस तरीके से निकालेंगे। अब मैं फटाफट बिना चार्ट के आपको समझाता हूँ क्योंकि एग्जाम में तो फटाफट करना चाहोगे। तो देखो अगर मान लो थ्री मंथ्स लाइबोर दिया हुआ है, नाइन मंथ्स लाइबोर दिया हुआ है, ये चलो एट ले लेते हैं, सेवन ले लेते हैं, चलो अलग लेते हैं थोड़ा। थ्री मंथ्स लाइबोर और सेवन मंथ्स लाइबोर दिया हुआ है, थ्री मंथ्स लाइबोर दिया हुआ है टेन परसेंट, सेवन मंथ्स लाइबोर दिया हुआ है ट्वेल्व परसेंट, ये हमने लिया, रैंडमली लिया मैंने। तो टेन परसेंट यानी क्या होगा, ten into three by twelve, तीन महीने का निकाल लेना, अरे ये बारह महीने का होता है हमेशा, तीन महीने का निकालोगे तो कितना आएगा, टू पॉइंट फाइव परसेंट आएगा इफेक्टिव। और इधर अगर हम बात करें ये जाएगा कितना, सेवन इंटू आपका कितने महीने का ये, सॉरी ट्वेल्व परसेंट है ना आपका, और सेवन मंथ का अगर होगा तो ये कितना होगा, सेवन परसेंट इफेक्टिव होगा। तो मेरा कहना ये कि टू पॉइंट फाइव परसेंट अगर होगा तो हंड्रेड रुपीज़ को लगाएगा ना तो बनेगा कितना, हंड्रेड टू पॉइंट फाइव बनेगा।
अगर हंड्रेड रुपीज़ को इन्वेस्ट करेगा थ्री मंथ्स के लिए तो बनेगा टू पॉइंट फाइव परसेंट लगाने पर हंड्रेड टू पॉइंट फाइव बन जाएगा। अगर कोई बंदा सेवन मंथ्स के लिए इन्वेस्ट करना चाहेगा तो हंड्रेड बनेगा कितना, हंड्रेड सेवन बन जाएगा। ये तो मैंने आपको सिखाया भी था कहाँ पर फॉरेक्स में जाओगे इंटरेस्ट रेट पैरिटी भी इस तरीके से खेल के समझा दिया था आपको मैंने बिना कोई फॉर्मूला के। तो यहाँ पर आप देखो, मेरा कहना ये कि कोई बंदा थ्री मंथ्स के लिए पैसा लगाएगा तो उसका इतना अमाउंट उसे मिलेगा, कोई बंदा सेवन मंथ्स के लिए पैसा लगाए तो उसका अमाउंट इतना बनना चाहिए। अब कोई बंदा होशियारी लगा के वो कहता है कि मुझे three by seven F R A बताओ कितना होना चाहिए, तो बोलेंगे कि अगर ये बंदा और आगे फर्दर तीन महीने के बाद चार महीने के लिए पैसा लगाना चाहेगा तो इसको हमें कमा के कितना देना, इसका कमा के हमें देना पड़ेगा, हम बोलेंगे हंड्रेड टू पॉइंट फाइव ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ तक पहुँचे, हंड्रेड सेवन तक पहुँचे। ये तो ये तो हम कहेंगे हंड्रेड सेवन तक पहुँचे, तो मतलब इसको कमा के हमें देना फोर पॉइंट फाइव ही, ताकि hundred two point five plus four point five होगा कितना हो जाए, हंड्रेड सेवन हो जाए। तो ये फोर पॉइंट फाइव भी इसको कमाना चाहिए, इससे ज़्यादा इसको नहीं कमाना चाहिए। पर ये कमाएगा हंड्रेड से नहीं, ये तो हंड्रेड टू पॉइंट फाइव इन्वेस्ट करके कमाएगा ना, तो हंड्रेड कितना आएगा आपका, या गया four point three nine percentage effective, four months का हो गया ये आपका। तो यहाँ पर हम फटाफट से करते हैं verify, hundred plus two point five percent plus four point three nine percent, ये आपका तीन महीने का है, ये आपका चार महीने का, ताकि टोटल सेवन मंथ्स का हो जाए। कितना हो रहा है फिर से वेरीफाई करा देता हूँ मैं आपको। ये आ रहा है हंड्रेड सेवन और दूसरे वाला आ रहा है हंड्रेड प्लस सेवन परसेंट ही तो है आपका इफेक्टिव, ये भी आ रहा है कितना हंड्रेड सेवन। तो मैंने आपको समझा दिया। अब आप बोलोगे यार पहले तो चार्ट में समझाया था, अभी ऐसा क्यों कर रहे हो, ठीक है फटाफट ले लो। यहाँ पर ये आपका क्या है, ये आपका थ्री मंथ्स है, ये आपका three by seven F R A हो गया और ये आपका सेवन मंथ्स है। तो देखो हंड्रेड अगर कोई लगाएगा तो सेवन परसेंट इफेक्टिव है सेवन मंथ्स का, यहाँ पर बनेगा हंड्रेड सेवन। कोई बंदा अगर तीन महीने के लिए पैसा लगाएगा तो यहाँ पर hundred plus two point five percent उसे मिलेगा, तीन महीने का तो टू पॉइंट फाइव परसेंट है, ये रहा है ना, टू पॉइंट फाइव परसेंट है तीन महीने का, तो यहाँ पर बनेगा हंड्रेड टू पॉइंट फाइव। तो बताओ three by seven F R A क्या होगा। अब हंड्रेड टू पॉइंट फाइव को पहुँचना है, हंड्रेड सेवन पे पहुँचना है, तो मतलब फोर पॉइंट फाइव इसको मिलना चाहिए, कमाना चाहिए इसको। कहाँ से कमाना चाहिए, हंड्रेड टू पॉइंट फाइव से कमाना चाहिए इसको, इंटू हंड्रेड कर दोगे आप, कितना आ जाएगा आपका, वही आएगा four fifty divided hundred two point five, four point three nine. तो यहाँ पर ऐसे अगर आप करोगे ना तो रटना नहीं पड़ेगा आपको, एकदम सिंपलेस्ट है, एकदम सिंपलेस्ट तरीका, एग्जाम में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आपको बिल्कुल भी रटने का जरूरत नहीं है। मैं लास्ट एक बार और कर देता हूँ फटाफट से, टू मंथ्स लाइबोर और नाइन मंथ्स लाइबोर कर देता हूँ, नाइनटीन परसेंट पर एनम, ऐसे रैंडम उठा रहा हूँ कुछ भी, ट्वेंटी टू परसेंट पर एनम है, ऐसे रैंडम लिया मैंने, ठीक है। तो टू मंथ्स क्या क्या होगा, nineteen into two by twelve होगा, यानी थर्टी एट डिवाइडेड ट्वेल्व, ये आएगा three point one six six percentage, है ना। और ये जाएगा कितना, twenty two into nine by twelve होगा, ये जाएगा आपका कितना सिक्सटीन पॉइंट फाइव परसेंटेज। अभी देखो ये तो टू मंथ्स का है इफेक्टिव और ये नाइन मंथ्स का इफेक्टिव। तो यहाँ पर आप देखो अगर कोई बंदा दो महीने के लिए पैसा लगाएगा तो उसको कितना मिलेगा, three point one six six percent मिलेगा दो महीने के बाद, तो इसका कितना होगा hundred three point one six six होगा ना। और अगर कोई बंदा सीधा नाइन मंथ्स के लिए पैसा लगाएगा तो उसका कितना होगा, 16.5%, यानी 116.5 हो जाएगा। ये आपका 3 मंथ्स के बाद, नहीं 2 मंथ्स था ना, ये आपका 2 मंथ्स के बाद इतना पैसा बनेगा, परफेक्ट। और ये आपका बनेगा कितना, 9 मंथ्स के बाद इतना पैसा बनेगा। तो बताओ ना, इसी से हम निकाल सकते हैं, इसी से हम क्या निकाल सकते हैं, two by nine F R M आराम से निकाल सकते हैं। यानी उसे कितना कमाना चाहिए, hundred three point one double six minus hundred sixteen point five, उसको इतना यानी thirteen point three three four ही से कमाना चाहिए ताकि पैरिटी में आ जाए। कितने महीने में, आगे का 7 मंथ्स में कहाँ से कमाएगा ये, hundred three point one six six से कमाएगा ना, इंटू हंड्रेड, यानी thirteen point three three four into hundred divided hundred three point one six six, कितना आ रहा है, twelve point nine two four percentage आ रहा है आपका। और इसी को अगर आप बोलोगे कि इस तरीके से आप दिखाना चाहते हैं, आपको ज़्यादा समझ में आता है तो वैसे भी दिखा देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर इसका देखो कितना बनेगा, hundred three point one six six बनेगा 2 मंथ्स का, 100 ना, और यहाँ पर इसका हंड्रेड नाइन मंथ्स का डायरेक्ट बनेगा 116.5। तो इन दोनों का गैप लेंगे तो ये वाला तो आएगा यहाँ पर। अगर हम बात करें two by nine F R A तो वो जो है वो क्या आएगा, ये आएगा जो मैंने दिखाया था आपको। अल्टीमेटली ऐसे करेंगे, हम बोलेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक का गैप ये वाला है, और ये बढ़ेगा कहाँ से, hundred three point one six six से बढ़ेगा, आपका अल्टीमेटली ये आएगा। और अगर आप इसको वेरीफाई करोगे तो आप बोलोगे hundred plus three point one six six percentage अगर हम लेते हैं, और प्लस आपका कितना था, twelve point nine two four percentage है ना, twelve point nine two four percentage हम लेते हैं, कितना होता है twelve point nine two four percentage, यार हंड्रेड सिक्सटीन पॉइंट फाइव। और उधर अगर हम डायरेक्टली लें आपका 7 मंथ्स का तो 16.5% ही था, 9 मंथ्स का सॉरी, है ना, और हम डायरेक्टली यहाँ पर लें 16.5% आपका आएगा कितना, 116.5। तो मतलब मैंने आपको भी ये समझा दिया कि थ्योरेटिकली एफ आर ए आपको निकालना सिंपल है, कुछ भी नहीं करना आपको, एकदम सिंपलेस्ट तरीका समझो। वापस से ओरली रिपीट कर दे रहा हूँ। मान लो 6 मंथ्स का इंटरेस्ट रेट है 10% इफेक्टिव ले लिया, 10% इफेक्टिव ले लिया मैंने, ज़्यादा हो रहा है, चलो ठीक है। 6 मंथ्स का इंटरेस्ट रेट है 5% इफेक्टिव, 12 मंथ्स का इंटरेस्ट रेट है 10% इफेक्टिव, तो 5% इफेक्टिव मतलब कितना बनेगा 105, और 12 मंथ्स का इंटरेस्ट रेट है 10% इफेक्टिव मतलब वो बनेगा 110, यानी 6 महीने वाला बनेगा 105, 12 मंथ्स वाला बनेगा 110। अभी further six by twelve F R A forward का अगर हम देखें तो फॉरवर्ड में कितना कमाई होना चाहिए, 105 से 110 में पहुंचना चाहिए, 5 का कमाई होना चाहिए। 5 कहाँ से कमाई होना चाहिए, 5 divided by hundred five into hundred. आप आराम से निकालोगे तो आपको कुछ नहीं करना, सिंपलेस्ट तरीका से 100 का बेस लेके आपको सोचना है। ये बेस लेके सोचोगे थ्योरेटिकल एफ आर एकदम चुटकी में आराम से निकल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, कोई फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं, आराम से ओरली कर सकते हो सारा। मैं तो कह रहा हूँ कि मुंह से करो ना, ज़्यादा समझ में आपको, ओरली आप आराम से कर सकते हो, बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब मैं आपको एक क्वेश्चन आर्बिट्राज का करा देता हूँ फटाफट से, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आने का पूरा पूरा चांसेस रहेगा।
आर्बिट्राज का क्वेश्चन का मैंने एक ऑलरेडी क्वेश्चन प्रॉपर सा फ्रेम करके रखा हुआ है ताकि हमें टाइम कम लगे फटाफट से। तो आप यहाँ पर देखो सीधा क्वेश्चन में हम आ गए, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, में से हमें आर्बिट्राज का कंसेप्ट पूरा समझ में आएगा। अब यहाँ पर देख सकते हो थ्री मंथ्स का लाइबोर का रेट दिया हुआ हमें एट परसेंट पर एनम, तो ऑब्वियसली आपका थ्री मंथ्स का इफेक्टिव क्या होगा, eight into three by twelve बोलोगे आप, यानी ये होगा कितना, टू परसेंट, है ना, टू परसेंट इफेक्टिव होगा आपका। और आगे नाइन मंथ्स लाइबोर का अगर हम बात करें, नाइन मंथ्स लाइबोर का रेट है टेन परसेंट, यानी कितना होगा, ten into nine by twelve. Nine months तो नाइन बाई ट्वेल्व लगाना, थ्री मंथ्स मत लगा देना, नाइन मंथ्स कहना ही है तो नाइन मंथ्स का लगाएंगे, तो नाइन मंथ्स के लिए इन्वेस्ट किया जाता जा सकता है इस रेट पे। तो यहाँ पर कितना आएगा, ये आएगा सेवन पॉइंट फाइव परसेंट इफेक्टिव। ध्यान रहे ये आपका थ्री मंथ्स का है और ये आपका नाइन मंथ्स का इफेक्टिव है। तो क्या थ्री मंथ्स का हमें दिया हुआ है, नाइन मंथ्स का हमें पता है, क्या हम effectively theoretically three by nine F R A हम निकाल सकते हैं? यस, हम निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले देखो ना, इन्होंने पूछा ही हमें कि find theoretical three by nine F R A, क्या हम निकाल सकते हैं? मैं कहता हूँ यस हम निकाल सकते हैं। तो हम निकालते हैं सॉल्यूशन हमारा पहले। तो यहाँ पर अब देखो मैं वही जो मैं बनाता था चार्ट वैसे ही बनाता हूँ मैं। यहाँ पर थ्री मंथ्स है, फटाफट से बना लेता हूँ ये। और यहाँ पर ये जीरो पीरियड है, ये नाइन मंथ्स है, ये आपका थ्री मंथ्स है। तो देखो नाइन मंथ्स का इंटरेस्ट रेट अगर कोई सीधा नाइन मंथ्स के लिए लगाएगा तो उसे क्या मिलेगा, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट मिलेगा। यानी अगर यहाँ पर हंड्रेड है तो hundred plus seven point five percent है ना, नाइन मंथ्स का सीधा कितना आएगा यहाँ पर, हंड्रेड सेवन पॉइंट फाइव होगा आपका। और थ्री मंथ्स का क्या रेट है, टू परसेंट है ना इफेक्टिव, तो मतलब हम यहाँ लिखेंगे हंड्रेड प्लस टू परसेंट है ना, ये आपका कितना हो गया, टू मंथ्स का हो गया, ये थ्री मंथ्स का, सॉरी थ्री मंथ्स का हो गया। ये आपका कितना आएगा यहाँ पर, हंड्रेड टू आएगा। तो थ्री मंथ्स का आप देख सकते हो हंड्रेड टू बन रहा है, ये तो मैं पहले भी बता था, टू परसेंट यानी हंड्रेड टू होगा ये, और सेवन पॉइंट फाइव परसेंट यानी हंड्रेड सेवन पॉइंट फाइव होगा। तो मतलब हंड्रेड टू से हंड्रेड सेवन पॉइंट फाइव तक पहुँचाना है हमें। तो यानी यहाँ पर अगर मैं बात करूँ three by nine F R A अगर मुझे निकालना है, ये कैसे निकलेगा, मैं कहूँगा मुझे हंड्रेड टू से हंड्रेड सेवन पॉइंट फाइव तक उसे कमा के देना है, यानी फाइव पॉइंट फाइव उसका कमाई होना चाहिए ताकि आर्बिट्राज ना हो, फाइव पॉइंट फाइव उसका कमाई होना चाहिए। कहाँ से, हंड्रेड टू से इंटू हंड्रेड आ जाएगा आपका, डिवाइडेड हंड्रेड टू, यानी five point three nine two percentage, five point three nine two percentage आपका ये हो गया आपका इफेक्टिवली। ये इफेक्टिवली कितना मंथ्स का, ये देख लो आप, थ्री से लेके नाइन यानी सिक्स मंथ्स है ना, इफेक्टिव सिक्स मंथ्स का है। अब आप एग्जाम में, मैं बता रहा हूँ, एग्जाम में आप ये नहीं दिखाओगे, एग्जाम में आप इसे डिस्प्ले करोगे पर एनम में, मतलब आप इसका एग्जाम आंसर अगर आप दिखाओगे तो आप कैसे दिखाओगे, एग्जाम आंसर आपका ऐसा होगा फाइव पॉइंट थ्री नाइन टू जो है ना डिवाइडेड बाय आप करोगे six months into twelve months आप करोगे।
यानी ten point seven eight percent आएगा आपका। तो हम ये कह सकते हैं अगर हमारा पहला सॉल्यूशन मैं बता दूं, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए करा दिया, एग्जाम में आप ऐसा नहीं बनाओगे, बना सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं, पर फिर भी क्या ज़रूरत है, हम एग्जाम में ऐसे दिखाएंगे, हम दिखाएंगे थ्री मंथ्स लाइबोर आपका जो है टू परसेंट है ना, ये बनेगा hundred two. Nine months LIBOR आपका सेवन पॉइंट फाइव परसेंट है, ये होगा आपका हंड्रेड सेवन पॉइंट फाइव। तो हम बोलेंगे देयरफॉर थ्योरेटिकली, ये एग्जाम ओरिएंटेड आंसर है, मैं आपको बता रहा हूँ, three by nine F R A हमें निकालना है। हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे फाइव पॉइंट फाइव हमें बढ़ाना है, कहाँ से, हंड्रेड टू से इंटू हंड्रेड, तो ये आपका आएगा five point three nine two percentage. पर ये आंसर आप नहीं दिखाओगे, ये आपका सिक्स मंथ्स का है, क्योंकि थ्री से लेके नाइन तक सिक्स महीना होता है ना, सिक्स मंथ्स का ही हमें बताना है ट्वेल्व मंथ्स का। ये डिवाइड बाय सिक्स मंथ्स कर देंगे तो ट्वेल्व मंथ्स कर देंगे, आपका आएगा कितना, ten point seven eight percentage per annum. ठीक है, ये आपका ध्यान रहे, ये ओनली फॉर डिस्प्ले पर्पस है। ठीक है, यूजफुल देखा जाए तो यही होता है। ठीक है, यही हम रेट लगाते हैं। तो हमें पता चल गया कि ten point seven eight percent per annum, ten point seven eight percent per annum होना चाहिए three by nine F R A, ये हमें समझ में आया। अब आप देखो यहाँ पर आगे हमसे पूछा क्या गया, पॉइंट नंबर वन हमने कर लिया, पॉइंट नंबर टू में हमसे क्या पूछा गया, is there any arbitrage gain possible, word होना चाहिए तो बेटर रहेगा ज़्यादा, possible if three by nine F R is quoted is, अलग अलग तीन सिचुएशन बता दे, सिचुएशन वन टू थ्री। पहला सिचुएशन में बोला कि अगर फिफ्टीन ऑब्लिक सिक्सटीन परसेंट हो तो, तुम यहाँ पर बताएंगे केस वन में हम बताएंगे theoretical F R A, theoretical F R A होना चाहिए आपका कितना, ten point seven eight percent per annum, है ना, थ्री बाई नाइन का ये होना चाहिए। बट आपका कोटेड, जो कोट किया हुआ है बैंक ने three by nine F R A, quote कितना किया हुआ है बैंक ने, फिफ्टीन ऑब्लिक सिक्सटीन परसेंट, ये कोटेड किया हुआ ना बैंक ने। तो देखो ये तो होना चाहिए, आपने निकाला आपके हिसाब से, पर बैंक कोट कितना कर रहा है, बैंक कोट कर रहा है fifteen percent oblique sixteen percent. तो बताओ बैंक जो कोट कर रहा है वो हायर कर रहा है, कॉस्टली कर रहा है, महंगा कर रहा है कि सस्ता कर रहा है? अरे आपने अभी निकाला कि इतना होना चाहिए, पर बैंक का कोटेशन इतना दिया हुआ है फिफ्टीन ऑब्लिक सिक्सटीन परसेंट, तो मतलब हमें पता चला है कि हम तो बैंक का कोटेशन में ट्रेड कर सकते हैं, हम ट्रेड नहीं कर सकते हमारे थ्योरेटिकल में। ये तो हमने जस्टिफाई करके निकाला कि इतना होना चाहिए, पर हम तो उसी में ट्रेडिंग करते जो बैंक हमें कोटेशन देता है। कोटेशन तो हमें ये दिया हुआ है फिफ्टीन ऑब्लिक सिक्सटीन परसेंट में, तो आप बोलो फिफ्टीन ऑब्लिक सिक्सटीन परसेंट आपका ये जो महंगा है या सस्ता है, मुझे पता चला ये कोटेशन महंगा है।
है ना, ये महंगा है आपका कोटेशन, क्योंकि 10.78 होना चाहिए पर ये दे रहे महंगा। तो महंगा में आप हमेशा बोरो कभी नहीं करोगे, आप महंगा में आप हमेशा क्या करोगे, इन्वेस्ट करोगे। आपको ये समझना है। अगर सोचो ना, मुझे पता चला कि मार्केट का इंटरेस्ट रेट 10% होना चाहिए, बैंक 20% इंटरेस्ट, अ, रेट कोट कर रहा है, तो क्या 20% इंटरेस्ट में आप बोरो करके अपने पे ज़्यादा लाइबिलिटी बढ़ाओगे? बिल्कुल भी नहीं। आप 20% में इन्वेस्टमेंट करना चाहोगे। अगर वही बैंक 10% होना चाहिए, बैंक आपको 5% रेट दे रहा है, तो 5% सस्ता है ना, तो बोरो करना चाहोगे। तो मेरा कहने का मतलब ये 15 ऑब्लिक 16% महंगा है, और ध्यान रहे महंगा पे, महंगा पे हमेशा बोरो करना, ये हमें पता चला, मतलब हम इस पे बोरो करेंगे। अब देखो 15% ऑब्लिक 16% का मतलब क्या है, ये बिडास की तरह है। बिड में हमेशा बैंक क्या करता है पता है, बैंक में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आपको ये बिड वाला ही देगा वो, अगर आपको बोरो करना है तो आस्क वाला लेना पड़ेगा। मतलब आप जब कभी भी इन्वेस्ट करोगे तो आपको स्प्रेड में बैंक का फायदा होगा, तो इन्वेस्टमेंट के टाइम आपको कम पैसा मिलेगा और बोरोइंग के टाइम आपका ज़्यादा रेट लगेगा। तो ये आपका क्या हो गया, बोरोइंग रेट हो गया, ये आपका बोरोइंग रेट हो गया, और ये आपका क्या हो गया, इन्वेस्टमेंट रेट। तो मैं पता चल गया कि महंगा पे हमेशा बोरो नहीं, नहीं गलत लिख दिया मैंने, महंगा पे तो हमेशा क्या होना चाहिए, इन्वेस्ट होना चाहिए, तो ये वर्ड मैंने गलत लिख दिया, सॉरी हाँ ये गलत लिख दिया। महंगा पे हमेशा इन्वेस्ट करना चाहिए, कभी भी बोरो मत करना, महंगा पे हमेशा इन्वेस्ट करना चाहिए। और सस्ता पे हम हमेशा क्या करते हैं, सस्ता पे हमेशा बोरो करते हैं, ये आपको ध्यान पे रखना है, ये बड़ा बड़ा बस ध्यान में रखोगे। अब देखो दो रास्ते मैं बता रहा हूँ, एक आपका क्या है 0 मंथ से लेके 3 मंथ्स तक है और यहाँ से 9 मंथ्स तक है। मतलब मेरा कहना है कि एक आपका 0 मंथ से लेके 3 मंथ्स से और यहाँ से 9 मंथ्स का रास्ता है, एक ये रास्ता है मतलब टुकड़ों वाला, और दूसरा रास्ता है सीधा 0 मंथ से लेके 9 मंथ्स तक का। ये तो हमने सीखा भी, हमें पता चला ये आपका 3 मंथ्स का हो गया, ये आपका 3/9 हो गया है ना, और ये आपका सीधा 9 मंथ्स हो गया। अब मेरा बात सुनो, यहाँ हमें पता चला पहला केस में, पहला केस में हमें ये पता चला कि जो 3/9 का रेट है, 3/9 का जो रेट दिया हुआ है एफ आर ए, इसमें हमें क्या करना चाहिए, ये आपका महंगा है, तो यहाँ पर हमें पता चला महंगा पे हमें क्या करना है, इन्वेस्ट करना है। हमें पता चला महंगा पे इन्वेस्ट करना और इन्वेस्ट का रेट क्या होगा, 15% पर एनम होगा। मतलब हमें पता चलेगा कि इस पे इन्वेस्ट करना चाहिए, मतलब डेट मीन्स 3/9 वाले एफ आर ए पे हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। कैसे पता चला, क्योंकि होना चाहिए 10.78% पर कोड दिया हुआ है 15/16%, मतलब महंगा दिया हुआ है ना, तो महंगा पे हम इन्वेस्ट करना चाहेंगे। तो हमें ये पता चल गया, हमारा कंक्लूजन निकल के आया।
at fifteen oblique sixteen percent we should invest, है ना, यानी three by nine F R A में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, हमें पता चला। मतलब मेरा कहना ये कि यहाँ पर हमें पता चला इन्वेस्ट करना चाहिए, है ना। अगर यहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए तो ऑब्वियसली यहाँ पर भी क्या होगा, इन्वेस्ट होगा, क्योंकि एक रास्ते में तो एक ही काम करोगे आप, इन्वेस्ट करोगे तीन महीना के लिए, फिर फर्दर इन्वेस्ट करोगे छः महीना के लिए, और अगर वहाँ इन्वेस्ट है तो यहाँ पर क्या होगा, बोरो होगा। ऐसा करने से हमारा फ़ायदा होगा, मैं बता रहा हूँ कैसे फ़ायदा होगा। हम देखो, हम क्या करेंगे, जो यहाँ पर रेट दिया हुआ नाइन मंथ्स का लाइबोर, हम इस पर बोरो करेंगे और थ्री मंथ्स वाले पे इन्वेस्ट करेंगे, फिर फर्दर सिक्स मंथ्स वाले पे भी हम इन्वेस्ट करेंगे। हम ऐसा क्यों करें, ताकि हमारा फ़ायदा हो। हमें पता चल गया यहाँ पर कि three by nine F R A में इन्वेस्ट करने से आपका बेनिफिट आएगा, अदरवाइज बेनिफिट नहीं आएगा। तो हमें यहाँ पर क्या करना, अब हमारे ये समय में दिखाना नहीं तो मैंने आपको समझाने के लिए बताया। आपका आंसर में क्या होगा, हम बोलेंगे बोरो करेंगे, मान लो सपोज रुपीज़ हंड्रेड ले लिया फॉर नाइन मंथ्स, सीधा हम बोरो करेंगे, क्योंकि हमारा नाइन मंथ्स वाले में हमने बोरो चूज़ किया ना नाइन मंथ्स, और नाइन मंथ्स का रेट क्या है at the rate seven point five percent effective है ना नाइन मंथ्स का, ये हमें पता चला। देयरफॉर हम ये कहेंगे कि अगर हम आज हंड्रेड रुपीज़ बोरो करेंगे तो हमें फ्यूचर में चुकाना है हंड्रेड सेवन पॉइंट फाइव, ये हमारा फ्यूचर में पेएबल होगा अगर हम आज बोरो करते हैं तो। और अब हम फिर क्या करेंगे, आफ्टर डेट हम क्या करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे rupees hundred for three months at the rate, क्या है थ्री मंथ्स का rate two percent, and further invest three by nine F R A में फर्दर हम इन्वेस्ट करेंगे एट द रेट क्या बोला, ये फिफ्टीन परसेंट आया ना आपका यहाँ पर, ये देखो फिफ्टीन परसेंट आया आपका, three by nine F R A मतलब कितना, छः महीना, तीन महीना से लेकर नौ महीना तक छः महीना, तो छः महीने का इफेक्टिव क्या होगा, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट ही तो होगा इफेक्टिव फॉर सिक्स मंथ्स, क्योंकि फिफ्टीन परसेंट तो पर एनम है, तो छः महीने का सेवन पॉइंट फाइव परसेंट होगा इफेक्टिव आपका। तो मेरा कहना ये कि पहले हंड्रेड रुपीज़ को तीन महीने के लिए दो परसेंट में इन्वेस्टमेंट कर दो, फिर फर्दर हम कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे छः महीने का इन्वेस्ट करने का एट द रेट है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। मतलब यहाँ पर क्या होगा, हंड्रेड पहले बनेगा आपका हंड्रेड टू, फिर आपका बनेगा hundred two plus seven point five percent, यानी आ रहा है hundred nine point six five आ रहा है आपका। तो यहाँ पर आप देखो ना, यहाँ पर हमारा पेबल है इतना और हमें नौ महीने के बाद हमारा रिसीवेबल होगा इतना, रिसीवेबल इतना होगा, मतलब पेबल इतना आया और रिसीवेबल इतना आया आपका। तो यहाँ पर देखो फॉर श्योर शॉर्ट स्टार्टिंग में मैं क्या करूँगा, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट में नाइन मंथ्स के लिए सीधा क्या करूँगा, बोरो कर लूँगा, मुझे नाइन मंथ्स के बाद इतना चुकाना पड़ेगा। और साइमल्टेनियसली मैं क्या करूँगा, आज के दिन तीन महीने के लिए टू परसेंट में इन्वेस्टमेंट कर दूंगा और फर्दर छः महीने का कॉन्ट्रैक्ट कर लूँगा, जो आपका कोटेड रेट है ना, ये कोटेड रेट में मैं कॉन्ट्रैक्ट कर लूँगा। ये कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद मुझे सेवन पॉइंट फाइव परसेंट उतना पीरियड का छः महीने का मिलेगा, यानी मेरा इतना आ गया, तो मेरा गेन आ गया ना, ये ये मेरा क्या आ गया, आर्बिट्राज गेन आ गया मेरा।
इसे कहते हैं हम आर्बिट्राज गेन, क्योंकि श्योर शॉट आएगा आपका माइनस हंड्रेड सेवन पॉइंट फाइव, यानी टू पॉइंट वन फाइव का आपका आर्बिट्राज गेन आ गया। तो हमने निकाला पहले सिचुएशन में आपका पहला केस में क्या आर्बिट्राज गेन है, ये हमने निकाला। और दूसरा केस का अगर हम बात करें, दूसरे केस में आप देखो, दूसरे केस में आपका क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन कहाँ गया, ये रहा, फाइव ऑब्लिक सिक्स परसेंट है। तो यहाँ पर आप देखो हमने तो ऑलरेडी निकाल ही लिया, हमने तो theoretical three by nine F R A निकाला था ना, कितना ten point seven eight percent निकाला था पर एनम, और कोटेड आपका three by nine F R A है। अभी मैं शॉर्टकट में फटाफट से बता दूंगा, इससे आप ज़्यादा क्लियर कर लेना अपना। कितना आएगा, five by six, five oblique six ना, फाइव परसेंट ऑब्लिक सिक्स परसेंट। तो बताओ जो कोटेड है ये सस्ता है कि महंगा? सस्ता है ये, और सस्ता पे हम हमेशा क्या करते हैं, बोरो, और बोरो के लिए रेट क्या होगा, सिक्स परसेंट, यानी इसका कोई काम नहीं है, है ना। सिक्स परसेंट होगा आपका बोरो के लिए, हमें पता चलेगा बोरो सिक्स परसेंट है। तो मैंने बताया था ना दो रास्ता है, एक जीरो से थ्री और एक थ्री से नाइन, और दूसरा है जीरो से सीधा नाइन वाला रास्ता, है ना, नाइन वाला रास्ता। अब देखो three by nine F R A का हमने निकाला बोरो करना चाहिए क्योंकि सस्ता है यहाँ पर, तो हमें पता चला इस पर बोरो होगा, मतलब इस पर भी बोरो होगा, एक पे बोरो हुआ तो दूसरे पे बोरो होगा, मतलब इस पे क्या होगा, इन्वेस्ट होगा। तो हमें पता चल गया थ्री मंथ्स के लिए बोरो करेंगे, फिर नाइन मंथ्स के लिए बोरो करेंगे, और फिर बाद में, अ, डायरेक्टली नाइन, थ्री मंथ्स के लिए तो बोरो करेंगे, थ्री बाय नाइन के लिए भी बोरो करेंगे, और बाद में नीचे डायरेक्ट नाइन मंथ्स के लिए इन्वेस्ट करेंगे। तो चलिए हम करते हैं, बोरो करेंगे rupees hundred for three months at the rate two percent effective, and then further borrow, क्योंकि हम अगर बोरो करेंगे हंड्रेड तीन महीने के लिए तो फ्यूचर में हमें हंड्रेड टू चुकाना पड़ेगा, तो वो हंड्रेड टू फर्दर बोरो कर लेंगे फॉर सिक्स मंथ्स, तभी तो नाइन मंथ होगा, थ्री और सिक्स मिला के, है ना। एट द रेट क्या होगा, अब देखो बोरोइंग का रेट क्या होगा, सिक्स परसेंट, तो हमें तो छः महीने का चाहिए, थ्री से लेकर नाइन मंथ्स तक छः महीना होता है ना, तो छः महीने का इफेक्टिव क्या होगा, ये थ्री परसेंट इफेक्टिव होगा, क्योंकि ये तो पूरे साल का है, तो थ्री परसेंट हो गया ना, at the rate three percent effective, ये हमें पता चला। तो मतलब आपका बोरोइंग का क्या आएगा अमाउंट, बोरो में तो आउटफ्लो होता है, तो बोरो में आप हंड्रेड बोरो करोगे टू परसेंट टू मंथ्स के लिए, प्लस थ्री परसेंट, ये थ्री मंथ्स है, प्लस थ्री परसेंट सिक्स मंथ्स के लिए, तो आपका बनेगा हंड्रेड, बनेगा हंड्रेड टू प्लस इस पर थ्री परसेंट और जुड़ जाएगा, हंड्रेड फाइव पॉइंट जीरो सिक्स आ जाएगा, यानी अल्टीमेटली आपका पेबल रहेगा फ्यूचर में हंड्रेड फाइव पॉइंट जीरो सिक्स। और हम इन्वेस्ट क्या करेंगे फिर, जो हमने हंड्रेड बोरो किया ना, इसे हम सीधा इन्वेस्ट कर देंगे नाइन मंथ्स के लिए, और नाइन मंथ्स का इन्वेस्टमेंट रेट क्या है, थ्री मंथ्स का तो हमने ले लिया, नाइन मंथ्स का इन्वेस्टमेंट रेट है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट।
सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, यानी आएगा कितना, हंड्रेड सेवन पॉइंट फाइव। मतलब सिंपल सा बात, ये आपका थ्री मंथ्स लाइबोर का हमने इफेक्टिव लिया था और ये आपका three by nine F R है जो हमारा कोटेड था हमने यूज़ किया, और ये हमने लिया नाइन मंथ्स लाइबोर डायरेक्टली, है ना। तो थ्री और सिक्स इधर नाइन हो गया, ये ये आपका नाइन मंथ्स के बाद है और ये भी आपका नाइन मंथ्स के बाद है। तो देखो ना, बोरो में आपका ये आउटफ्लो होता है और इन्वेस्टमेंट में आपका इनफ्लो होता है, तो आपका गेन ही आएगा इससे भी। गेन कितना आएगा, hundred six point zero six, hundred seven point zero six, यानी टू पॉइंट फोर फोर का गेन आएगा आपका। हमने गेन निकाल लिया। तो देखो ना, यहाँ पर हमने दोनों सिचुएशन में आर्बिट्राज किया। तो आर्बिट्राज का मतलब यही है, हमें दो रास्ता चुनना है, एक थ्री मंथ्स, एक three by nine F R A, या फिर डायरेक्टली नाइन मंथ्स। तो आपको पता चल जाएगा three by nine F R A में बोरो होगा कि इन्वेस्ट होगा। अगर three by nine F R A में बोरो होगा तो थ्री मंथ्स में भी एफ आर ए होगा, अगर three by nine F R A में इन्वेस्ट होगा तो थ्री मंथ्स में भी इन्वेस्टमेंट होगा। और हमें पता चल गया three by nine F R A और थ्री मंथ्स में क्या होने वाला है, तो दूसरे बारे में उसका उल्टा होगा आपका। इस तरीके से हम करेंगे और बोरो और इन्वेस्टमेंट करेंगे, हमारा अल्टीमेटली आर्बिट्राज गेन आ जाएगा। अब मैं तीसरा केस लेता हूँ, केस थ्री। केस थ्री में आपका देखो यहाँ पर थ्योरिटिकल एफ आर ए है three by nine, ten point seven eight percentage और quoted three by nine F R A है। ये देख लेते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए, इसलिए मैंने ये एग्जांपल में लिया है। यहाँ पर ना ही आर्बिट्राज गेन होगा, कुछ नहीं होगा यहाँ पर, टेन परसेंट ऑब्लिक इलेवन परसेंट। अब आप देखो, अब आप बोलो कि क्या होगा, आर्बिट्राज गेन होगा कि लॉस होगा। देखो अगर मैं ten point seven eight percent के हिसाब से इसको कंपेयर करूँ तो मैं देखूंगा कि अगर मुझे बोरो करना है तो बोरो करना है तो मैं चाहूँगा ना बोरो का रेट मेरा, ये देखो इधर वाला बोरो का रेट होता है और इधर वाला इन्वेस्टमेंट का रेट होता है। अब देखो मार्केट का रेट है ten point seven eight percent, तो मैं चाहूँगा टेन पॉइंट सेवन एट से कम मिले तो ही मैं बोरो करूँ, टेन पॉइंट सेवन एट से कम होगा तो ही मैं बोरो करूँगा, पर बोरो का तो आपका इलेवन पड़ रहा है और मार्केट का रेट अगर टेन पॉइंट सेवन एट है तो मैं बोलूँगा कि अगर टेन पॉइंट सेवन एट से ज़्यादा मिले तो ही मैं इन्वेस्टमेंट करूँ, तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट का तो आपको टेन ही मिलेगा, तो दोनों तरह भी आपका घाटा है। मैंने इस तरीके से स्प्रेड लिया कि यहाँ पर आर्बिट्राज गेन पॉसिबल ही नहीं है यहाँ पर, ये आपको समझना है। मतलब अगर मैं पिछले वाला बात करूँ तो पिछले वाले में तो हमने देखा था कि टेन पॉइंट सेवन एट है आपका परसेंटेज होना चाहिए, पर आपको फिफ्टीन ऑब्लिक सिक्सटीन मिला तो हमें पता चला ऊंचा रेट है। ऊंचा रेट में हम क्या करते हैं, इन्वेस्टमेंट। और दूसरे वाले में अगर हम देखें तो यहाँ पर नीचा रेट है, सस्ता वाला रेट है, तो सस्ता में बोरो है, पर यहाँ पर नहीं ऊंचा है नहीं सस्ता है, क्योंकि एक साइड कम है एक साइड ज़्यादा है और हम बिडास में फंस जाएंगे। हमें बोरो करना है तो इलेवन में करना पड़ेगा, और इलेवन में हम क्यों बोरो करें जबकि मार्केट का रेट ही ten point seven eight percent है, और टेन में हम क्यों इन्वेस्टमेंट करें जबकि मार्केट का रेट ही ten point seven eight percent. तो दोनों तरह भी घाटा है, क्योंकि हम तो बोरो सस्ता में करना चाहते हैं पर ये इलेवन तो ज़्यादा लग रहा है मार्केट से, इन्वेस्टमेंट हम महंगा में करना चाहते हैं पर इन्वेस्टमेंट तो टेन पॉइंट सेवन एट के हिसाब से कम है, तो दोनों तरह भी पॉसिबल नहीं है आपका। Therefore in this case.
There is no arbitrage gain possible, ये हमारे यहाँ पर पॉसिबल नहीं, आपको ये समझना है। तो ये मैंने आपको समझाया, आप इसी को अच्छे से ध्यान देना, ये आप ध्यान दोगे तो आपका कंसेप्चुअल एकदम क्लैरिटी आ जाएगा। मैं रिवाइज करा देता हूँ फटाफट से। इस दोनों से हमने निकाला three by nine F R हमने परफेक्टली निकाली, हमें पता चला ये आ रहा है ten point seven eight percentage, हमें पता चल चुका है। फटाफट से रिवाइज बहुत काम का चीज़ होता है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। अब देखो ten point seven eight percent होना चाहिए, यहाँ पर देखो हमें ऊंचा रेट मिल रहा है, तो ऊंचा रेट में आप कभी भी बोरो नहीं करना चाहोगे, आपको पता चला इसमें आप इन्वेस्ट करोगे, है ना। इन्वेस्ट किसमें करोगे, three by nine F R A में इन्वेस्ट करोगे। मतलब हमें क्या पता चला, three and three by nine F R A में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, है ना। मतलब सीधा सीधी नाइन मंथ्स में आप क्या करोगे, बोरो करोगे, ये हमें पता चला यहाँ पर। एग्रीड। तो हंड्रेड रुपीज़ को नाइन मंथ्स का बोरो करोगे, आपका नाइन मंथ्स का क्या होगा, नाइन मंथ्स का जो रेट है आपका ये रहा ten point five, hundred seven point five बनेगा, और उधर हंड्रेड रुपीज़ को इन्वेस्टमेंट करोगे तो थ्री मंथ्स का पहले आपको टू परसेंट लगाना है ये वाला, और बाद में थ्री बाई नाइन का आपको लगाना कौन सा, इन्वेस्टमेंट का रेट फिफ्टीन का छः महीने का सेवन पॉइंट फाइव परसेंट आपका आ जाएगा, इन्वेस्टमेंट से गेन आ जाएगा। दूसरे वाले का अगर हम बात करें फाइव ऑब्लिक सिक्स परसेंट, सस्ता है, सस्ता में क्या करना चाहिए, बोरो, मतलब three by nine F R A में बोरो करना चाहिए, ये हमें पता चला। तो मतलब हम कहेंगे कि बोरो हमारा होगा three oblique three by nine F R A में बोरो होगा हमारा, है ना, और इन्वेस्टमेंट हमारा होगा सीधा किस में, नाइन मंथ्स वाले पे इन्वेस्टमेंट होगा, हमें ये पता चला। और यहाँ पर नो आर्बिट्राज गेन पॉसिबल, बस सिंपल, हम ये देखते हैं हमें पता चल जाएगा। क्लियर। तो ये डन, ये क्वेश्चन हमारा हो चुका है। अब हम कुछ कुछ इलस्ट्रेशन करेंगे, सॉरी ये जो आपके प्रैक्टिस मैनुअल में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे हम कवर करेंगे, कुछ कुछ मैं सारे नहीं कराऊंगा, कुछ कुछ मैं आपको कराऊंगा। मैं आपको बता दूं, एक काम करूंगा मैं आप लोग की, आप लोग के लिए थोड़ा सा फेवर करता हूँ एग्जाम पर्सपेक्टिव में। ये इंटरेस्ट रेट फ्यूचर का क्वेश्चन है, ये थोड़ा सा टफ भी है और ये वीडियो एक घंटा लग जाता है समझाने में अच्छे से, ठीक है। रिविजनरी वीडियो में ये पॉसिबल नहीं है, तो कमेंट करना, मुझे बताना अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो। मेरा जो Android Application है उसका नाम है Jagati Digital Education, अभी समझा देता हूँ मैं आपको। Jagati Digital Education, आप प्ले स्टोर में, आपके पास आईफोन है नहीं चलेगा, आईफोन में पॉसिबल नहीं है, मैं आपको बता दूं, एप्पल में नहीं चलेगा। आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है, एंड्रॉयड फ़ोन में ही ये चलेगा। Jagati Digital Education आप प्ले स्टोर में मारोगे, मैं ऐसे भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ हमेशा, आप वहाँ से भी जा सकते हो, पर ध्यान रहे एप्पल वाले में नहीं चलेगा। Jagati Digital Education में आप जाओगे, वहाँ पर आप जो derivatives का चैप्टर है वहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसे अनलॉक कर दूंगा। अनलॉक का मतलब आप, आपको पेमेंट वगैरह कुछ नहीं करना है, आप सीधा अनलॉक में वहाँ पर आप जो वीडियो प्ले करोगे ये वाला इंटरेस्टेड फ्यूचर का, आपको नाम दिखेगा ऊपर, आप उसे प्ले करोगे, ये प्ले हो जाएगा। तो मैं वेट करूँगा आप लोग के कमेंट्स का, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो, मुझे लगा बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड है तो मैं, मुझे लगेगा मैं एक दो दिन में आपका ये मतलब ऑन कर दूंगा, मैं ऑन करके रख दूंगा, आप आराम से देख लेना एंड आपको पूरा समझ में आ जाएगा। पर फिलहाल मैं ये क्वेश्चन अभी नहीं लेने वाला इंटरेस्टेड फ्यूचर का, क्योंकि बहुत लंबा चला जाएगा हमारा वीडियो, हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। तो इसके लिए बस मैंने इतना फेवर कर दिया जो मुझे सही लगा। अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन।
चलो हम क्वेश्चन नंबर करेंगे फाइव। तो जो मैंने अभी आपको समझाया कंसेप्ट, उसके हिसाब से क्वेश्चन है हमारा, सिंपल क्वेश्चन है, फटाफट से हो जाएगा हमारा। स्टार्ट करते हैं। ये स्पॉट दिया हुआ है यूएसडी पर जापानीज येन, एक्चुअली उल्टा दिया हुआ है, ये होना चाहिए येन पर डॉलर होना चाहिए। कितना हंड्रेड सिक्सटीन। हालांकि इसका कोई काम नहीं आएगा। देखो डिपॉजिट रेट्स दिया हुआ है, थ्री मंथ्स का दिया हुआ है, सिक्स मंथ्स का दिया हुआ है, अलग अलग। ध्यान रहिए ये हमेशा पर एनम ही होता है। आप बोलोगे लिखा हुआ नहीं तो भी पर एनम ही होगा हमेशा ही, ये हमेशा पर एनम होता है। Forward rate agreement for yen is nil का मतलब, इसका मतलब क्या पता है, there is no F R A available. इसका मतलब है there is no F R A available for yen, यानी येन का एफ आर ए अवेलेबल ही नहीं, तुम इसका एफ आर ए कर ही नहीं सकते, आपको समझ अवेलेबल नहीं है, नहीं करना है। हमें पूछा what should be the three months F R A rate at three months forward, यानी इसका मतलब ही क्या हो गया, ये बोल रहा है three by six F R A बताओ, क्योंकि तीन महीने के बाद तीन महीने का एफ आर ए पूछ रहा है, तो थ्री बाई सिक्स तीन महीने से लेकर छः महीने तक का एफ आर ए हमसे पूछ रहा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व, चलो इसको सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। यहाँ पर आप देखो थ्री मंथ्स का रेट दिया हुआ फोर पॉइंट फाइव परसेंट, ये तो पर एनम ही होता है हमें पता है, यानी क्या होगा four point five into three by twelve, ये आएगा one point one two five percentage, यानी होगा hundred one point one two five. मैं पहले ऐसे लिख दे रहा हूँ, है ना, ताकि फटाफट हो जाएगा। सिक्स मंथ्स वाले का क्या रेट दिया हुआ है, फाइव परसेंट, यानी होगा five into six by twelve, छः महीने का ना, यानी टू पॉइंट फाइव परसेंट, ये होगा हंड्रेड टू पॉइंट फाइव होगा। तो हमने डायरेक्टली निकालेंगे इसे हम three by six F R A क्या होगा आपका, ये आपको देखो hundred one point one two five, ये हंड्रेड नहीं लगाओगे ना बर्बाद हो जाओगे आप, ये लगाना बहुत ज़रूरी है। Principal base minus hundred two point five, one point three seven five by hundred one point one two five two hundred, यार one point three five nine seven ना, नाइन सेवन परसेंटेज आ रहा है आपका, कितना आ रहा है ये, कितना आएगा इफेक्टिव थ्री मंथ्स का है ये, पर मैंने आपको बताया था ना एग्जाम में हमेशा ट्वेल्व मंथ्स का करके बताओगे आप डिस्प्ले के लिए। ये तो तीन महीने का है ना आपका, तीन से लेके छः महीने तक कितना होता है, थ्री मंथ्स ही तो होते हैं, यानी हमें क्या करना पड़ेगा, डिवाइड बाय थ्री मंथ्स करना पड़ेगा, इंटू ट्वेल्व मंथ्स करना पड़ेगा। यार फाइव पॉइंट फोर थ्री एट यानी five point four four percentage per annum हो गया। Three by six F R A हमने निकाल दी यहाँ पर आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं आया। आप वो भी कर सकते थे, वैसे वाला करते हो ना, करो, कोई प्रॉब्लम नहीं, पर मैं नहीं कर रहा हूँ अभी, ठीक है, समझा तो दिया मैंने अच्छे से पूरा। इसके बाद है नेक्स्ट पार्ट टू में क्या पूछा है देखो, the six and twelve months LIBOR are, ये डिफरेंट क्वेश्चन है, जहाँ पर देखो सिक्स मंथ्स लाइबोर भी दिया हुआ है, ट्वेल्व मंथ्स का लाइबोर भी दिया हुआ है, बैंक ने क्या कोटेशन दिया है ये भी हमें बता दिया, पूछा आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी क्या, सिंपल क्वेश्चन है, आराम से हो जाएगा। Part number two totally different question है, जहाँ पर सिक्स मंथ्स लाइबोर दिया हुआ है, ट्वेल्व मंथ्स लाइबोर दिया हुआ है आपको।
Five percent, six point five percent. Five percent हमेशा ध्यान रहे पर एनम होता है, यानी five into six by twelve ये होगा टू पॉइंट फाइव परसेंट, यानी हंड्रेड टू पॉइंट फाइव। पहले लिख देता हूँ मैं हमेशा से ताकि कोई गड़बड़ हुई ना। ये हो गया six point five percent per annum. अब ये ट्वेल्व मंथ्स का ही है तो इंटू ट्वेल्व बाई ट्वेल्व ही होगा, यानी ये आएगा कितना सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट, यानी ये होगा हंड्रेड सिक्स पॉइंट फाइव। तो therefore six by twelve F R A क्या होगा आपका थ्योरेटिकली जो हम लोग निकाल रहे हैं बेसिस के हिसाब से ना, कितना जा रहा है हंड्रेड फोर बढ़ाना है आपको हंड्रेड टू पॉइंट फाइव से, क्योंकि हंड्रेड टू पॉइंट फाइव से हंड्रेड सिक्स पॉइंट फाइव तक जाना है, फोर बढ़ाना पड़ेगा कहाँ से हंड्रेड टू पॉइंट फाइव से, उतना ही कमाने का मौका देना है। Four hundred divided hundred two point five यानी आ रहा three point nine zero two four percentage. तो ये तो छः महीने का हुआ आपका, तो बारह महीने का क्या हुआ into two seven point eight zero percentage per annum, सीधा डायरेक्टली कर दिया मैंने पर एनम, हाँ चलेगा कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ ये निकाल लिया हमने। अब यहाँ पर अब देखो इन्होंने क्या पूछा, कोटेशन दिया हुआ है six by twelve F R A का कोटेशन दिया हुआ है six point five, six point seven five percent. अब हम लोग यहाँ पर लिखेंगे but quoted six by twelve F R A कितने हैं six point five, six point seven five percent. देखो होना चाहिए सेवन पॉइंट एट, पर कोटेशन दिया हुआ उससे कम, यानी सस्ता दिया हुआ है ना, क्या ये सस्ता, और सस्ता में हम क्या करेंगे बोरो। तो मैंने आपको बताया तो दो रास्ता है, एक जीरो से सिक्स मंथ और एक सिक्स मंथ से लेके ट्वेल्व मंथ, यानी ये सिक्स बाई ट्वेल्व हो गया और ये सिक्स मंथ हो गया ना, और दूसरा रास्ता सीधा बारह महीने का। तो हमें पता चल गया कि जो six by twelve F R है ये सस्ता है तो बोरो करना चाहिए, मतलब हमें पता चला यहाँ बोरो करना है, मतलब यहाँ पर भी बोरो करना है आपको, है ना, दोनों में बोरो हो जाएगा और यहाँ पर क्या होगा आपका इन्वेस्ट हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, नॉमिनल अमाउंट ले लेंगे, हंड्रेड डॉलर लेके सोल्यूशन कर देते हैं। हालांकि आईसीए ने वन डॉलर लेके किया, जहाँ तक मुझे आते है मैं हंड्रेड डॉलर लेके कर देता हूँ। अब वन डॉलर भी करो कोई प्रॉब्लम नहीं चलेगा, क्योंकि बताया नहीं ना कितना। तो हम लिखेंगे बोरो करेंगे hundred dollar at the rate six months का रेट क्या है, हमें दिया हुआ ना सिक्स मंथ्स का रेट है आपका टू पॉइंट फाइव परसेंट, हमने निकाला हुआ यहाँ पर, इसका रेट है टू पॉइंट फाइव परसेंट और सिक्स बाई ट्वेल्व का वो थ्योरेटिकल मत देखना, ये वाला मत देख लेना, कोटेड देखना पड़ रहा है, थ्योरेटिकल से ट्रेडिंग नहीं होता, जो कोटेशन दिया हुआ रहता है उससे ट्रेडिंग होता है। तो बोरो ये तो इन्वेस्टमेंट का रेट होता है सस्ता वाला, महंगा वाला बोरो का रेट होता है। तो बोरो का रेट कौन सा होगा, six point seven five percent होगा, और इफेक्टिव कितना हो जाएगा सिक्स पॉइंट सेवन फाइव, तो बारह महीने का है ना, हमें छः महीने का चाहिए, सिक्स बाई ट्वेल्व यानी छः महीने का, यानी six point seven five into six by twelve ये आएगा three point three seven five percentage आ जाएगा आपका। मतलब मुझे पता चला ये आएगा three point three seven five percentage और ये हो जाएगा टू पॉइंट फाइव परसेंटेज, है ना। और डायरेक्ट ट्वेल्व मंथ्स का दिया हुआ हमारा सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट।
तो हम बोलेंगे हंड्रेड डॉलर हम बोरो करेंगे at the rate two point five percent, कितना महीने के लिए, सिक्स महीने के लिए, एंड फर्दर बोरो करेंगे at the rate three point three seven five percentage, है ना। तो हमारा आउटफ्लो कितना होगा बोरो करने पर, हमारा आउटफ्लो होगा hundred plus two point five percentage plus three point three seven five percentage, ये आएगा hundred five point nine five nine, है ना। ये आया हमारा, हम इसे hundred five point nine six लिख सकते हैं, ये हमने लिख दिया। और अगर हम बात करेंगे अभी इन्वेस्ट का, इन्वेस्ट करेंगे hundred dollar at the rate six point five percent, तो आपका इनफ्लो आएगा इसमें hundred plus six point five percent ना, यानी आएगा हंड्रेड सिक्स पॉइंट फाइव आ जाएगा आपका ये। तो देखो ये आपका आउटफ्लो है, ये आपका इनफ्लो है, तो टोटल बारह महीने का, यहाँ पर हमने सीधा बारह महीने का कर दिया है ना। तो आपका अभी क्या हो रहा है, गेन आएगा कि लॉस आएगा? ऑब्वियसली गेन आएगा। कितना आ रहा है, hundred five point nine six minus hundred six point five, यानी पॉइंट फाइव फोर आ रहा है। ये आपका गेन हो गया, पॉइंट फाइव फोर का गेन है, हमारा आंसर आ गया। ये पॉइंट फाइव फोर का गेन कब आएगा पता है, पर हंड्रेड डॉलर पे। अगर आप आईसी के हिसाब से बोलोगे कि वन डॉलर पे कितना आना चाहिए, तो मैं बोल दूंगा डिवाइड बाय हंड्रेड करूंगा, यानी आपका आएगा पॉइंट डबल जीरो, ये अलग से लिख देता हूँ, if base is taken as one dollar instead of hundred dollar, क्योंकि मुझे जहाँ तक याद है, मैंने अभी रिसेंटली नहीं देखा सॉल्यूशन ऐसे का, मुझे जहाँ तक याद है उन्होंने वन डॉलर में किया हुआ है, तो वन डॉलर में अगर करेंगे तो आपका आएगा point five four by hundred, यानी point double zero five four dollar का गेन होगा आपका। सिंपल है ना क्वेश्चन, आराम से आपको ये वाला चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। ये जो मैंने समझाया ना, ये क्राइटेरिया बस ध्यान में रखना। एंड सस्ता में बोरो, महंगा पे इन्वेस्ट, और ध्यान रखना लेफ्ट वाले में इन्वेस्ट होता है हमेशा, इस पे इन्वेस्ट होता है, इस पे बोरो होता है, ये महंगा सस्ता का स्प्रेड जो होता है। तो ये कर लिया, कर लिया हमने क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हमारा डन, क्वेश्चन नंबर फाइव हमने कर लिया। चलो मैं एक और क्वेश्चन करा दूंगा, एक दो क्वेश्चन और ये वाले भी करेंगे, ये कर लेते। क्वेश्चन नंबर फोर स्टार्ट करते हैं। M S Parker and company is contemplating to borrow an amount of rupees sixty crore.
इधर 60 करोड़ ये बोरो करना चाहता है for a period of 3 months in the coming 6 months time from now. मतलब ध्यान से समझना, उसे आज नहीं चाहिए पैसा, उसे 6 महीने के बाद पैसा चाहिए, फंड्स का रिक्वायरमेंट होगा, यानी 6 महीने के बाद उसे 3 मंथ्स के लिए बोरोइंग करना है। वापस से रिपीट कर दूं, देखो इसने बोरो करना चाहा 60 crore rupees for a period of 3 months, मतलब 3 मंथ्स के लिए बोरो करेगा, पर आज ही नहीं, coming 6 months time from now, मतलब 6 महीने के बाद 3 महीने के लिए बोरो करेगा, यानी हम कह सकते हैं 6 महीना से लेकर 9 महीना तक बोरोइंग होगा ना। हम ये समझ रहे हैं six by nine F R A का रिक्वायरमेंट है, ये हमने समझा क्योंकि 6 मंथ से लेकर 9 मंथ्स तक का। एग्रीड। आगे बढ़ते हैं। The current rate of interest is 9% per annum. हमें क्या मतलब इससे, आज तो हमें पैसा चाहिए नहीं, तो हमें इससे कोई लेना देना नहीं है, but it may go up in 6 months time. तो वही तो बात है, इसे डर लग रहा है कि कहीं फ्यूचर में रेट बढ़ ना जाए, इसलिए आज ये क्या करना है, हेजिंग करने के लिए आज ये कॉन्ट्रैक्ट करना चाहता है। The company wants to hedge itself against the likely increase in interest rate. The company's bankers quoted an FRA, ये FRA वही six by nine FRA जो मैंने बोला था ना, six by nine FRA quoted कितना किया हुआ है, 9.3%। What will be the effect of FRA and actual rate of interest cost to the company if the actual rate of interest after 6 months happens to be 9.6% per annum and 8.8% per annum? अब मेरा बात ध्यान से सुनो, पहले मैं प्रैक्टिकली आपको समझा देता हूँ यहाँ पर। अब देखो, हम 60 करोड़ रुपए हम बोरो करना चाहते हैं, हमें लग रहा है कि फ्यूचर में जब हम बोरो करेंगे, 6 महीने के बाद हम बोरो करना चाहते हैं, जब हम फ्यूचर में बोरो करेंगे तब रेट बढ़ सकता है, तो हमने क्या किया, कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि हम 9.3% में बोरो करेंगे, ये हमारा कॉन्ट्रैक्ट हो चुका। अब देखो फ्यूचर में कोई भी रेट हो, क्या फर्क पड़ता है, हमारा तो अल्टीमेटली ये लगना है, फ्यूचर में कुछ भी हो जाए। अगर आप बोलोगे कि नहीं फिर भी हमें बता दो, देखो रियल मार्केट में, रियल मार्केट में तो जो आपका रेट लगेगा वो आपको लेना है। मतलब सिंपल सा बात है, आज हम क्या करें, एफ आर ए में एक कॉन्ट्रैक्ट कर ले रहे हैं कि 9.3% में हम बोरो करेंगे, कब, आज नहीं, 6 महीने के बाद बोरो करेंगे, ये कॉन्ट्रैक्ट हम ले लेंगे। और ये समझ लो कि एफ आर ए में हमेशा सेटलमेंट होगा, बोरोइंग का जो भी आपका जो मार्केट का रेट होगा उस मार्केट के रेट के हिसाब से सेटलमेंट होगा। जैसे हमने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में देखा था सेटलमेंट हो रहा था, कैप ऑप्शन फ्लोर ऑप्शन में देखा था सेटलमेंट हो रहा था, वैसे यहाँ पर सेटलमेंट होगा। और जब आपको रियल में चाहिएगा तो रियल में आप मार्केट से बोरो कर लेना, क्या दिक्कत है। तो यहाँ पर अगर मैं बताऊँ 6 महीने के बाद अगर मान लो 9.6% हो जाता है तो रियल में आप 9.6% में मार्केट से बोरो कर लेना, क्या दिक्कत है। तो रियल में आप मार्केट से जब बोरो करोगे तो 9.6% पर एनम आपका कहाँ लगेगा, रियल मार्केट में लगेगा, जहां से आप बोरो करोगे। और आपने 9.3% में बोरो करने का कॉन्ट्रैक्ट करके रखा हुआ है और मार्केट का रेट हो गया कितना, 9.6%। तो आप पास वाले बंदे को बोलोगे ना जिससे आपने एफ आर ए में कॉन्ट्रैक्ट किया है, आप उसे बोलोगे देख मैंने तो 9.3% में बोरो करने का कॉन्ट्रैक्ट किया और मार्केट में ये 9.6% हो चुका है, तो मैं उससे कहूँगा तू मुझे देगा 9.3% में, बोरोइंग करने का मौका देगा और मैं वापस से इसको किसी और को दे सकता हूँ, कितना मैं 9.6% में दे सकता हूँ। तो यहाँ पर तू मुझे बोरोइंग देगा, इससे अच्छा तू सेटल ही करा दे। तो यहाँ पर सेटल कैसे होगा, जैसे बाई को सेल से सेटल करते थे, सेल को बाई से सेटल करते थे, वैसे यहाँ पर बोरो को इन्वेस्ट से सेटल करेंगे। तो देखो बोरो का रेट तो हमारा 9.3% डिसाइड हो चुका है। अब इन्वेस्ट का रेट हमारा क्या होगा, 9.6% डिसाइडेड हो जाएगा, है ना। तो यानी बोरोइंग का रेट है 9.3%, इन्वेस्टमेंट का रेट है 9.6%, तो अल्टीमेटली 0.3% का क्या हुआ, फायदा हो गया ना आपका। तो 0.3% का फायदा हो गया। अब देखो रियल मार्केट में इतना का आउटफ्लो होगा, है ना, और आपका 0.3% पर एनम आपका, मैं पर एनम में बता रहा हूँ, पर एनम का आपका इनफ्लो होगा, यानी अल्टीमेटली तो मेरा 9.3% ही लगा, क्योंकि मार्केट में 9.6% दूंगा और इधर मेरा क्या होगा, जो मैंने एफ आर ए में कॉन्ट्रैक्ट किया, एफ आर ए का सेटलमेंट में मुझे 0.3% मिल जाएगा पर एनम का, है ना। ये मेरा अल्टीमेटली लगा कितना पर एनम, 3 मंथ्स का हालांकि हमें निकालना पड़ेगा, पर पर एनम हमारा 9.3%, अ, ही लगने वाला है। अब दूसरा सिचुएशन देख लो, अगर 8.8% होता है तो ये सब एग्जाम में लिखने का नहीं, ये मैं आपको बस समझा रहा हूँ। 8.8% अगर आपका हो जाता है, आपने क्या किया 9.3% में कॉन्ट्रैक्ट किया, अगर 8.8% हो जाएगा तो मार्केट से 8.8% में बोरो कर लेना, ये हमने बोरो कर लिया। अब देखो हमने 9.3% में बोरो करने का कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है, अब हमें सौदा को काटने के लिए 8.8% में इन्वेस्ट करना पड़ेगा, तो यहाँ पर हमारा क्या होगा, लॉस होगा, 0.5% का लॉस होगा, तो ये 0.5% हमारा क्या होगा, आउटफ्लो होगा, है ना, सेटलमेंट में, क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन नहीं है कि इससे फ़ायदा ही फ़ायदा होगा, यहाँ पर लॉस भी हो सकता है फ़ायदा भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर कोई प्रीमियम वगैरह पे नहीं कर रहे हो आप। तो अल्टीमेटली आप देख सकते हो 9.3% हमारा इधर भी लगेगा। तो दोनों सिचुएशन में मेरा कहना ये कि अगर आपका 9.3% में स्ट्राइक रेट में बोरिंग हुआ हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है, तो आपका लगना तो यही है, ना ज़्यादा ना कम लगेगा। पर यहाँ पर जो सोल्यूशन है, सोल्यूशन आपसे ये नहीं पूछा और सोल्यूशन ने भी नहीं पूछा, और आईसीए ने भी जो सोल्यूशन किया, आईसीए ने सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर एफआरए का सेटलमेंट किया। यहाँ पर भी देखो ना क्वेश्चन ने क्या पूछा, what will be the effect of FRA and actual rate of interest cost to the company. Actual rate of interest cost to the company तो मैंने बता ही दिया कि 9.3% पर एनम ही आपका होगा एक्चुअल कॉस्ट आपका। और हम यहाँ पर बता देंगे कि इफेक्ट ऑफ एफआरए क्या होगा, यानी एफआरए का सेटलमेंट किस तरीके से होगा, हम ये बता देंगे। एक काम करते हैं, एक बार फटाफट से एक सेकंड लगेगा, मैं एक बार है ना इनका जो, अ, मैंने पीडीएफ निकाला वो एक बार देख लेता हूँ मैं, अ, आइडिया हो जाएगा। तो कुछ क्वेश्चन में मुझे लगता है कुछ चेंजेस किए कि इन्होंने इन दिनों में, वो मैं चेक कर लेता हूँ फटाफट से, फिर आप लोग को सोल्यूशन करा दूंगा। मुझे देखना क्वेश्चन का कोई लाइन में तो चेंजेस नहीं किया इन्होंने पीएम के अंदर, पर क्या है मुझे याद नहीं आ रहा है, ये रहा, मिल गया। अच्छा मुझे जो लगा वही हुआ। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर इन्होंने वही बोला 60 करोड़ है for a period of 3 months in the coming 6 months time from, uh, from now, और the current rate of interest इतना, but it may go up in 6 months time. Companies का बैंकर क्या कर रहा है, कोट कर रहा है F R A. What will be the final settlement amount if the actual rate of interest after 6 months happens to be ये। तो मैं बता दूं क्यों ऐसा किया गया, ये मुझे पता चला था कि कुछ ऐसा हुआ है, मैं बता दूं। पहले आपका क्वेश्चन ऐसा ही था, पर जो आईसीए का सॉल्यूशन था ना, आईसीए के सॉल्यूशन में जो मैंने आपको बताया था ना कि 9.3% आपका अल्टीमेटली लग रहा है, वो वाला सॉल्यूशन के हिसाब से इन्होंने, अ, सॉल्यूशन क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली उन्होंने सॉल्यूशन नहीं किया। मतलब जो यहाँ पर actual rate of interest cost है, एफआरए का इफेक्ट है, इसके हिसाब से इन्होंने सॉल्यूशन नहीं किया। तो इन्होंने क्या किया, अपना सॉल्यूशन को मैच कराने के लिए इन्होंने क्वेश्चन का लाइन ही बदल डाला। इन्होंने क्वेश्चन के लाइन में लिखा क्या, what will be the final settlement amount. तो हम क्या करते हैं, हम भी यहाँ पर ये काट के लिख देते हैं। यहाँ पर हमसे ये पूछा नहीं जा रहा, मतलब ठीक है, जो अभी नया रिसेंटली इन्होंने चेंज किया, ये पूछ रहे हैं what will be the final settlement. अब ये काम करना, मैं यहाँ पर शॉर्टकट में लिख दे रहा हूँ एफआरए का क्या फाइनल सेटलमेंट होगा, आप, अ, पीएम को रेफर कर लेना, चलेगा। ये सीट तो मैं दे दूंगा, पीएम को रेफर कर लेना। तो मतलब अल्टीमेटली मुझे ये समझाना आपको कि क्वेश्चन नंबर 4 अभी तक हमने चालू ही नहीं किया। हम यहाँ पर सिर्फ एफआरए का सेटलमेंट करेंगे और हम कुछ नहीं करेंगे क्योंकि क्वेश्चन फाइनल सेटलमेंट ही पूछ रहा है। तो हम स्टार्ट करेंगे अभी क्वेश्चन नंबर 4। सिंपल है क्वेश्चन, आराम से हो जाएगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 4 है, केस 1, जब आपका रेट हो जाएगा 9.6% जो होगा। तो यहाँ पर आप देखो मैं क्या करूँगा, ऐसा लाइन बनाऊँगा, ये आपका जीरो थे, यहाँ पर है, यहाँ पर मैं रखता हूँ 6 मंथ्स है ना, और यहाँ पर मैं रखता हूँ 9 मंथ्स। ठीक है, अब देखो मैं यहाँ पर ही बैठा हूँ, मैंने यहाँ पर क्या किया, एफआरए में कॉन्ट्रैक्ट किया। क्या एफआरए में कॉन्ट्रैक्ट किया, कंपनी ने, अ, कोट किया एफआरए, कौन सा six by nine F R A ये मैं सब मिटा दे रहा हूँ ये यहाँ का, और बस आपको ध्यान रखना कि फाइनल सेटलमेंट अमाउंट जो हमारा यहाँ पर क्वेश्चन बदल दिया गया है, हम उसके हिसाब से करें। Six by nine F R A में दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, इसमें बोरो करने का कॉन्ट्रैक्ट करेंगे ना। तो यहाँ पर ही हम जीरो मंथ में यहाँ पर बैठे बैठे हम क्या करेंगे पता है, बोरो करेंगे। कब, आज नहीं, 6 महीने के बाद करेंगे। बोरो कितना करेंगे, 60 करोड़ एट the rate 9.3% हमने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि हम बोरो करेंगे। कब, 6 महीने के बाद हम बोरो करेंगे। यहाँ पर ही हमने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। अब देखो अगर हम 60 करोड़ रुपीस 6 महीने के बाद बोरो करेंगे 9.3% पर एनम में फॉर 3 मंथ्स के लिए, तो बोरो करेंगे, इतना करेंगे, तो इसका इंटरेस्ट हमारा 3 महीने के लिए अगर हम बोरो करेंगे तो जब हम बोरो करते हैं तभी हमारा इंटरेस्ट लगता है कि बाद में लगता है। ऑब्वियस सा बात है, अगर मैं 6 मंथ्स में बोरो करूंगा तो बोरोइंग करने पर मेरा इंटरेस्ट नहीं लगता है, इंटरेस्ट मेरा फ्यूचर डेट में लगेगा। तो मतलब इंटरेस्ट मेरा 9 मंथ्स की डेट में लगेगा, यानी 3 महीना कंप्लीट होने के बाद मैं प्रिंसिपल भी चुका दूंगा, इंटरेस्ट भी चुका दूंगा। तो हम यहाँ पर बात करें इंटरेस्ट का, प्रिंसिपल तो जो लिया वो चुकाएंगे। तो यहाँ पर आपका क्या होगा, 9 मंथ्स में, यहाँ पर 9 मंथ्स में हमारे क्या होगा, इंटरेस्ट आउटफ्लो होगा। तो हम बोल सकते हैं इंटरेस्ट आउटफ्लो हमारा कितना होगा, 60 करोड़ होगा, 9.3% का इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, 3 महीने का तो इंटरेस्ट आपका आउटफ्लो होगा, तो मतलब कितना होगा आप ये देख लो, Sixty into nine point three percent into three divided twelve, यानी आ रहा है सिक्सटी करोड़ ना, सिक्सटी लैक्स हो गया, सिक्सटी करोड़ ले लिया मैंने, ठीक है, sixty crore into nine point three percentage into three by twelve, यानी one three nine five double zero double zero, यार one three nine five double zero double zero आपका आया है ना। इतना इंटरेस्ट हमारा आ रहा है यहाँ पर, ये इंटरेस्ट हमारा आउटफ्लो होगा क्योंकि हमने कॉन्ट्रैक्ट का बोरो करके रखा हुआ है। अब क्या होगा, यहाँ से छः महीना बीत जाएगा, सिक्स मंथ्स पास्ट, छः महीना बीत जाएगा, तो यहाँ पर सौदे को काटने के लिए हम क्या करेंगे, सेम को इन्वेस्ट करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे ना, अगर बोरा किया, बोरो किया तो सौदा काटने के लिए इन्वेस्ट करना पड़ेगा। किस रेट पे करेंगे, जो उस टाइम का रेट हो जाएगा, जैसे फ्यूचर में मैंने आपको समझाया था, at the rate nine point six percent per annum for three months, यानी यहाँ पर इन्वेस्ट करने पर आपका ऑब्वियस बात है तीन महीने के बाद ही आपको इंटरेस्ट मिलेगा। सौदा को काटने के लिए हम कर रहे हैं तो sixty crore into nine point six percent into three by twelve, यार four fourteen forty double zero double zero, ये आ गया हमारा। तो यहाँ पर आप देखो ये हमारा आउटफ्लो है, ये हमारा क्या है, इनफ्लो है। अल्टीमेटली इनफ्लो ही आपका दिख रहा है बड़ा, तो गेन कितना हो गया, गेन हो गया हम बोल सकते हैं one three nine five double zero double zero, यार फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का गेन आ रहा है आपका, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का गेन। अब मेरा बात ध्यान से सुनो, हम यहाँ पर सिक्स मंथ्स के डेट में ही हम सौदा काट देंगे, मतलब जीरो मंथ्स के डेट में हमने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया, यहाँ पर एफ आर ए कॉन्ट्रैक्ट किया हमने यहाँ पर जीरो मंथ्स में, और छः महीना बीत गया तो हम यहाँ पर पहुँच गए, छः महीना बीत गया तो हम सिक्स मंथ में पहुँच गए, और यहाँ पर ही हमने इन्वेस्टमेंट करके सौदा को काटा। पर हमें दिख रहा है क्या है कि सौदा तो सिक्स मंथ्स में कट जा रहा है, सौदा आपका सिक्स मंथ्स में कट जा रहा है। फ्यूचर में क्या था, तो प्राइस था, तो सौदा भी जब कटता था तभी सेटल हो जाता था। पर यहाँ पर देखो ना, सौदा सिक्स मंथ्स में कटेगा तो क्या हुआ, इंटरेस्ट आउटफ्लो तो नाइन मंथ्स में और इंटरेस्ट इनफ्लो भी नाइन मंथ्स में, तो आपको यहाँ पर सेटलमेंट नहीं होगा, सेटलमेंट आपका तीन महीने के बाद होगा। अगर आप छः महीना में यहाँ पर जिस पीरियड में सौदा काटोगे, अगर आप यहाँ पर ही सेटलमेंट चाहोगे तो आप यहाँ पर नहीं ले सकते ना, वो तो बोलेगा देख तेरा आउटफ्लो भी नाइन मंथ्स में और तेरा इनफ्लो भी नाइन मंथ्स में, तो तुझे पैसा भी नाइन मंथ्स में मिलेगा, पर सौदा कब कट जाएगा, सौदा सिक्स मंथ्स में कट जाएगा। तो इसी के लिए हम क्या करते हैं, हम बोलते हैं ठीक है एक काम कर, तीन महीने के बाद तू मुझे फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड देगा ना, यहाँ से, यहाँ से बोलोगे आप, यहाँ पर बैठ के सिक्स मंथ्स में आप बोलोगे देख तू तीन महीने के बाद मुझे फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड देगा, क्योंकि तीन महीने के बाद इंटरेस्ट इतना बनता है मेरा आउटफ्लो और इंटरेस्ट का इनफ्लो मेरा इतना बनता है, तो तू मुझे तीन महीने के बाद फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड देगा। एक काम करना, इसका प्रेजेंट वैल्यू आज दे दे, तो हम क्या करेंगे, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड को प्रेजेंट वैल्यू में पुल करेंगे, मतलब थ्री मंथ्स बैक, क्योंकि सौदा तो छः महीने में कट जाएगा, तो उसी दिन आप सेटल कर दो। थ्री मंथ्स बैक आप पुल करोगे, कौन सा रेट पे, कॉन्ट्रैक्ट रेट पे नहीं होता, इंटरेस्ट रेट मार्केट रेट, यानी उस टाइम में क्या मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है ये तो हमें पता चल ही गया था, नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट चल रहा है आपका। छः महीने के बाद हमें पता चले कि मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट होगा, पर ये तो नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट पर एनम है, हमें तो तीन महीने का चाहिए, तो तीन महीने का क्या होगा, नाइन पॉइंट सिक्स डिवाइडेड बाई फोर, यानी टू पॉइंट फोर परसेंट होगा आपका तीन महीने का, तीन महीने का टू पॉइंट फोर परसेंट होगा, मतलब फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड को हम क्या करेंगे, वन पॉइंट जीरो टू फोर से पुल कर देंगे, तीन महीना बैक पुल कर दिया हमने। Four lakh fifty thousand divided one point zero two four कितना आया, four three nine four five three, ये आपका गेन होगा, गेन ऑन सेटलमेंट, मतलब हमने सिक्स मंथ्स पे लेके आ गए हम। तो यहाँ पर देखो मैंने थोड़ा सा लेंथी आपको बता दिया, समझाने के लिए मैंने आपको बता दिया। एग्जाम का सॉल्यूशन क्या होगा, एग्जाम का सॉल्यूशन आप एकदम सिंपल रखोगे, आप ये बोलोगे कि बोरो किया था नाइन पॉइंट थ्री परसेंट में, आप सौदा काटने के लिए इन्वेस्ट करोगे किस पे, मार्केट रेट यानी नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट में सौदा काटोगे ना, क्योंकि बोरो नाइन पॉइंट थ्री परसेंट में किया था, तो आप सीधा निकाल सकते हो। गेन आपका क्या आएगा, आप बोलोगे सिक्सटी करोड़ को, है ना, नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट में बोरो किया, इन्वेस्ट करोगे, नाइन पॉइंट थ्री परसेंट में आपने बोरो किया था, पर ये तो पर एनम है, हमें क्या करना पड़ेगा, इसे थ्री बाई ट्वेल्व करना पड़ेगा। ये करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको पुल करेंगे प्रेजेंट वैल्यू में, pulled to present value at the rate one point zero two four, है ना, आपका इसे हम पुल कर देंगे, तो अल्टीमेटली आपका आएगा कितना, ऊपर वाला four lakh fifty thousand divided one point zero two four आएगा, आ जाएगा four three nine four five three. अब इतना शॉर्टकट में आंसर लिखोगे एग्जाम में चल जाएगा, बस ये आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए था। आगे हम नेक्स्ट पार्ट करते हैं, सेकेंड पार्ट। सेकेंड पार्ट भी मैं आपको डायरेक्टली बताऊंगा, कुछ इतना डिटेल नहीं बात करूंगा। एट पॉइंट एट जीरो परसेंटेज है, तो देखो आपने बोरो किया है नाइन पॉइंट थ्री में, है ना, और ये आपका इन्वेस्ट का होगा, यहाँ पर सौदा काटने के लिए आप इन्वेस्ट करोगे इस रेट पे, तो इस बार आपका लॉस होगा क्योंकि बोरिंग का रेट हायर है आपका। तो यहाँ पर सेकेंड पार्ट में आपका लॉस आएगा, लॉस कितना आएगा आपका, सिक्सटी करोड़ का, एट पॉइंट एट परसेंट अभी इन्वेस्ट का है, नाइन पॉइंट थ्री परसेंट में हमने बोरो किया था, इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, तीन महीने का लोगे आप यहाँ पर, और डिवाइडेड बाय आप क्या करोगे, पुल्ड करोगे to present value at the rate कौन सा मार्केट का रेट क्या हो गया है, एट पॉइंट एट परसेंट हो गया है ना, एट पॉइंट एट परसेंट का तीन महीने का कितना होता है, टू पॉइंट टू परसेंट होता है, तीन महीने का टू पॉइंट टू परसेंट होता है, एट द रेट zero two two, two point two percent one point zero two two होगा, यानी हम कह सकते हैं कितना आएगा, sixty crore into point five percentage into three by twelve आएगा और डिवाइडेड सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड आ रहा है, divided one point zero two two, ये आ रहा है seven three three eight double five, ये हमारा लॉस आ गया। तो मतलब हमें अल्टीमेटली इतना ही बताना है, बस ध्यान रहे मैंने आपको जो समझाया वो चीज़ समझना है कि यहाँ पर हम क्या करेंगे, बोरो का कॉन्ट्रैक्ट हम करेंगे आज ही छः महीने की बात करने का, फिर छः महीने के बाद हम सौदा काटने के लिए इन्वेस्ट करेंगे, पर जो इन्वेस्ट का बोरो का इंटरेस्ट होगा आउटफ्लो इनफ्लो वो नाइन मंथ्स पे होगा, तो हमने पुल कर दिया थ्री मंथ्स बैक ताकि सिक्स मंथ्स में सेटलमेंट करके हम निकल जाए। तो यहाँ पर ये ध्यान में रहे ये सिक्स मंथ्स पे सेटलमेंट हो जाएगा और ये भी आपका सिक्स मंथ्स पे सेटलमेंट हो जाएगा आपका, है ना, ताकि नाइन मंथ्स तक आपको वेट नहीं करना पड़ेगा। डन, तो ये क्वेश्चन हमारा हो चुका। फिर इसके बाद हम करेंगे नेक्स्ट एक और क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके स्टडी मटेरियल न्यू सिलेबस में भी है, पीएम में भी है, बहुत सबके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Two companies A B C and X Y Z approach the D F bank for F R A. They want to borrow a sum of rupees hundred crore after two years for a period of one year. यानी इसे बोरो करना है हंड्रेड करोड़, आज नहीं करना है, दो साल के बाद करना एक साल के लिए। मतलब हम ये कह सकते हैं two by three F R A, क्योंकि टू इयर्स के बाद, टू इयर्स से लेके थ्री इयर्स तक का बोरो करना है ना, तो ये टू बाई थ्री मतलब टू इयर्स से थ्री इयर्स है, two by three F R A हमें चाहिए कि दो साल के बाद एक साल के लिए करोगे। Bank has calculated yield curve for both the companies. यहाँ पर देखो ईयर वन का सारा दिया हुआ ध्यान रहिए, हमेशा पर एनम ही होते हैं, सारे के पर एनम ही है, सारे पर एनम है, ये ध्यान में रखना। अब मेरा बात सुनो ध्यान से, अगर मैं आपको देता हूँ सिक्स मंथ्स का रेट एट परसेंट में आपको बोलता हूँ, तो आप क्या बोलोगे, फोर मंथ्स है इफेक्टिव छः महीने का। हम बोलते हैं क्यों, क्योंकि सिक्स मंथ्स आपका अगर रेट है तो मानते हैं कि कंपाउंडिंग में सिक्स मंथ्स है, सिक्स मंथ्स का रेट होगा तो आप हमेशा क्या समझोगे, कंपाउंडिंग में सिक्स मंथ्स है। फोर मंथ्स का रेट होगा तो आप समझोगे कंपाउंडिंग भी फोर मंथ्स है। टू मंथ्स का रेट होगा तो आप समझोगे कंपाउंडिंग भी टू मंथ्स है। टेन मंथ्स का रेट है तो आप समझोगे टेन कंपाउंडिंग भी टेन मंथ्स है। पर ध्यान रहे अगर मान लो टू ईयर्स का रेट है तो आप ये नहीं कहोगे कि कंपाउंडिंग भी टू ईयर्स है, क्योंकि कंपाउंडिंग तब वन ईयर ही रहेगा, क्योंकि जनरली वन ईयर के बाद ही वो आपका इंटरेस्ट चढ़ जाता है, भले आपको मिले या ना मिले। तो कोई भी सिचुएशन में ध्यान में रखना, अगर वन ईयर से नीचे का दिया हुआ आपको कोई भी रेट तो आप बोलोगे उतने का कंपाउंडिंग है मान लोगे, पर जब वन ईयर से ज़्यादा का रेट होगा तो आपको ये समझना है कि कंपाउंडिंग में वन ईयर, मतलब ये देखो दो साल के लिए अगर कोई इन्वेस्टमेंट करेगा तो four point two zero percent है, पर ये पर एनम है और कंपाउंडिंग भी ये क्या रहेगा, पर एनम ही रहेगा, आपको ये समझना है। अब हमें क्या पूछा गया, the difference in yield curve is due to the lower credit rating of ABC, इसका कोई इतना काम नहीं है। You are required to calculate the rate of interest D F bank would quote under two by three F R A using the company's yield information as quoted above. यहाँ पर हमें डी एफ बैंक का निकालना है, चलो हम आराम से निकाल देंगे।
हम कैसे करेंगे। अब यहाँ पर आप देखो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर एबीसी अप्रोच किया डीएफ बैंक को फॉरवर्ड एफआरए के लिए और वो बोरो करना चाहता है हंड्रेड करोड़ और बैंक ने कैलकुलेट कर लिया यील्ड का यहाँ पर, तो यहाँ पर हमें डीएफ बैंक का निकालना है और यील्ड कर्व जो दिया हुआ है यहाँ पर ये किसका दिया हुआ है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहले इसका निकाल लिया two by three F R A, तो बैंक यहाँ पर डीएफ बैंक यहाँ कहाँ से, ठीक है, यहाँ पर हम दोनों का एफ आर ए निकाल देंगे, एक्स वाई जेड का भी एफ आर ए निकालेंगे, ए बी सी का भी एफ आर ए निकालेंगे। तो हमें क्या करना है, two by three F R A निकालना है। मतलब हमें ये जानना है सबसे पहले टू मंथ्स का रेट जो दिया वो, वो इफेक्टिवली क्या रेट है टोटल, और थ्री इयर्स का भी रेट क्या है। तो हम अगर बात करें एक्स वाई जेड का, मैं बात करता हूँ पहले सिर्फ एक्स वाई जेड का बात करता हूँ, ए बी सी का तो आप खुद वैसे अपने आप ही निकाल लोगे। फिर आप तो बोलेंगे अगर एक्स वाई जेड का अगर हम बोले टू ईयर्स का इंटरेस्ट कितना होगा आपका, देखो यहाँ पर टू इयर्स का इंटरेस्ट कितना है आपका four point two zero percentage है per annum, compounded per annum ही होगा, तो टू इयर्स का कितना होगा, हम बोलेंगे अगर हंड्रेड में मैं लगाता हूँ फोर पॉइंट टू परसेंट पहला साल का और दूसरा साल का मैंने लगा दिया, दो साल का लगा दिया मैंने, तो बनेगा hundred plus four point two percentage plus four point two percentage, यानी hundred eight point five seven six four आ रहा है। That means हमें पता चला eight point five seven six four percentage है, या फिर हंड्रेड में रखते हैं ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारा इतना वैल्यू आ रहा है इसका टू इयर्स का इंटरेस्ट का। और अगर हम बात करें थ्री इयर्स का इंटरेस्ट तो कितना आएगा हंड्रेड, थ्री इयर्स का इंटरेस्ट का क्या रेट है, थ्री इयर्स के लिए अगर कोई लगाएगा तो फोर पॉइंट फोर एट है ना एक्स वाई जेड का, तो हम यहाँ पर कह सकते हैं hundred plus four point four eight percentage plus four point four eight percentage plus four point four eight percentage, तीन बार कर देंगे तीन साल का। तो यहाँ पर ये हमने समझा ना, क्योंकि ये एक साल का है, ये वन ईयर है, per annum compounded per annum, तो इंटरेस्ट पे हमने इंटरेस्ट चढ़ा दिया दो साल का। यहाँ पर भी वैसे ही वन ईयर का है और तीन साल का हमें निकालना है, तो दो साल का निकाल लेंगे, तीन साल का निकाल लेंगे। यहाँ पर hundred plus four point four eight percentage plus four point four eight percentage plus four point four eight percentage, यानी आ रहा है hundred fourteen point zero five five double one ये आ रहा आपका। तो देखो ना, टू इयर्स का इंटरेस्ट हमारे पास है, थ्री इयर्स का इंटरेस्ट हमारे पास है, तो क्या हम two by three F R A नहीं निकाल सकते? यस ऑब्वियसली निकाल सकते हैं हम। Two by three F R A हम क्या बोलेंगे, हम कहेंगे देखो ये hundred eight point five seven six four से इसे hundred fourteen point zero five double one तक जाना है, इतना इसे कमाना चाहिए ताकि पैरिटी में रहेगा। तो हम बोलेंगे कि कितना बढ़ाना पड़ेगा, hundred eight point five seven six four minus one one four point zero five, ये सब तो समझाया वही आपको, five point four seven four seven है ना। कहाँ से बढ़ाएंगे, hundred eight point five seven six four से तो कमाएगा वो दो साल के बाद अगर वो इन्वेस्ट करे तो, यानी दो साल के बाद कोई बंदा इन्वेस्ट करे तो उसे इतना कमाना चाहिए, कहाँ से, इतना से कमाना चाहिए, आ जाएगा इससे आपका।
divided hundred eight point five seven six four, क्या गया कितना five point zero four two two, यानी five point zero four percent हम कह सकते हैं। तो थ्योरेटिकली हमने two by three F R A निकाल लिया किसका, एक्स वाई जेड का, five point zero four percentage आ रहा है आपका two by three F R A. अब हम ऐसे ही क्या करेंगे, ए बी सी का भी निकाल लेंगे। ए बी सी का हम देख लेते हैं टू ईयर्स का क्या इंटरेस्ट होगा और थ्री ईयर का क्या होगा, हम ये निकालेंगे, फिर टू बाई थ्री निकाल लेंगे। तो टू ईयर्स का देखो रेट क्या है, five point four eight percent per annum compounded per annum, ये five point seven eight percent per annum compounded per annum, ये होगा हंड्रेड प्लस दो साल में दो बार डालेंगे five point four eight percent plus five point four eight percent, यहाँ पर होगा hundred plus five point seven eight percent, तीन साल का तो तीन बार लगेगा और कंपाउंडिंग में चढ़ेगा आपका ये, यानी hundred plus five point four eight percentage plus five point four eight percentage, यानी हंड्रेड इलेवन पॉइंट टू सिक्स, और इधर आएगा hundred plus five point seven eight percentage plus five point seven eight percentage plus five point seven percentage, यानी hundred eighteen point three six आ रही है आप। ऊपर वाला फिर से चेक कर लेता हूँ मैं, ठीक है, यहाँ पर हमने निकाला तो देखो टू इयर्स में इतना बनेगा वैल्यू और थ्री इयर्स में इतना वैल्यू बनेगा, तो टू इयर्स से लेके थ्री इयर्स तक का कितना कमाई होना चाहिए, two by three F R A, यानी वो पहुंचना चाहिए hundred eleven point two six से hundred eighteen point three six, यानी साफ ही दिख रहा है सेवन पॉइंट वन जीरो डिफरेंस है ना, hundred eleven point two six into hundred, ग्यारह सिक्स पॉइंट थ्री एट परसेंटेज। तो हमने देखो निकाल लिया five point zero four percentage हमारा आया two by three F R A और two by three F R A यहाँ पर आ गया six point three eight percentage. तो मतलब हमने दोनों का निकाले, जो हमें पूछा गया ना डी एफ बैंक क्या कोट करेगा two by three F R A, दोनों का कंपनी का इन्फॉर्मेशन हमने एफ आर ए निकाल दिया, पहला वाला हमारा आंसर हो गया। मतलब सिंपल है, देखो फर्स्ट वाले पार्ट में कुछ नहीं करना आपको, आपको two by three F R A निकालना है। तो उसके लिए क्या चाहिए, टू ईयर्स का रेट, थ्री इयर्स का रेट। तो टू इयर्स थ्री इयर्स का यूज़ करके हमने टू इयर्स का और थ्री इयर्स का टोटल रेट निकाल लिया कि पूरा एंटायर टू इयर्स में कितना वैल्यू होगा और एंटायर थ्री इयर्स में कितना वैल्यू होगा, उससे टू बाई थ्री हमने निकाल लिया। जैसे पहले हम करते थे सिक्स मंथ्स और नाइन मंथ्स, सिक्स मंथ्स का कितना वैल्यू है, नाइन मंथ्स का कितना वैल्यू है, तो six by nine F R A आ जाता था ना आपका। वैसे हमने यहाँ पर क्या सेम वैसा ही तरीके से, बस यहाँ पर हमने क्या माना कि जो रेट है वो तो हमेशा पर एनम ही होता है और कंपाउंडेड पर एनम से ज़्यादा नहीं हो सकता, तो हमें उतना ही लेना है। फिर आगे हम बात करेंगे अभी सेकेंड पार्ट में। तो मैं थोड़ा गंदगी हो रहा है, साफ कर दे रहा हूँ यहाँ पर कि सोल्यूशन प्रॉपरली कर पाए हम अच्छे से। फर्स्ट पार्ट हमारा हो गया। सेकंड पार्ट क्या पूछा देखो, suppose bank offers interest rate guarantee for a premium of point one percent of the amount of loan, you are required to calculate the interest payable by X Y Z. ये एक्स वाई जेड का बात हो रहा है, इन इसका बात नहीं हो रहा है अभी, एक्स वाई जेड का बात हो रहा है। If interest rate in two years turns out to be four point five percent, five point five zero percent. तो एक्स वाई जेड का हमने थ्योरेटिकली क्या निकाला था, एक्स वाई जेड का तो five point zero four percent निकाला था ना, मतलब इसका एक्स वाई जेड का two by three F R A हमने निकाला था five point zero four percentage. तो यहाँ पर पूछा गया कि बैंक अगर इंटरेस्ट रेट गारंटी देता है जहाँ पर ये पॉइंट वन परसेंट का प्रीमियम लेता है, पॉइंट वन परसेंट का प्रीमियम लेता है, मतलब क्या है, जब आप प्रीमियम दोगे तो आपको हक मिलेगा, आपको हक देने की जरूरत नहीं। अदरवाइज हमने एफ आर ए में क्या समझा था कि हम हक देंगे भी और हक लेंगे भी, मतलब दोनों साइड का बैटिंग हो रहा है, हमने ये किया था अभी तक क्वेश्चन में। पर यहाँ पर इन्होंने इंटरेस्ट रेट गारंटी का वर्ड यूज किया for a premium of point one percent, मतलब आपको यहाँ पर इस स्पेसिफिक पॉइंट में आपको समझना है कि यहाँ पर आपका ये सिर्फ वन साइडेड हक है, मतलब हक मुझे मिलेगा, मैं दे रहा हूँ क्या प्रीमियम बदले में दे रहा हूँ, पॉइंट वन परसेंट का मैं प्रीमियम दे रहा हूँ और मुझे हक मिलेगा। तो यहाँ पर आप देखो हक मिलेगा मतलब क्या, मैं चाहूँ तो हक को एक्सरसाइज करूँगा, मैं चाहूँगा तो हक को एक्सरसाइज नहीं करूँगा। तो यहाँ पर आप बताओ कि five point zero four percent में मैंने मान लो हक ले लिया, प्रीमियम देखिए पॉइंट वन जीरो परसेंट, तो केस वन हो या केस टू हो, दोनों केस में मेरा पॉइंट वन जीरो परसेंट तो आउटफ्लो हो ही गया प्रीमियम का, ये दोनों केस में मेरा हो जाएगा। अब बताओ अगर four point five zero percent होता है, मार्केट का rate four point five zero percent होता है, तो सिंपल सी बात है मैं four point five zero percent में मार्केट से बोरो कर लूंगा, है ना। और जो मेरा ऑप्शन है, जो मैंने गारंटी का ऑप्शन लिया है, वो ऑप्शन कोई काम का नहीं है, लैप्स ही हो जाएगा यहाँ पर, क्योंकि five point zero four percent में हमने ऑप्शन ले लिया, हक ले लिया कि हम बोरो करेंगे। अब मार्केट में जब फोर पॉइंट फाइव परसेंट में मिल रहा है बोरो करने का, तो आप क्यों इसके पास जाओगे? तो यहाँ पर ही जो हमने ऑप्शन लिया ना, ये लैप्स हो जाएगा आपका, फोर पॉइंट फाइव परसेंट में लैप्स हो जाएगा आपका ऑप्शन। वापस से रिपीट कर रहा हूँ, मैंने फाइव पॉइंट जीरो फोर परसेंट में बोरो करने का हक ले लिया by paying premium of point one zero percentage. ये मैंने हक लिया, उसको हक नहीं दिया मैंने इस बार, क्योंकि मैंने प्रीमियम दिया, तो हक सिर्फ मुझे मिला है। अब बताओ फोर पॉइंट फाइव जीरो परसेंट अगर हो जाएगा तो आप थोड़े ना उससे फाइव पॉइंट जीरो फोर परसेंट में लोगे, आप तो फोर पॉइंट फाइव में मार्केट से डायरेक्ट ले लोगे, बात खत्म। तो आपका फोर पॉइंट फाइव भी लगे और आप ऑप्शन को क्या कर दोगे, लैप्स करवा दोगे। अगर फाइव पॉइंट फाइव जीरो परसेंटेज होता है, अगर फाइव पॉइंट फाइव जीरो परसेंट होता है तो मान लेते हैं हम मार्केट से फाइव पॉइंट फाइव जीरो परसेंट में बोरो तो कर ही लेंगे, लेकिन इस बार ऑप्शन लैप्स नहीं होगा। क्यों लैप्स नहीं होगा? क्योंकि हमने फाइव पॉइंट जीरो फोर परसेंट में बोरो करने का कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है और फाइव पॉइंट फाइव जीरो परसेंटेज अगर हो जाता है तो हम बोलेंगे देख इस पर इन्वेस्ट करके हम सौदा काटेंगे। तो फाइव पॉइंट जीरो फोर परसेंट में बोरो किया है, फाइव पॉइंट फाइव जीरो परसेंट में हम इन्वेस्ट करके सौदा को काटेंगे तो गेन आएगा ना, कितना परसेंट का गेन आएगा, पॉइंट फोर सिक्स परसेंट का गेन आएगा आपका, तो पॉइंट फोर सिक्स परसेंट आपको इधर मिल जाएगा। तो आपका अल्टीमेटली यहाँ पर तो फोर पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट लग रहा है नेट पे, और यहाँ पर आपका लगेगा कितना, फाइव पॉइंट वन फोर परसेंट ही लग रहा है आपका नेट। और वो कैसे लग रहा है मैं बता दूं, क्योंकि फाइव पॉइंट जीरो फोर आपका लगेगा, ये आपका स्ट्राइक रेट इससे ज़्यादा लग नहीं सकता है। फाइव पॉइंट जीरो फोर प्लस पॉइंट वन जीरो परसेंटेज यानी फाइव पॉइंट वन फोर परसेंट आपका टोटल लगेगा। और यही आपको आंसर ऐसे ही प्रेजेंट करना जो मैंने आपको बताया, अलग अलग, बस इतना ही लिखना, बस नाम लिख देना, प्रीमियम आउटफ्लो इतना, आपका जो मार्केट का इंटरेस्ट रेट इतना, ऑप्शन का आपका बेनिफिट इतना, इस तरीके से नाम लिखोगे और ये आंसर बस आपको हो जाएगा डन, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो डेट मीन्स ये क्वेश्चन भी हमने कर लिया, यानी अल्टीमेटली मैंने एफ आर ए आपको पूरा समझा दिया अच्छे से, एफ आर ए में अब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब हम नेक्स्ट कर सकते हैं क्या, हम करेंगे नेक्स्ट स्टार्ट स्वैपिंग।
नेक्स्ट स्वैपिंग जो मैं आपको कराऊंगा, ये स्वैपिंग के लिए मैंने ऑलरेडी एग्जाम्पल्स लिख के रखा हुआ है ताकि हमारा टाइम सेव हो यहाँ पर, क्योंकि रिविजनरी वीडियो है, फटाफट हमारा टाइम सेव हो जाए। तो ये एग्जाम्पल हम डिस्कस करेंगे। पहले मैं आपको स्वैपिंग का मतलब समझ, स्वैपिंग का मतलब हो गया कुछ दो और कुछ लो। मतलब मान लो फॉर एग्जाम्पल मैं हूँ और आप हो, हम दो लोग हैं यहाँ पर, ठीक है। मैंने आपसे बात किया, मैंने आपसे कहा कि काम करते हैं, हम इंटरेस्ट रेट पे खेलेंगे, इंटरेस्ट रेट पे खेलने वाले दोनों जन। मेरी पॉकेट में एक रुपया भी नहीं है, आपकी पॉकेट में एक रुपया भी नहीं है, दोनों बैंकरप्ट हैं। यहाँ पर अब हम खेलना चाहते हैं, तो हमने क्या डिसाइड किया कि टेन लाख रुपीज़ का नॉमिनल अमाउंट लेते हैं, टेन लाख रुपीज़ का नॉमिनल अमाउंट रहेगा। मैंने आपसे कहा कि मैं आपको दूंगा फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट। मान लो अभी का फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट मतलब डिसाइड करना पड़ेगा, फिक्स रेट तो फिक्स्ड कुछ तो होगा। मैंने आपसे कहा कि मैं आपको ten percent fix rate of interest दूंगा every year for a period of three years, तीन साल तक दूंगा। और आप मुझे दोगे floating rate of interest every year, यानी लाइबोर का इक्विवेलेंट, वन ईयर का लाइबोर का इक्विवेलेंट जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा वो आप मुझे दोगे। हम सबको पता है लाइबोर आगे फ्यूचर में बदलते रहेगा, और जो मैं आपको दूंगा वो बदलने वाला नहीं, वो टेन परसेंट फिक्स रहेगा। हमने डिसाइड कर लिया, मतलब आने वाला तीन साल तक मैं आपको टेन परसेंट ही दूंगा टेन लाख पे, टेन लाख पे टेन परसेंट दूंगा, यानी वन लाख रुपीज़ दूंगा मैं आपको। पहले साल मैंने आपको वन लाख दिया, सेकेंड ईयर मैंने आपको वन लाख दिया, थर्ड ईयर मैंने आपको वन लाख दिया। और आप मुझे हर साल क्या दोगे, फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट दोगे। फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट मतलब मान लो फर्स्ट ईयर अगर ट्वेल्व परसेंट हुआ तो टेन लाख का ट्वेल्व परसेंट कितना, आप मुझे वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड दोगे। तो मतलब मैंने समझा फर्स्ट ईयर का अगर मैं बात करूँ, फर्स्ट ईयर मुझे तो आपको फिक्स देना है टेन लाख का टेन परसेंट मुझे आपको फिक्स वन लाख देना है। और लाइबोर फर्स्ट ईयर में अगर मान लो फर्स्ट ईयर का लाइबोर है रेट ट्वेल्व परसेंट है, तो आप मुझे क्या दोगे, टेन लाख का ट्वेल्व परसेंट दोगे आप, क्योंकि आपको तो मुझे फ्लोटिंग दोगे ना, टेन लाख का ट्वेल्व परसेंट आप मुझे दोगे वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो मतलब यहाँ पर देखो ना, यहाँ पर ऐसा नहीं कि मैं आपको वन लाख दूंगा आप मुझे वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड दोगे, हम नेट पे सेटल करेंगे। मतलब मैं कहूँगा कि देख मुझे तुझे एक लाख रुपया देना है और तुझे मुझे one lakh twenty thousand rupees देना है, एक काम कर तू मुझे ट्वेंटी थाउजेंड दे दे, बात खत्म, सेटलमेंट हो गया। तो सेटलमेंट होने पर मेरा गेन आ गया ट्वेंटी थाउजेंड का, आपका लॉस आ गया ट्वेंटी थाउजेंड का। अब सेकंड ईयर, सेकंड ईयर में मान लो रेट ऑफ इंटरेस्ट हो गया seven percent, floating rate of interest seven percent हो गया। मुझे तो आपको फिक्स देना है टेन परसेंट, क्योंकि डिसाइडेड है, मैं तो आपको फिक्स ही दूंगा टेन परसेंट, यानी वन लाख रुपीस मैं आपको दूंगा, और आप मुझे दोगे टेन लाख का सेवन परसेंट, यानी आप मुझे सेवेंटी थाउजेंड दोगे। मतलब इस बारी आप मुझे सेवेंटी थाउजेंड दोगे, मैं आपको वन लाख दूंगा। तो हम सेटलमेंट करते हैं ना, तो सेटलमेंट में मैं सिंपल सी बात है, मैं आपसे कुछ लूंगा नहीं, आपको मैं थर्टी थाउजेंड नेट सेटलमेंट में दे दूंगा। मतलब इस बार मेरा थर्टी थाउजेंड का नुकसान हो गया। और तीसरा अगर एग्जाम्पल मैं आपके साथ शेयर करूँ, तीसरा एग्जाम्पल में मान लो, अ, तीसरा ईयर एग्जाम्पल नहीं, थर्ड ईयर का बात करूँ, थर्ड ईयर में मान लेते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट जो फ्लोटिंग का वो टेन परसेंट है। देखो ना, मुझे आपको फिक्स देना है टेन परसेंट, कितना वन लाख रुपीज़ देना है टेन लाख का, आपको भी मुझे टेन लाख टेन परसेंट ही देना है, क्योंकि फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट उस साल का टेन परसेंट ही है लाइबोर का। तो आप भी मुझे कितना दोगे, टेन लाख का टेन परसेंट वन लाख दोगे, तो मतलब अल्टीमेटली सेटलमेंट में जीरो आएगा ना, आपको मुझे कुछ देना ना मुझे आपको कुछ देना, क्योंकि सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट है। तो इस तरीके से हमने क्या किया, एक स्वैपिंग किया।
स्वैपिंग का मतलब मैंने आपको बोला मैं आपको फिक्स दूंगा और आपने मुझे क्या बोला, आप मुझे फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट दोगे। कोई एक नॉशनल अमाउंट हमने ले लिया टेन लाख रुपीस का, इसी को हम क्या कहते हैं, स्वैपिंग कहते हैं, है ना। ये हमने समझा। आगे मैं एक और एग्जांपल आपके साथ डिस्कस करूंगा इंपॉर्टेंट, आगे हम क्वेश्चंस भी करेंगे, पर पहले वापस से जो मैंने आपको भी समझाया वो वापस से मैं आपको दिखा देता हूँ। टेन परसेंट फिक्स्ड इंटरेस्ट मैं आपको दूंगा, मैंने आपसे कहा था, और आपसे मैं लूंगा कितना, लाइबोर लूंगा। लाइबोर का equivalent that is floating rate मैं आपसे लेने वाला हूँ। नॉशनल अमाउंट हमने रखा टेन लाख रुपीस का नॉशनल अमाउंट। अब मान लो फर्स्ट ईयर में ट्वेल्व परसेंट हो गया, तो मैं तो आपको टेन परसेंट दूंगा, यानी मेरा आउटफ्लो टेन परसेंट होगा, पर आप मुझे ट्वेल्व परसेंट दोगे, यानी अल्टीमेटली आप मुझे टू परसेंट दे दो नेट सेटलमेंट में। टू परसेंट यानी ट्वेंटी थाउजेंड हमारा आंसर आया था, जो पहला मैंने फर्स्ट ईयर का बात किया था। सेकंड ईयर में देखो सेवन परसेंट अगर हो जाता है, मुझे तो आपको टेन परसेंट ही देना है, पर आपको मुझे सेवन परसेंट देना है, यानी आप मुझे, आप मुझे कुछ नहीं दोगे। इस बारी मैं आपको एक्स्ट्रा से थ्री परसेंट दे दूंगा, सेटलमेंट हो जाएगा, मतलब थर्टी थाउजेंड मैं आपको दे दूंगा। एंड तीसरे वाले सिनेरियो में मैं बताया था सेटलमेंट गेन या लॉस नहीं लाएगा, क्योंकि रेट दोनों का सेम है यहाँ पर। तो यहाँ पर सिंपल तरीके से देखो हमने स्वैपिंग किया, तो आप किसी भी अपने फ्रेंड के साथ खेल सकते हो, ज़्यादा बड़ा मत खेलना, छोटा मोटा अमाउंट का खेलना, ताकि आपका क्लैरिटी आ जाए, ठीक है। अपने भाई बहन किसी के साथ भी आप खेलो इस तरीके से आपका ये क्लियर हो जाएगा। स्वैपिंग एकदम सिंपल लगेगा आपको, मतलब एक देंगे दूसरा लेंगे। तो यहाँ पर अब ऑब्वियसली बात, एक जन जीतेगा एक जन हारेगा एवरी ईयर, है ना, डन। तो ये सिंपल था, एकदम सिंपल तरीके से हमें समझ में आ गया। अब आगे एक और अच्छा एग्जाम्पल है, ये मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, ध्यान से सुनना। Pratik Jagati, जो कि मेरा नाम है, Pratik Jagati wants to borrow fixed rate funds as he believes that interest rate will go high in future. अब ये मैं आपको समझाता हूँ, यहाँ पर बोरोइंग का बात हो रहा है, इन्वेस्टमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू भी देखा जा सकता है, पर यहाँ पर मैं बोरोइंग पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ, जो बोरोवर है। मान लो मुझे टेन लाख रुपीस बोरो करना है, ठीक है, मुझे टेन लाख रुपीस बोरो करना है। अब बताओ मुझे फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बोरो करना चाहिए कि मुझे फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बोरो करना चाहिए? आपसे मैं सवाल पूछना चाहता हूँ, क्या लगता है आपको, मुझे क्या फिक्स्ड बोरोइंग करना चाहिए कि मुझे फ्लोटिंग बोरोइंग करना चाहिए? तो आप बोलोगे सर ये तो डिपेंड करता है ना कि आपका सोच क्या है, आप क्या सोच रहे हो, आप फ्यूचर को कैसे फोरकास्ट करो। सही बोला आपने कि मैं फ्यूचर को कैसे फोरकास्ट कर रहा हूँ। मान लो फॉर एग्जाम्पल मुझे लग रहा है कि फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा, फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट आज मान लो टेन परसेंट के आसपास है, फ्यूचर में फिफ्टीन ट्वेंटी तक चला जाएगा, इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा, मेरा स्ट्रॉन्ग बिलीफ आ रही है। तो फ्यूचर में अगर इंटरेस्ट बढ़ेगा, अगर मैं फ्लोटिंग में बोरोइंग करता हूँ, अगर मैं फ्लोटिंग में बोरोइंग करता हूँ तो फ्यूचर में जो इंटरेस्ट बढ़ा हुआ रेट होगा मुझे वही देना पड़ेगा, क्योंकि फ्लोटिंग का मतलब जो मार्केट का इंटरेस्ट रेट होगा फ्यूचर में मुझे वही तो देना पड़ेगा। तो मान लो अगर मैंने फ्लोटिंग पे बोरोइंग किया और फिर, फिर फ्यूचर में ट्वेंटी परसेंट हो गया रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो मुझे तो फ्यूचर में ट्वेंटी परसेंट देना पड़ेगा। अगर फ्यूचर में ट्वेंटी फाइव हो जाए तो मुझे ट्वेंटी फाइव देना पड़ेगा, क्योंकि मैं फ्लोटिंग बोरोइंग कर रहा हूँ, यानी जो मार्केट का रेट होगा इन फ्यूचर। लेकिन अगर मैं फिक्स्ड बोरोइंग करूंगा तो फ्यूचर में बढ़ने पर भी तो फिक्स्ड ही देना पड़ेगा। मान लो फॉर एग्जाम्पल मैंने आपसे पैसा लिया और मैंने आपको कहा कि मैं पाँच साल तक आपको fix rate of interest ten percent दूंगा, टेन परसेंट फिक्स दूंगा। अब मान लो फ्यूचर में रेट हो गया ट्वेंटी परसेंट मार्केट का, तो फिर भी मुझे आपको टेन परसेंट ही देना है, मुझे आपको ट्वेंटी नहीं देना, तो मैं बच गया ना।
तो यहाँ पर अगर मेरा स्ट्रॉन्ग बिलीफ आ रहा है कि फ्यूचर में रेट ऑफ इंटरेस्ट हाई जाएगा, बढ़ जाएगा, तो वैसा सिचुएशन में मेरा ये स्ट्रॉन्ग बिलीफ है तो मुझे क्या करना चाहिए, फिक्स्ड बोरोइंग करना चाहिए, ताकि मेरा अगर फ्यूचर में रेट बढ़ जाए तो मेरा नुकसान ना हो। हालांकि ये तो आपका प्रेडिक्शन होगा, ऑब्वियसली बात है, प्रेडिक्शन होगा आपका, ये आपका नहीं भी हो सकता है, यहाँ पर घट भी सकता है, तो आप पछता भी सकते हो कि यार घट गया, हम अगर फ्लोटिंग में करते तो घटा हुआ रेट हमें देना पड़ता, तो हम पछता भी सकते हैं, तो वो अलग बात है। पर हम यहाँ पर अभी आज ये करेंगे, हम फोरकास्ट करेंगे। अगर मुझे लगता है फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट हाई जाने वाला है, मुझे फिक्स्ड बोरोइंग करना चाहिए। और अगर मुझे लगता है कि फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट लो जाने वाला है, आज टेन परसेंट है, फ्यूचर में फाइव टू सिक्स परसेंट हो जाएगा, मुझे ये रस, ऐसा बहुत ही दिल से स्ट्रॉन्ग फीलिंग, फीलिंग आ रहा है, बहुत ही अच्छा फीलिंग आ रहा है कि फ्यूचर में रेट गिरेगा, फाइव टू सिक्स परसेंट जाएगा, तो आप बताओ अगर मैं फिक्स्ड में बोरोइंग करूंगा तो मुझे तो टेन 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 ही देना पड़ेगा, गिरा हुआ रेट का मैं फ़ायदा नहीं उठा सकता। लेकिन अगर मैं फ्लोटिंग में बोरो करूंगा तो फ्यूचर में अगर सिक्स हो जाएगा तो मुझे सिर्फ सिक्स ही देना पड़ेगा। तो ये मुझे आपको समझाना है कि अगर आप ये फोरकास्ट कर पा रहे हो, मैं यहाँ पर लिखवा देता हूँ, आपका फ्यूचर प्रेडिक्शन होगा, ठीक है, जैसे एस्ट्रोलॉजर वगैरह लोग करते हैं ना, ज्योतिषी लोग फ्यूचर प्रेडिक्शन करते हैं, हमें भी ये करना है, हम फ्यूचर प्रेडिक्शन करेंगे यहाँ पर। अगर आपका फ्यूचर प्रेडिक्शन ये है, ठीक है, एक्सपेक्ट्स that interest जो है ना will go up in future, तो आपको क्या करना चाहिए, अगर आपको लग रहा है कि हाई जाएगा फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट, ठीक है, इंटरेस्ट रेट हाई जाएगा आपको ऐसा लग रहा है, आपको फिक्स्ड बोरोइंग करना चाहिए, फिक्स रेट बोरोइंग करना चाहिए। अगर आप एक्सपेक्टेशन ये कर रहे हो interest rate will go down in future, अगर आपको बिलीफ आ रहा है कि फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट गिरेगा तो फ्लोटिंग करो ना, ताकि जब गिरा हुआ रहेगा तो गिरा हुआ रेट ही देना पड़ेगा हमें, तो हमें फ्लोटिंग रेट पे बोरोइंग करना चाहिए। ये मैंने आपको समझा दी, ये आपका कंक्लूजन है जो आपको ध्यान पे रखना है, ये अंडरस्टैंडिंग आपको ये रखना, ठीक है, डन। तो ये हमने समझ लिया। अब हम आगे हमारे एग्जाम्पल में आ जाते हैं, आराम से होले होले एग्जाम्पल देखते हैं। Pratik Jagati wants to borrow fix rate fund, is a fix rate fund borrow करना है as he believes that interest rate will go high in future. तो अगर मुझे लग रहा है कि इंटरेस्ट रेट हाई जाएगा ना फ्यूचर में, तो मुझे ऑब्वियसली फिक्स करना चाहिए ताकि हाई वाला रेट मुझे ना देना पड़े, फ्लोटिंग होता तो हाई वाला देना पड़ता। तो डेट मीन्स मुझे फिक्स्ड बोरिंग करना चाहिए क्योंकि मेरा स्ट्रॉन्ग बिलीफ है फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट बढ़ सकता है। अमाउंट ऑफ बोरिंग कितना करना मुझे, फिफ्टी लाख। मार्केट रेट्स, मतलब ये बता दूं मैं आपको, ये रियल बोरिंग है। रियल में अगर आप बोरिंग करोगे ना मार्केट से, तो रियल में अगर आप मार्केट से बोरिंग करोगे तो फिक्स इंटरेस्ट रेट आपका लगेगा कितना, फिफ्टीन परसेंट। मतलब आपके पास दो ऑप्शन अवेलेबल है, आप मार्केट से, यहाँ पर ऐसा नहीं नॉशनल का बात नहीं हो रहा है, रियल में Pratik Jagati को फिफ्टी लाख रुपए चाहिए, ठीक है, एक, अ, चाहिए उससे जरूरत है फिफ्टी लाख रुपए चाहिए, तो फिफ्टी लाख रुपए के लिए इसके पास दो ऑप्शन है, एक ये फिक्स्ड बोरोइंग कर सकते हैं, दूसरा ये फ्लोटिंग बोरोइंग कर सकता है, दोनों रेट अवेलेबल है। तो फिक्स्ड वाले ने क्या बोला कि फिफ्टीन परसेंट आप मुझे हर साल देना, जितना भी पाँच साल दस साल जितना के लिए बोरो करना है, हर साल फिफ्टीन परसेंट का इंटरेस्ट देना। फ्लोटिंग वाला क्या बोल रहा है कि जो लाइबोर का रेट होगा फ्यूचर में, मान लो लाइबोर का रेट फ्यूचर में ट्वेंटी होगा तो ट्वेंटी में प्लस टू परसेंट ऐड कर देना, ट्वेंटी टू परसेंट देना। लाइबोर का रेट फ्यूचर में एटीन परसेंट होता है तो eighteen plus two twenty percent दे देना। लाइबोर का रेट फ्यूचर में फाइव परसेंट होता है, five plus two seven percent दे देना। मतलब यहाँ पर फ्लोटिंग भी अवेलेबल है। तो आप बताओ ये दोनों अवेलेबल है और साथ में एक और चीज़ अवेलेबल जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है जो मुझे आपको समझाना है, that is swap bank offers fix to floating rate nine percent versus LIBOR plus one percent. ये मैं आपको समझाऊंगा आराम से, टेंशन ना लो बिल्कुल भी। पर यहाँ पर आप मेरा बात ये समझो कि जो फिक्स रेट आपको बोरोइंग करना है, आपने कहा कि मुझे फिक्स रेट बोरोइंग करना है। अब आप बोलो कि फ्लोटिंग का मतलब ही नहीं है, pratik jagati को फिक्स रेट बोरोइंग करना है ना, और फिक्स रेट बोरोइंग करेगा कितना, फिफ्टीन परसेंट में बात खत्म। तो यहाँ पर pratik jagati को डिजायर है to borrow fix rate fund, ये डायरेक्टली बोरो कर सकता है रियल मार्केट से fifteen percent per annum and therefore there is no swapping required. मतलब यहाँ पर आपको समझ में आएगा कि क्यों स्वैपिंग का जरूरत नहीं पड़ा, हम सीधा फिफ्टीन परसेंट में मार्केट से खरीद के ले आएंगे, कोई प्रॉब्लम ही नहीं, आराम से हमारे घर आ चुका है, कोई दिक्कत नहीं, समझ में आ गया मैं यहाँ पर। अब यहाँ पर मैं आपको समझाऊंगा कि स्वैपिंग क्यों नहीं हुई। मैं एकदम सिंपल सा एग्जाम्पल लेना चाहता हूँ, आपको एकदम ध्यान से सुनना। मान लो एक, अ, मेरी गर्लफ्रेंड है, ठीक है, सिंपल, ये मैं क्लास में भी मैंने एग्जांपल लिया था ताकि मुझे लगता है इससे आपको समझ में अच्छे से आएगा। मान लो मेरी गर्लफ्रेंड है जिससे मैं बेहद बेहद प्यार करता हूँ और मैंने सोचा कि मैं उसी को शादी करके लेके आऊँगा, पर घर वाले मान नहीं रहे उसके, मान नहीं रहे घर वाले, जिद करे नहीं देंगे, बोले तू कमाता वमाता नहीं, नहीं देंगे हम। तो यहाँ पर ऐसा सिचुएशन में मेरे पास क्या उपाय है, एक उपाय मैं उसे भगा के ले आऊँ, ठीक है, भगा के ले आया, घर आ गया, वह शादी कर लिया, बात खत्म। तो मेरा जो डिज़ायर था वो मैंने डायरेक्टली क्या किया, अपने घर लेके आ गया मैं। या फिर दूसरा चीज़ मैं क्या कर सकता हूँ, ध्यान से सुना, मेरी कोई गर्लफ्रेंड है, घर वाले मान नहीं रहे, मैंने बोला चल ठीक है, मेरे घर वाले भी नहीं मान रहे, तो अब क्या हुआ, हम क्या कर रहे हैं, मैं क्या सोच रहा हूँ कि मान लो जिसकी उसके मतलब घर से, जिस उस लड़की की जिसकी मैं जो मेरी गर्लफ्रेंड है जिससे शादी होने वाली है, अ, जि-, उस लड़की को वो किसी और से शादी कराने को चाहते हैं, किसी थर्ड पार्टी से दूसरे से शादी कराना चाहते हैं, और मेरी भी किसी दूसरी लड़की से शादी कराना चाहते हैं। तो मैंने क्या सोचा, ठीक है, और जो मेरी जिससे शादी होने वाली है वो उस लड़के से शादी करना चाहती है और वो लड़की मेरे से शादी करना चाहती है, ऐसा हो गया। मतलब मान लो दो कपल्स हैं एंड दोनों का वो हो रहा है कि एक दूसरे को अदला, अदला बदली होकर पसंद कर रहे हैं। तो यहाँ पर ऐसा सिचुएशन में एक तो मैं क्या कर सकता हूँ, सीधा उसे भगा के ले आऊँ, <laughs> शादी हो गई, बात खत्म। दूसरा मेरे पास उपाय क्या है कि मैं क्या करूँगा, मैं उसे कहूँगा ठीक है तू उसके साथ शादी कर ले, मैं इसके साथ शादी कर लेता हूँ, हो गया बात खत्म। मतलब मैं अगेंस्ट द डिज़ायर शादी कर रहा हूँ, वो भी अगेंस्ट द डिज़ायर शादी कर रही है। और फिर बाद में क्या होगा, शादी के बाद हम स्वैपिंग कर लेंगे, मैं बोलूँगा उस लड़के को तू ये लड़की लेके चला जा, मुझे वो लड़की दे दे। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, शादी मैंने अगेंस्ट द डिज़ायर किया, उसने भी शादी अगेंस्ट द डिज़ायर किया, एंड फिर बाद में शादी के बाद क्या हुआ, वो लड़की मेरे पास आ गई एंड वो लड़की उसके पास चले गई, तो हम दोनों का काम बन गया यहाँ पर, है ना। तो हम यहाँ पर स्वैपिंग कर लिया ना हमने, मतलब पहले हम अगेंस्ट द चॉइस गए, और फिर बाद में हमने क्या कर लिया, स्वैपिंग कर लिया। वही यहाँ पर हम करेंगे। यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखो हमारे पास क्या उपाय है, एक बैंक है, स्वैप बैंक है, जो कि ऑफर करता है fixed to floating rates. Fixed to floating rates वो ऑफर करता है। वो क्या कहता है, nine percent versus LIBOR plus one percent का मतलब क्या है, मतलब बैंक ये कहता है, जब जो मैं आपको एकदम स्टार्टिंग में एग्जांपल समझाया था ना, फिक्स दो फ्लोटिंग लो, फ्लोटिंग दो फिक्स लो, वैसा है। वैसे यहाँ पर ये स्वैप बैंक है, ये कहता है कि अगर आप हमें, वो बैंक कह रहा है अगर आप हमें फिक्स दोगे हम आपको फ्लोटिंग देंगे एल प्लस वन, अगर आप हमें फ्लोटिंग दोगे हम आपको फिक्स देंगे नाइन परसेंट। तो मतलब यहाँ पर एक देना है और एक मिलेगा आपको, कुछ भी कर सकते हो। तो यहाँ पर क्या मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैं अगेंस्ट द डिजायर जाऊंगा, मैं फिफ्टीन परसेंट मुझे फिक्स बोरिंग करना है, मेरा रिक्वायरमेंट है फिक्स बोरिंग करने का, पर मैं फिक्स बोरिंग करूंगा नहीं, मैं अगेंस्ट द डिजायर जाऊंगा। मैं क्या करूंगा पता है, फ्लोटिंग में बोरिंग करूंगा। तो मेरा मार्केट में क्या आउटफ्लो होगा, फ्लोटिंग आउटफ्लो होगा। और फिर उसके बाद मैं स्वैप बैंक में एंटर करूंगा और स्वैप बैंक को क्या कहूंगा मैं, तू मुझे फ्लोटिंग दे दे, मैं तुझे फिक्स दे दूंगा। मतलब ध्यान से सुनना, मैंने पहले फ्लोटिंग में बोरो किया तो मेरा मार्केट में फ्लोटिंग जाएगा, फ्लोटिंग गया, फ्लोटिंग गया, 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 घर से गया फ्लोटिंग, ठीक है, घर से फ्लोटिंग गया। अब मैंने स्वैप बैंक में एंटर किया, स्वैप बैंक को मैंने क्या कहा, देख मेरा घर से फ्लोटिंग गया है तो मुझे फ्लोटिंग दे, तो मैं स्वैप बैंक से फ्लोटिंग ले लूंगा और बदले में मैं उसे फिक्स दे दूंगा। तो देखो मेरा मार्केट में फ्लोटिंग गया तो स्वैप बैंक से फ्लोटिंग आ गया, फ्लोटिंग फ्लोटिंग कट, और फिर मैं फिक्स दे दूंगा उसे, अल्टीमेटली मेरा फिक्स ही तो लगा। तो इसे मैं आराम से अच्छी तरीके से समझा रहा हूँ। pratik jagati क्या करेगा यहाँ पर, ये फ्लोटिंग में बोरोइंग करेगा, ये क्या करेगा, फ्लोटिंग में बोरोइंग करेगा, ना कि फिक्स में बोरोइंग करेगा, मतलब अगेंस्ट द डिजायर बोरो करेगा, बोरो करेगा अगेंस्ट द डिजायर। मतलब आपको करना था फिक्स्ड, पर आप फिक्स नहीं करोगे, आप फ्लोटिंग में बोरो करोगे। तो फ्लोटिंग में अगर हम रियल मार्केट से बोरो करेंगे तो फ्लोटिंग में तो हमारा एल प्लस टू परसेंट लगेगा। अगर हम फ्लोटिंग में बोरो करेंगे तो आप देख सकते हो एल प्लस टू परसेंट का आउटफ्लो है, फ्लोटिंग में हमारा आउटफ्लो है एल प्लस टू परसेंट का, पर हम तो फ्लोटिंग में बोरो करना ही नहीं चाहते थे, तो हमारा फ्लोटिंग का आउटफ्लो नहीं होना चाहिए। तो हम स्वैप बैंक को कहेंगे तू मुझे फ्लोटिंग दे, तो हम स्वैप बैंक से क्या कहेंगे, स्वैप बैंक से हम ये ले लेंगे, ये इनफ्लो कराएंगे क्योंकि फ्लोटिंग हमारा आउटफ्लो हो रहा था, हम इसे इनफ्लो कराएंगे और बदले में उससे फिक्स दे देंगे, यानी ये आउटफ्लो हो जाएगा। तो स्वैप बैंक आप देख सकते हो यहाँ पर स्वैप बैंक से हमने फ्लोटिंग क्या कराया, इनफ्लो कराया, एल प्लस वन इनफ्लो कराया और स्वैप बैंक को हमने दे दिया बदले में फिक्स दे दिया नाइन परसेंट का। मतलब अगर आप यहाँ पर वापस से मेरा लिखा हुआ है पर फिर भी एक बार मैं समझा देता हूँ लिख के, तब आपको ज़्यादा दिमाग में जाएगा। तो pratik jagati देखो, pratik jagati रियल मार्केट में, ये रियल मार्केट है, pratik jagati रियल मार्केट में अगेंस्ट द डिजायर जाएगा, अगेंस्ट द डिजायर जाएगा। डिजायर इसका क्या था, फिक्स्ड, पर ये जाएगा किसमें, फ्लोटिंग में। तो इसका आउटफ्लो फ्लोटिंग होगा ना, क्योंकि जब भी बोरो करते हो तो आउटफ्लो होता है आपका, आउटफ्लो फ्लोटिंग होगा रियल मार्केट में, रियल में बोरोइंग करने पर, तो फ्लोटिंग आपका आउटफ्लो होगा, ये रहा एल प्लस टू परसेंट, यानी एल प्लस टू परसेंट आपका आउटफ्लो होने वाला है। अब मेरा फ्लोटिंग आउटफ्लो हो गया, पर मैं नहीं चाहता मेरा फ्लोटिंग आउटफ्लो, तो जो मेरा आउटफ्लो उसे मैं इनफ्लो कराना चाहूंगा। किसके पास, स्वैप बैंक को कहूंगा तू मुझे फ्लोटिंग दे दे, आउटफ्लो हुआ ना, तो मैं स्वैप बैंक के पास फ्लोटिंग इनफ्लो कराना चाहूंगा, तो मैं इनफ्लो कराऊंगा क्या, तो मैं इनफ्लो कराऊंगा, क्या मैं इनफ्लो कराऊंगा यहाँ पर फ्लोटिंग, फ्लोटिंग में इनफ्लो कराऊंगा क्योंकि मेरे यहाँ पर फ्लोटिंग आउटफ्लो हो रहा था, मैं इनफ्लो करा दूंगा। तो स्वैप बैंक के पास फ्लोटिंग इनफ्लो कराएंगे तो कितना मिलेगा, स्वैप बैंक का ये रहा rate L plus one percent मिलेगा। मतलब हमें पता चला एल प्लस वन परसेंट हमारा इनफ्लो होगा, ये हमें पता चला। अब कुछ इनफ्लो होगा तो कुछ आउटफ्लो भी तो कराना पड़ेगा स्वैप बैंक में, तो फिक्स हमें आउटफ्लो कराना है, कितना नाइन परसेंट हमारा फिक्स हम आउटफ्लो करेंगे, हम आउटफ्लो करा देंगे क्योंकि एक बैंक को देंगे तो दूसरा बैंक से लेंगे, तो नाइन परसेंट आउटफ्लो फिक्स करा देंगे। तो अब हमें पता चला, देखो हमें क्या पता चला कि जो हमारा आउटफ्लो क्या क्या हो रहा है, ऊपर वाला आउटफ्लो हो रहा है एल प्लस टू परसेंट हमारा आउटफ्लो हो रहा है, और ये वाला भी तो आउटफ्लो है फिक्स्ड आपका नाइन परसेंट भी आपका आउटफ्लो हो रहा है। ये कहाँ पर हो रहा है, ये आपका रियल मार्केट में हो रहा है जहाँ पर अपने रियल में बोरोइंग किया है, और ये आपका स्वैप बैंक में आउटफ्लो हो रहा है, और साथ ही साथ आपका स्वैप बैंक में इनफ्लो भी तो हो रहा है ना, नाइन परसेंट आपका इनफ्लो हो रहा है। तो आप देख सकते हो स्वैप बैंक में आपका एक इनफ्लो हो रहा है, एक आउटफ्लो हो रहा है स्वैप बैंक में, है ना। रुको कुछ गलत लिख दिया, इनफ्लो आपका ये नहीं था, इनफ्लो नाइन परसेंट नहीं था ना, इनफ्लो कितना था, इनफ्लो लाइबोर होगा एल प्लस वन परसेंट, यहीं से देख लो ना, इनफ्लो ये रहा एल प्लस वन परसेंट नहीं, गलती से लिख दिया था, एल प्लस वन परसेंट आपका इनफ्लो हो रहा है यहाँ पर। तो स्वैप बैंक में एक आपका इनफ्लो हो रहा है, एक आपका आउटफ्लो हो रहा है, और जो रियल में आपने बोरिंग किया इस पर आपका आउटफ्लो हो रहा है। तो अब हम आउटफ्लो इनफ्लो को मिला लेंगे। देखो ये आउटफ्लो एल है और इनफ्लो भी एल है, एल आपका आउट, जो भी एल का रेट हो, एल का रेट फिफ्टी परसेंट हो, सिक्सटी परसेंट हो, जो भी हो, एल आपका जाएगा, एल आपका आएगा, तो कट ही जाएगा आपस में, एल एल कट गया। अब इधर कितना आ रहा है, इलेवन परसेंट आउटफ्लो हो रहा है, इधर वन परसेंट इनफ्लो हो रहा है, तो नेट पे कितना लगा, टेन परसेंट ही तो लगा। तो देखो ना, अगर आप सीधा सीधा आप डायरेक्टली फिक्स बोरिंग करते तो आपका फिफ्टीन परसेंट पड़ता, पर अपने स्वैपिंग का, अपने अगेंस्ट द डिजायर जाके अपने फ्लोटिंग करा, फिर स्वैपिंग में कन्वर्ट करा दिया, आपका फिक्स्ड लग रहा है कितना, टेन परसेंट लग रहा है। तो यही मैंने यहाँ पर लिखा था, जिसको मैं आपको वापस से समझा देता हूँ, वो नहीं देखना आपको, यहाँ पर वापस से मैं रिपीट कर देना फाइनल, क्योंकि यहाँ पर ही आपको सबसे ज़्यादा स्ट्रेस देना। एक क्वेश्चन में अच्छा स्ट्रेस दे दोगे, दस क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं पड़ेंगे, क्योंकि अभी रिवीजन चल रहा है। यहाँ पर फ्लोटिंग आपका आउटफ्लो था, जो आपने रियल में फ्लोटिंग मार्केट से जो आपने लोन लिया था उसका आपका रेट है। अब आप स्वैप बैंक में इनफ्लो कराओगे फ्लोटिंग इतना वाला और फिक्स दे दोगे इतना वाला। तो हमने देखो आउटफ्लो और इनफ्लो हमने लिख दिया, क्या क्या आउटफ्लो हो रहा है आपका। एक आउटफ्लो आपका रियल बोरोइंग का है, ये आपका स्वैप बैंक का आउटफ्लो है, और ये आपका स्वैप बैंक से इनफ्लो आ रहा है। तो एल और एल देखो मैंने काट दिया, अल्टीमेटली मुझे पता चला नेट है हमारा outflow ten percent instead of fifteen percent which would have been incurred if it was borrowed directly from market एट द रेट फिफ्टी, है ना, पंद्रह परसेंट की जगह दस परसेंट में काम बन गया ना, तो डेट मीन्स हमारा फायदा हो गया। तो स्वैप बैंक का मंत्र क्या है ये ध्यान में रखना। अगर मेरा इंटेंशन है फिक्स बोरोइंग करने का, मैं अगेंस्ट द डिजायर जाके फ्लोटिंग में बोरो करूंगा और बाद में स्वैप बैंक से स्वैपिंग करा लूंगा। अगर मेरा डिजायर है फ्लोटिंग बोरो करने का, तो मैं अगेंस्ट द डिजायर जाके फिक्स करा लूंगा और स्वैपिंग करा लूंगा। मतलब जो आपका डिजायर है वो मार्केट में मत करना, तब स्वैपिंग नहीं हो सकता। हम अगेंस्ट द डिजायर मार्केट से बोरोइंग करेंगे। फिक्स चाहते हो तो फ्लोटिंग में बोरो करना मार्केट से, फ्लोटिंग चाहते हो तो फिक्स में बोरोइंग करना मार्केट से, और बाद में स्वैपिंग करा लेना। जो मैंने आपको गर्लफ्रेंड वाला एग्जांपल समझाया था ना, वैसा आप समझ के कर लेना, डेफिनेटली आपका क्लियर हो जाएगा। तो डेट मीन्स हमने अभी स्वैपिंग का एग्जाम्पल तो हमने क्लियर कर लिया। अब हम क्या करेंगे, अब हम क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है, क्वेश्चन करेंगे। सबसे पहले मैं क्वेश्चन आपको सिंपल सा क्वेश्चन ये करा देता हूँ, क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर ही हो जाएगा आराम से। देखो, suppose a dealer quotes all in cost for a generic swap at eight percent against six months LIBOR flat. मतलब एक डीलर है वो क्या कर रहा है, स्वैपिंग कराना चाहता है, एट परसेंट ये फिक्स्ड हो गया है ना, और लाइबोर क्या हो गया, फ्लोटिंग हो गया। लाइबोर तो फ्लोटिंग होता है, फिक्स्ड और फ्लोटिंग। नॉशनल अमाउंट कितना रखा, फाइव लाख रखा। अब पूछा कि सेमी एनुअल फिक्स पेमेंट बताओ। अब ये नहीं पता है कि फिक्स्ड कौन लेने वाला, फ्लोटिंग कौन देने वाला, हमें नहीं पता। हमें इन्होंने ये बोल दिया कि फिक्स का अमाउंट बताओ, तो ऑब्वियस आता है फिक्स रेट कितना है, एट परसेंट है, कितना, पाँच लाख का एट परसेंट, पाँच लाख पे एट परसेंट फिक्स लगेगा एवरी ईयर। लेकिन सेमी एनुअल है बोला, तो सेमी एनुअल यानी छः बाय बारह होगा ना, सिक्स मंथ्स हो गया, तो फाइव लाख का एट परसेंट कितना होता है, फोर्टी थाउजेंड यानी ट्वेंटी थाउजेंड होगा ये, सही है, ट्वेंटी थाउजेंड आ जाएगा आपका। तो आपका फिक्स पेमेंट हमने निकाल दिया, ट्वेंटी थाउजेंड होगा, डन। ये वाला आराम से समझ में आया। दूसरे वाला, find the first floating rate payment for one above if the six months period from the effective date of swap to the settlement date comprises one eighty one days and that the corresponding LIBOR was six percent on the effective date of the swap. तो यहाँ पर देखो डेज बोला तो डेज के हिसाब से कर लेंगे। मतलब इन्होंने बोला कि लाइबोर अगर सिक्स परसेंट हो जाता है तो फ्लोटिंग का क्या पेमेंट होगा, तो फ्लोटिंग आपका पेमेंट क्या होगा, जो भी फ्लोटिंग पेमेंट करेगा वो तो लाइबोर का पेमेंट करेगा। तो बोलेगा देखो फाइव लाख का नोशनल अमाउंट है, इस पर वो सिक्स परसेंट फ्लोटिंग का पेमेंट करेगा, पर सिक्स परसेंट तो एक साल का है, हम one eighty one days by three sixty five कर लेंगे। हम सिक्स बाय ट्वेल्व भी कर सकते थे छः महीने का, जैसे हमने ऊपर वाले में किया था। यहाँ पर, यहाँ पर भी आप एक काम करना, यहाँ पर भी आप इसे ऐसे कर देना, five lakh into eight percent into one eighty one by three sixty five days कर देना, तो वो भी आंसर करेक्ट है। दोनों का आंसर बराबर ही आएगा, कुछ फर्क नहीं आने वाला। देख लेता हूँ यार, वन नाइन एट थ्री फाइव आ रहा है, यानी ट्वेंटी थाउजेंड से हल्का सा फर्क आ रहा है, तो दोनों आंसर करेक्ट है, टेंशन बिल्कुल भी ना लो। और यहाँ पर अगर हम इसका बात करें तो इसका आएगा one eighty one divided three sixty five, इसका आ रहा वन फोर एट सेवन सिक्स अगर वन एटी वन डेज के हिसाब से करते तो। और अगर आप, अ, सिक्स मंथ्स के हिसाब से करोगे तो फिफ्टीन थाउजेंड आएगा आपका। तो देखो दोनों करेक्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमने देखो, हमने पहले वाले में निकाला फिक्स पेमेंट क्या होगा छः महीने का, और हमने निकाला फ्लोटिंग पेमेंट क्या होगा छः महीने का। अब देखो ना, एक बंदा फिक्स देगा और एक बंदा फ्लोटिंग लेगा। अगर मैं फिक्स दे रहा हूँ तो मैं फ्लोटिंग लूंगा, अगर मैं फ्लोटिंग दे रहा हूँ तो मैं फिक्स लूंगा।
ये आया। दूसरे वाले में, तीसरे वाले में क्या पूछा, if to above if the settlement is on net basis how much the fix rate payer would pay to the floating rate. अब देखो ना, ऑब्वियसली बात है, ट्वेंटी थाउजेंड मान लो मुझे ट्वेंटी थाउजेंड देना है तो मुझे वन फोर एट सेवन सिक्स मिलना है। अगर मुझे ट्वेंटी थाउजेंड मिलना है तो वन फोर एट सेवन सिक्स देना है, क्योंकि मैं फिक्स दूंगा तो फ्लोटिंग लूंगा ना, और दोनों का डिफरेंस क्या है, one four eight seven six minus twenty thousand कितना आ रहा है, फाइव वन टू फोर आ रहा है। तो ऑब्वियस बात है five one two four is the answer हो जाएगा आपका। ये नेट आपका अमाउंट इतना में सेटल होगा नेट पे। एग्रीड, समझ में आया? बिल्कुल आराम से परफेक्ट। डायरेक्टली भी निकाल सकते थे इसका एंड वाला, एट परसेंट देना है, सिक्स परसेंट लेना है मान लो, तो टू परसेंट का डिफरेंस आया ना, टू परसेंट तो पूरे साल का हुआ, तो एक साल का कितना हुआ, वन परसेंट ही हुआ, छः महीने का वन परसेंट हुआ ना, क्योंकि पूरे साल का टू परसेंट हुआ तो, तो छः महीने का वन परसेंट, फाइव लाख का वन परसेंट कितना होता है, फाइव थाउजेंड होता है, तो अप्रोक्सीमेटली फाइव थाउजेंड के आसपास का तो आंसर आएगा, फाइव वन टू फोर है हमारा। अच्छा यहाँ पर देखो इन्होंने three thirty by three sixty बोल दिया ऐसा सिचुएशन में, ठीक है, मैंने, मैं ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं पढ़ना चाहता था, अच्छी बात है, कोई बात नहीं। तब तो यहाँ पर क्या आएगा पता है, यहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड ही आएगा, thirty by three sixty days लोगे, और यहाँ पर भी फिर पता है क्या आएगा, फिफ्टीन थाउजेंड आएगा। तब अगर ये थ्री सिक्सटी डेज ले लेंगे तो तब भी फिफ्टीन थाउजेंड नहीं आएगा। काम करते हैं ना, इसका परफेक्ट आंसर निकाल ही लेते हैं। छोड़ो, ये मैंने समझाया सारा परफेक्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ परफेक्ट है, बस मैं यहाँ पर प्रॉपर सोल्यूशन बता देता हूँ आपको। पहले वाले का क्या होगा, पहले वाले का होगा आपका फिक्स्ड वाला जो पेमेंट है ना वो होगा, देखो यहाँ फाइव लाख इंटू एट परसेंट होगा, इंटू वन एटी वन डेज इन्होंने बोला ना, थ्री सिक्सटी डेज इन्होंने लेने को बोला है हमें, थ्री सिक्सटी फाइव ही लेना चाहिए भाई, थ्री सिक्सटी फाइव ही होते हैं, पर थ्री सिक्सटी बोल दिया तो हम कैसे मुकर सकते हैं। इनका क्वेश्चन के हिसाब से हम करें तो बेटर रहेगा ना, into one eighty one divided three sixty five, sorry three sixty, three sixty, हाँ, तो आ रहा है आपका ट्वेंटी थाउजेंड ट्रिपल वन, यह है आपका। दूसरे वाले का अगर हम फ्लोटिंग का बात करें, फाइव लाख का six percent into one eighty one by three sixty है ना, ये आएगा वन फाइव जीरो एट थ्री, ये आ गया दोनों वाला। और आपका सेटलमेंट क्या होगा फिर, two zero triple one minus one five zero eight, five zero two eight आ रहा है, ये आपका सेटलमेंट हो गया। तो यहाँ पर देखो हम वन एटी वन डेज ले लेंगे, नीचे थ्री सिक्सटी फाइव डेज की जगह थ्री सिक्सटी डेज इसलिए लिया क्योंकि क्वेश्चन ने मेंशन किया थ्री सिक्सटी डेज लो, बस ये कारण था। डन, सिंपल क्वेश्चन था, बस हमने वो डेज का यहाँ पर हेरा फेरी था इनका, तो उसकी वजह से हमने डबल डबल इसको सोल्यूशन किया, अदरवाइज सिंपल क्वेश्चन था। अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, अच्छा क्वेश्चन है, स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करते हैं question number eleven. Derivative bank entered into a plain vanilla swap through an overnight index swap on a principal of rupees ten crore.
नॉशनल अमाउंट है आपका, यहाँ ध्यान रखना, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, नॉशनल अमाउंट हमने रखा है जिसमें हम स्वैपिंग करना चाहते हैं वो है टेन करोड़ का, ठीक है। And agree to receive MIBOR, देखो ना डेरिवेटिव बैंक क्या करेगा, माइबर रिसीव करेगा, मतलब माइबर का मतलब तो फ्लोटिंग हो गया ना, फ्लोटिंग हो गया ना, overnight floating rate for a fix payment और फिक्स पे करेगा। मतलब मुझे अभी तक ये पता चला कि जो डेरिवेटिव बैंक है, ये जो डेरिवेटिव बैंक है ये आपका फिक्स्ड पे करेगा और फ्लोटिंग रिसीव करेगा। साफ साफ कह दिया इन्होंने, है ना, कि यहाँ पर फिक्स पेमेंट होना है और कहाँ गया माइबोर रिसीव होना है, मतलब फ्लोटिंग रिसीव होना है। समझ में आया यहाँ पर अच्छे से। The swap was entered into on Monday second August 2010, Monday को एंटर हुआ swapping and was to commence on third August 2010। तो देखो ना, सेकेंड अगस्त अगर मंडे है तो थर्ड अगस्त ऑब्वियसली क्या होगा, ट्यूसडे होगा, ट्यूसडे से ही काम चालू हुआ है। And run for a period of seven days. अब रेस्पेक्टिव माइबोर का रेट बता दिया उन्होंने, ट्यूसडे टू मंडे कितना है, ट्यूसडे से लेके मंडे तक का अलग अलग दिन का, हर दिन का इन्होंने बता दिया मैं। फिर आगे ये वाला लाइन हम पढ़ेंगे, थोड़ा सा रुक के पढ़ेंगे इसको, हम अभी नहीं पढ़ते। नोट्स में क्या लिखा हुआ है देखो, संडे इज हॉलीडे, संडे आपका छुट्टी है, work in rounded rupees and avoid decimal places. तो देखो संडे अगर छुट्टी है, ये तो पहला ट्यूसडे का रेट हो गया, ट्यूसडे का रेट हो गया ये, ये आपका रेट हो गया वेडनेसडे का, ये आपका हो गया थर्सडे का रेट, ये आपका हो गया फ्राइडे का रेट, ये आपका हो गया सैटरडे का रेट, क्योंकि संडे तो छुट्टी बोल दिया, यानी ये मंडे का हो गया। ट्यूसडे से मंडे तक का रेट, संडे का रेट नहीं है, मतलब आपको ध्यान में रखना है सैटरडे संडे हम एक साथ निकालेंगे। संडे स्वैपिंग तो होगा, बस छुट्टी उस दिन, तो उस दिन का नया रेट नहीं निकलेगा, तो सैटरडे संडे का एक साथ ही सेटलमेंट होगा, एक साथ ही, कंपाउंडिंग भी नहीं होगा सैटरडे संडे। हालांकि ट्यूसडे का अलग से कंपाउंडिंग होगा वेडनेसडे के साथ, पर सैटरडे संडे एक साथ ही होगा, क्योंकि संडे छुट्टी है तो उस दिन आपको पैसा मिलेगा नहीं सैटरडे को रात को, संडे को आप री इन्वेस्ट नहीं कर पाओगे, ये आपको समझना है। तो सैटरडे संडे एक साथ ही होगा, टू डेज कंपाउंडिंग हो जाएगा, जो कि हम करेंगे भी तो समझ में आएगा। तो अब हम क्या कर सकते हैं, अब आप बोलोगे अच्छा माइबोर तो फ्लोटिंग होते हैं, माइबोर फ्लोटिंग होता है तो फ्लोटिंग का रेट दिया हुआ है इन्होंने, फिक्स का रेट तो दिया ही नहीं इन्होंने, ऐसा क्यों कर दिया, फिक्स का रेट क्यों नहीं दिया, फिक्स का रेट भी देना चाहिए था। तो फिक्स का रेट पता है क्यों नहीं दिया, क्योंकि फिक्स हमें निकालना है, calculate fix rate and interest under both the legs, हमें फिक्स का रेट निकालना है, क्यों, और हमें दे दिया सेटलमेंट अमाउंट। तो देखो ना फ्लोटिंग और फिक्स का दोनों का वैल्यू पता होने से हम सेटलमेंट अमाउंट निकाल सकते हैं ना, इन्होंने फ्लोटिंग और सेटलमेंट दे दिया, तो ये सेटलमेंट का और फ्लोटिंग का यूज लेके हम क्या कर सकते हैं, फिक्स का रेट निकाल सकते हैं। समझ में आया हमें यहाँ पर। तो अब यहाँ पर अब देखो अब मुझे क्या करना है, अब यहाँ पर मेरे पास देखो अलग अलग रेट है ना, तो मैं लिखूंगा यहाँ पर, चलो थोड़ा सा डिटेल में लिखवा देता हूँ एक बार। क्वेश्चन नंबर इलेवन, ट्यूसडे का rate, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday एक साथ होगा मैंने बताया था, और मंडे।
है ना। ट्यूसडे का रेट क्या है, सारे ध्यान रखना पर एनम होते हैं। ये seven point seven five percent obviously per annum है, ये आपका seven point seven five percent क्या है, ऑब्वियसली पर एनम है। ये सारे रेट लिख देता हूँ मैं, eight point one five, eight point one two percent per annum, seven point nine five, seven point nine eight percent per annum, और इधर आ गया एट पॉइंट वन फाइव, है ना। हो गया, सारा लिख दिया मैंने यहाँ पर। देखो तो सारा मैंने रेट्स यहाँ पर अच्छे से लिख दिया। अब आप देखो ये तो पर एनम है, मुझे तो सिर्फ सिंगल डे का चाहिए, ट्यूसडे से लेके मंडे तक का, सिर्फ एक दिन का। इसमें से मुझे एक दिन का रेट निकालना है, तो मैं कैसे निकालूंगा एक दिन का रेट? आप एग्जाम में शॉर्टकट में करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर अभी मैं आपको समझाने के लिए एकदम पूरा लिख रहा हूँ। तो देखो मैं one by three sixty five days से डिवाइड कर दूंगा ना, तब मेरा एक दिन का आ जाएगा। तो seven point seven five percent जो है डिवाइडेड बाय कर देंगे थ्री सिक्सटी फाइव डेज, कितना आएगा point zero two one two three, point zero two one two days आया आपका, ये ये आया आपका। फिर नेक्स्ट वाला हम ले लेते हैं यहाँ पर eight point one five percentage into one by three sixty days, ये वाला भी लिखेंगे एट पॉइंट वन टू परसेंट। इतना आपको एग्जाम में नहीं लिखना, मैं आपको बस अभी समझाने के लिए थोड़ा सा कर रहा हूँ, ऐसे लिख रहा हूँ। आपको लगता है आपको ये सब आ रहा है तो थोड़ा सा फॉरवर्ड कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप रिकॉर्डेड देख रहे हो फॉरवर्ड कर लो। थ्री सिक्सटी फाइव डेज यहाँ पर ये आ जाएगा। और देखो सैटरडे संडे यहाँ पर दो दिन है ना, क्योंकि मैंने बताया था संडे छुट्टी है, तो ये वाला ध्यान रखना। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे पता है, seven point nine eight percent हम एक साथ दो दिन का करेंगे, कि सैटरडे और संडे एक साथ दो दिन का करेंगे, यहाँ पर कंपाउंडिंग नहीं हो सकता। Two days by three sixty five days हो जाएगा ये। और यहाँ पर ये एक ही दिन का, तो eight point one five percent one by, तो मेरा कहना ये था सिर्फ आपको कि ये वाले पे आपको ध्यान देना, ये वाला तो टू डेज आपका, इस पे ध्यान देना आपको बस, हो गया। अब हम देखो सबका निकाल लेते हैं परसेंटेज। यहाँ पर दूसरे वाले का क्या आएगा, eight point one five divided three sixty five days, कितना आया point zero double two three two क्या आया। और देखो यहाँ पर भी लिख सकता हूँ मैं point zero double two three two, क्योंकि इसका भी eight point one five percent same है, one by three sixty five days है, तो मैंने सेम लिख दिया eight point one two divided three sixty five, point zero triple two four six, triple two, ये मैंने पांच डिजिट ही लिख रहा हूँ मैं यहाँ पर। फिर next seven point nine five three sixty five point zero two one seven eight percentage लिख दिया। और नेक्स्ट वाला आपका दो दिन का एक साथ हो रहा है ना, seven point nine eight into two divided three sixty five, यार point zero four three seven two, परसेंटेज आ रहा है। तो देखो ना, मुझे अगर मैं जो भी पैसा लगाता हूँ, अगर मैं जो भी पैसा लगाता हूँ मुझे पहले दिन इतना इंटरेस्ट मिलेगा। अब नेक्स्ट डे उस कंपाउंडिंग पे चढ़ेगा, उस कंपाउंडिंग पे मुझे इतना मिलेगा, फिर नेक्स्ट डे इतना मिलेगा, ऐसे करते करते मेरा अमाउंट होगा। तो यहाँ पर देखो नोशनल अमाउंट क्या है, नोशनल अमाउंट आपने कितना रखा है, टेन करोड़ रखा है ना, टेन करोड़ का नोशनल अमाउंट है, तो ये तो माइबोर का रेट है जो हमें मिलेगा। तो हम ये कह सकते हैं फ्लोटिंग रिसीव्ड कितना होगा, ये हम निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, हम बोलेंगे नोशनल अमाउंट जो आपका है वो टेन करोड़ है, तो टेन करोड़ को मैं ऐसे लिखूंगा, टेन करोड़ पे देखो पहला एक दिन का मुझे मिलेगा interest point zero two one two three percentage मुझे पहला दिन का मिलेगा। फिर वो पूरे एंटायर पे मुझे नेक्स्ट डे मिलेगा point zero double two three two percentage. फिर पूरे एंटायर पे मुझे मिलेगा point zero two one seven eight percent, क्योंकि इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट चढ़ती जाएगा ना नेक्स्ट डे, क्योंकि एक दिन का इंटरेस्ट आपको मिलेगा तो आपका वैल्यू बढ़ती जाएगा आपका। और फिर नेक्स्ट दिन पूरे एंटायर पे मिलेगा मुझे point zero two one seven eight percentage. आप चाहो तो एग्जाम में डायरेक्टली लिख सकते हो, ये नहीं दिखाओगे तो भी चलेगा, आपके ऊपर है, क्योंकि आपको टाइम भी तो सेव करना है, पर यहाँ पर आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने पूरा लिख दिया। फिर नेक्स्ट आपको मिलेगा point zero double two three percentage. तो देखो ये रहा ट्यूसडे का, वेडनेसडे का, थर्सडे का, फ्राइडे का, सैटरडे संडे दोनों का हो गया, ये, ये मंडे का हो गया। अब हम क्या करेंगे, इंटरेस्ट पूरे पे चढ़ाएंगे, यानी कंपाउंडिंग करते हुए चढ़ाएंगे। तो देखो कैलकुलेटर में मैं कैसे लिखूंगा, टेन करोड़ लिखा मैंने, टेन करोड़ लिख दिया मैंने, प्लस करूंगा ten crore plus point zero two one two three percentage का सिंबल लगाऊंगा, फिर उसी अमाउंट पे प्लस करूंगा point zero double two three two percentage, फिर उसी अमाउंट पे प्लस करूंगा point zero two one seven eight percentage का सिंबल लगाऊंगा, फिर प्लस करूंगा पॉइंट दो point zero two one seven eight आ गया, गड़बड़ हुआ है क्या देख लेते हैं, zero double two, two one two three double two zero double two four, अच्छा यहाँ पर एक हमने गलत लिख दिया, कोई बात नहीं, फटाफट से zero double two three two के बाद एक स्किप हो गया ना, point zero triple two four क्या आएगा, ये सही है, अभी परफेक्ट है, हाँ अभी सारा परफेक्ट है, वापस से कर लेते हैं, ठीक है। टेन करोड़, माफ़ करना थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग गया, टेन करोड़ हो गया, ठीक है, तीन छः आठ तीन आठ, ठीक है, plus point zero two one two three percentage plus point zero double two three two percentage plus point zero triple two four percentage plus point zero two one seven eight percentage plus point zero four three seven two percentage plus point zero double two three two percentage. ये आ रहा है आपका आया one double zero one five three seven zero six आ रहा है आपका। तो देखो ना, टेन करोड़ का नोशनल अमाउंट जो था आपका वो बन गया ten crore one lakh fifty three thousand seven hundred six. मतलब हम ये कह सकते हैं कि आपका फ्लोटिंग इंटरेस्ट क्या हुआ फिर?
फ्लोटिंग इंटरेस्ट आपका क्या हुआ, रिसीव होगा ना हमारा, फ्लोटिंग इंटरेस्ट तो रिसीव होगा हमारा कितना 153706 होगा, क्योंकि 10 करोड़ तो प्रिंसिपल अमाउंट था वो इसके अंदर जुड़ा हुआ है ना। या रिसीव नहीं लिखता हूँ, यहाँ पर लिखता हूँ फ्लोटिंग वैल्यू, ये इंक्लूडिंग प्रिंसिपल होगा, क्योंकि 10 करोड़ का प्रिंसिपल भी तो इसमें जुड़ा हुआ है, तो 10 करोड़ इसमें से हट जाएगा हमारा। मतलब हम कैसे करेंगे, one double zero one five three seven zero six minus one double zero double zero double zero double zero, hundred lakhs हो गया, थाउजेंड लाख्स होगा ना, हाँ सही है, थाउजेंड लाख्स सही है, 10 करोड़ है ना, हाँ परफेक्ट है। तो ये करेंगे तो 153706 आपका क्या है, फ्लोटिंग मेरा रिसीव्ड होगा 153706, मुझे पता चल गया। अब देखो ध्यान से सुनना, नेट सेटलमेंट हुआ जो, तो डेरिवेटिव बैंक को रिसीव हुआ, नेट सेटलमेंट में डेरिवेटिव बैंक को रिसीव्ड हुआ है। हमें क्या पता चला, derivative bank received on net settlement कितना मिला इसे, 317 मिला इसे। तो मेरा बात सुनो, अगर मुझे मिलना चाहिए 153706, मुझे मिलना है फ्लोटिंग, मुझे मिलना है 153706 मुझे मिलना है, और जब सेटल किया गया तो मुझे ही मिल रहा है 317, डेरिवेटिव बैंक मैं हूँ, मुझे ही मिल रहा है 317, तो ऑब्वियस सी बात है मुझे जितना मिलना है उससे मुझे कम देना पड़ेगा तभी तो मुझे मिलेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे 10 रुपीज़ मिलना है, अगर मुझे 10 रुपीज़ मिलना है और मुझे 7 रुपीज़ देना है, तभी तो मेरा 3 रुपीज़ का रिसीव्ड होगा ना, कि मुझे ज़्यादा मिलना है। तो यहाँ पर देखो मुझे इतना मिलना है 153706 मिलना है और सेटलमेंट होने पर मुझे 317 मिल रहा है, रिसीव हो रहा है मुझे ये, तो ऑब्वियस बात है फिक्स का अमाउंट तो कम आएगा, तो फिक्स का अमाउंट कितना आएगा, तो फिक्स्ड पेमेंट कितना होगा, अगर फ्लोटिंग इतना रिसीव हो रहा है, सेटलमेंट में इतना मिल रहा है, तो फिक्स्ड का पेमेंट होगा 153706 माइनस 317 माइनस 317, 153389। मतलब मुझे 153389 देना है और मुझे 153706 मिलना है, तभी तो मुझे ज़्यादा मिलना है, तो इसलिए 317 मुझे नेट सेटलमेंट में मिल रहा है। तो मुझे पता चल गया कि मेरा फिक्स्ड पेमेंट कितना आएगा, 153389 मेरा फिक्स्ड पेमेंट आएगा। अब हम लोग निकाल सकते हैं फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट। कैसे निकालेंगे फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट? आराम से 153389 फिक्स का पेमेंट था, कितना अमाउंट पे, नॉशनल अमाउंट क्या था, 10 करोड़ था, यानी 1000 लैक्स, ये आ गया, इंटू 100 करेंगे। अब ये तो आपको मिला कितने दिन हो गए, तो 7 डेज का है, तो हम क्या करेंगे, डिवाइडेड बाय 7 डेज कर देंगे। ऑब्वियस बात है one five three double, one five double three eight nine ये जो फिक्स का पेमेंट है ये 7 डेज का तो हम लोग कर रहे हैं, ट्यूसडे से लेके मंडे तक का, तो मैंने डिवाइड बाय 7 डेज कर दिया तो 1 डे का आ गया, मल्टीप्लाइड बाय 365 डेज कर दूंगा ना तो पर एनम आ जाएगा, क्योंकि हम हमेशा fix rate of interest per annum में बताते हैं। तो अब हमारा ये करने पर पर एनम आ जाएगा। करते हैं अब हम 153389 into 100 into 365 divided 7 divided 1 0 0 0 0।
यार seven point nine nine eight percent, यानी हम कह सकते हैं एट परसेंट अप्रोक्स। फिक्स का रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका क्या आएगा, एट परसेंट अप्रोक्स आएगा। सिंपल तरीके से हमने निकाल लिया। तो अब हमने क्वेश्चन हमें क्या पूछा, क्वेश्चन में पूछा फिक्स रेट बताऊं, हमने बता दिया eight percent. Interest under both the legs हमने बता ही दिया, हमारे पास है ना एक तो one five three seven zero six है फ्लोटिंग वाला, और one five double three eight nine आपका फिक्स्ड वाला है। तो हमने इंटरेस्ट भी बता दिया, दोनों लेग्स का फिक्स्ड और फ्लोटिंग का दोनों का इंटरेस्ट भी बता दिया। तो आपका आंसर क्या क्या होगा, एक तो ये आंसर है आपका, एक ये आंसर है आपका, और एक ये आंसर है आपका। ये तीनों आंसर हो गया आपका। डन। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है एंड ये I think मुझे याद है आरटीपी ना कहीं पर ये क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। क्वेश्चन हमने इजीली वे में सोल्व किया। एग्जाम में आपको क्या करना है, इतना कैलकुलेशन मत दिखाना, सीधा एक दिन का परसेंटेज निकालना और सारा लगाते जाना, बस ये वाला ध्यान रहे, ये टू डेज का है आपका, ये आपको ध्यान पे रखना है, ये आपका टू डेज का है, ये आपको ध्यान पे रखना है, ठीक है। ये आप यहाँ पर गड़बड़ मत करना, ऐसा करके लगा लगा के आप निकालोगे और समझ में आ गया। चलो डन, आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं question number ten. A incorporation and B incorporation intend to borrow dollar two lakh and dollar two lakh in yen respectively. मतलब क्या इसका, A incorporation dollar two lakh borrow करना चाहता है, लेकिन बी इनकॉर्पोरेशन को डॉलर में इंटरेस्ट नहीं है, बी इनकॉर्पोरेशन येन बोरो करना चाहता है पर डॉलर टू लाख का इक्विवेलेंट अमाउंट। मतलब हमें ये समझ में आया कि ए को क्या चाहिए, ए को चाहिए डॉलर और बी को चाहिए येन, ये आपको समझना है। हाँ, डॉलर टू लाख इसे चाहिए तो इसे भी येन उतना ही चाहिए जो डॉलर टू लाख का वैल्यू का हो, उतना ही चाहिए, मतलब अमाउंट दोनों का सेम है, बस एक को येन चाहिए और एक को डॉलर चाहिए। तो हमें पता चल गया कि ए का डिजायर जो है, ए का डिजायर क्या है, डॉलर बोरो है, है ना, और बी का डिजायर क्या है, येन है। अब यहाँ पर आप देखो कंपनी दिया हुआ है ए इनकॉर्पोरेशन, बी इनकॉर्पोरेशन दिया हुआ है। ए इनकॉर्पोरेशन अगर येन बोरो करता है, येन का लोन लेते हैं इनकॉर्पोरेशन, तो इसका फाइव परसेंट लगेगा, और बी इनकॉर्पोरेशन येन में बोरिंग करते हैं तो इसका एट परसेंट लगेगा, और वही ए इनकॉर्पोरेशन डॉलर बोरो करता है तो उसका नाइन परसेंट लगेगा, और बी इनकॉर्पोरेशन डॉलर बोरो करता है तो टेन परसेंट लगेगा। अब मेरा बात सुनो, ए इनकॉर्पोरेशन को क्या चाहिए, डॉलर, यानी ए इनकॉर्पोरेशन का तो डिजायर ये रहा, डॉलर ये रहा, डॉलर तो ये रहा ए का, तो ये ए इनकॉर्पोरेशन का डिजायर है, ये हमें पता चला। और बी इनकॉर्पोरेशन को क्या चाहिए, येन, येन तो यहाँ पर है, बी का कॉलम येन हो गया, तो ये बी का डिजायर है। अब आप देखो ना, ए चाहे तो स्ट्रेट अवे नाइन परसेंट में बोरो कर सकता है जो इसका डिजायर है डॉलर, और बी भी एट परसेंट में बोरो कर सकता है। तो देखो ना, ए का इंटरेस्ट लगा नाइन परसेंट और बी का इंटरेस्ट लगा एट परसेंट, तो दोनों का मिला के कितना लगे, सेवनटीन परसेंट हो गया ना। नाइन और एट मिला के क्या हो गया, सेवनटीन परसेंट होता है आपका दोनों का मिला के। और अगर हम देखें कि अगर ए जो है वो अपना बोरो ना करे, अगेंस्ट द डिजायर जाए, तो वो येन बोरो करके क्या कर सकता है, ये येन फाइव परसेंट में बोरो करके वो पास ऑन कर सकता है ना बी को, और बी भी क्या करेगा फिर, डॉलर बोरो करेगा टेन परसेंट में पास ऑन कर देगा किसको, ए को। मतलब दोनों अगेंस्ट द डिजायर जाके क्या करेंगे, लोन बोरो कर सकेंगे और पास ऑन कर देंगे। तो ऐसा सिचुएशन में क्या कोई बेनिफिट आ रहा है, देखते हैं। देखो यहाँ पर नाइन परसेंट में बोरो करेगा और ये एट परसेंट में बोरो करेगा, जो कि इनका डिजायर है, तो इनका सेवनटीन परसेंट लगेगा दोनों का मिला के। वही ये लोग अगर अगेंस्ट द डिजायर बोरो करके स्वैपिंग कर ले आपस में, मतलब ए येन बोरो करके बी को पास कर देगा और बी डॉलर बोरो करके ए को पास कर देगा। तो ऐसा सिचुएशन में फाइव और टेन मिला के कितना लगा, फिफ्टीन परसेंट लगा ना। तो जहां पर सेवनटीन परसेंट लगता था वहां पर फिफ्टीन परसेंट में काम बनेगा, तो अल्टीमेटली टू परसेंट का क्या आएगा, गेन आएगा। ये हमने समझा, अल्टीमेटली टू परसेंट का गेन आएगा। मतलब मुझे आपको ये समझाना था कि यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम अगेंस्ट द डिजायर जाएंगे। अगेंस्ट द डिजायर जाने का मतलब ये नाइन परसेंट जो इसका डिजायर था इस पर ये बोरो नहीं करेगा, बी भी येन बोरो नहीं करेगा, दोनों अगेंस्ट द डिजायर जाके बोरो करेंगे। ये वाला, यानी ए को डॉलर बोरो करना है, पर मैंने आपको समझाया था ए येन बोरो करेगा, बी को येन बोरो करना है पर बी डॉलर बोरो करेगा, यानी ए फाइव परसेंट में येन बोरो करेगा और बी टेन परसेंट में डॉलर बोरो करेगा। ये हमने समझ लिया। आगे देखते हैं, एक्सचेंज रेट दिया हुआ है dollar one equal yen one twenty, आगे बाद में काम आएगा। अब हम देखते हैं, अब अगर मैं बताऊं आपको कि यहाँ पर मैं लिखता हूँ ए और यहाँ पर मैंने लिखा बी, एक बार मैं शॉर्टकट में आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, बाकी मैं आगे क्वेश्चन को प्रेजेंट भी कर दूंगा सॉल्यूशन को, क्योंकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अब देखो ए क्या करेगा, येन बोरो करेगा। अब अमाउंट तो इक्विवेलेंट ही है, तो एक बार येन और डॉलर को भूल जाओ, एक बार रेट्स को सिर्फ कंसिडर करो, क्योंकि इक्विवेलेंट येन जो डॉलर का ही येन बोरो करने वाला है, तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा आपका। तो यहाँ पर आप देखो ए अगर येन बोरो करेगा तो ए का इंटरेस्ट कितना आउटफ्लो होगा, फाइव परसेंट लगेगा। तो ए का फाइव परसेंट आउटफ्लो होगा, तो मतलब फाइव परसेंट लेते हैं हम। ये किसको देगा, ए बैंक को देगा जिससे ये बोरो करेगा, है ना। फाइव परसेंट ये येन बोरो करेगा तो ये किसको दे देगा, बैंक को दे देगा। और बी भी क्या करेगा, बी डॉलर बोरो करेगा, तो बी को बैंक को देना पड़ेगा कितना, टेन परसेंट, यानी बी का लगने वाला टेन परसेंट। और बी भी किसको देगा, बैंक को देगा। यानी ए बैंक को देगा फाइव परसेंट येन बोरोइंग के लिए, बी देगा बैंक को टेन परसेंट डॉलर बोरोइंग के लिए। ये कर दिया। अब आगे इन लोग क्या करेंगे, फ्लिप करके स्वैपिंग कर लेंगे, यानी डॉलर पास ऑन कर दिया जाएगा ए को और येन पास ऑन कर दिया जाएगा बी को। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन ने क्या बोला, they entered in a currency swap under which it is agreed that B incorporation will pay. यानी यहां पर क्या बोला गया, एक एग्रीमेंट किया जहां पर बी ए को पे करेगा कितना, at the rate one percent over the yen loan interest rate which the latter will have to pay as a result of the agreed currency swap. यहां तक अगर हम बात करें तो ये कहना चाहते हैं कि बी जो है ना वो ए को वन परसेंट ज्यादा देगा जो येन का पेमेंट ए किया है उस पर। यानी देखो ना ए कितना पेमेंट किया, ए तो फाइव परसेंट पेमेंट, पेमेंट कर रहा है बैंक को, ए फाइव परसेंट पेमेंट कर रहा है ना बैंक को येन का बोरोइंग पे, और येन का किसके लिए बोरो कर रहा है, बी के लिए बोरो कर रहा है, तो बी क्या करेगा, फाइव परसेंट बैंक को जाना है ना, बी एक परसेंट ज्यादा देगा। इन्होंने वापस से रिपीट करता हूँ, B incorporation will pay A incorporation 1% over the yen loan interest rate, यानी येन का जो लोन इंटरेस्ट रेट है 5%, उस पर 1% ज्यादा देगा कौन, बी ए को दे देगा, क्योंकि ए ने बैंक को चुकाया ना, मतलब बी यहां पर देगा कितना, 6% देगा। किसको देगा, ए को देगा। तो बी का तो गया 6% और ए का आया, तो ए का आएगा प्लस होगा 6%। किससे आया, ए का बी से आया, यानी बी का गया 6% और ए के पास आया 6%, ये हमने समझ लिया, डन यहां पर, इसलिए बी का नेगेटिव है, ए का पॉजिटिव है, खत्म। आगे बढ़ते हैं। Whereas A incorporation will reimburse interest to B incorporation. अब देखो बी ने भी तो बैंक को चुकाया है, 10% चुकाया ना बी ने बैंक को, तो ए भी बैंक बी को रिम्बर्स करेगा। ए बी को कितना रिम्बर्स कर रहा है, to the extent of 9%। A B को 9% दे रहा है, सीधा बता दिया, यानी ए का जाएगा माइनस नाइन परसेंट होगा, किसको दिया, बी को दिया, और बी का तो आया, बी का प्लस नाइन परसेंट होगा, किससे आया, ए से आया, मुझे ये समझ में आया। तो अब हम देखते हैं अल्टीमेटली ए का लगा कितना और बी का लगा कितना। देखो ए का 5% गया बैंक के पास, ए का 6% आया बी से, और ए का 9% गया बी के पास, तो अल्टीमेटली ए का गया कितना, minus five minus nine, fourteen minus पे और सिक्स प्लस पे, यानी अल्टीमेटली माइनस एट परसेंट ही तो हुआ, यानी 8% इसका लगा, माइनस एट परसेंट मतलब 8% इसका नेट इंटरेस्ट लगा, तीनों का हम एडजस्ट कर देंगे। तो वही बी का बात करें, minus ten minus six minus sixteen plus nine करेंगे तो माइनस सेवन परसेंट आया, ये आ गया हमारा। तो मतलब हमें पता चला कि ए का यहाँ पर ए का नेट आउटफ्लो जो है वो कितना है, 8% है, वही बी का नेट आउटफ्लो जो है वो कितना है, 7% है। पर देखो ना, अगर ए अपना डिजायर में सीधा बोरो करता, ए का डिजायर था डॉलर और ए अगर डॉलर बोरो करता तो ए का लगता कितना, 9% लगता ना। ए का डिजायर से अगर वो डायरेक्टली बोरो करता, कोई स्वैपिंग वगैरह नहीं कराता, तो ए का 8 की जगह लगता कितना, 9%, यानी इंस्टेड ऑफ 9% इसका लगा 8%, ये समझ में आया। और वही बी, बी अगर डायरेक्टली बोरो करता अपना डिजायर पे तो बी का 8% लगता, यन बोरोइंग डायरेक्ट करता डिजायर पे, कोई स्वैपिंग वगैरह नहीं करता, बी का 8% लगता, पर लगा कितना 7, यानी इंस्टेड ऑफ 8% बी का लगा कितना 7। तो मैंने आपको बताया था ना, डायरेक्टली करने पर 9 और 8 17 लगता, दोनों का मिला के 17 लगता, पर स्वैपिंग कराने से दोनों का कितना लग रहा है, 8 और 7 मिला के 15 लग रहा है ना। ये तुमने बोला था कि जहां पर 15 लग रहा है आपका दोनों का मिला के, पर लगता कितना 17%, मतलब 2% का गेन हुआ था। ये हमने पहले ही बताया था मैंने आपको, यहाँ पर 2% का गेन मैंने रब कर दिया वो, चलो ठीक है। तो 2% का गेन मैंने पहले आपको बताया था, क्यों, क्योंकि 8 और 9 मिला के 17 हो रहा है, पर वही हम अगर 5 और 10 को देखें तो 15% में काम बन रहा है, मतलब 2% का फायदा हो रहा है हमारे यहाँ पर। तो हमने ये समझे यहाँ पर कि इनका यहाँ पर फायदा हो रहा है स्वैपिंग कराने से, मतलब स्वैपिंग करने पर इनका फायदा हो रहा है कितने का, 2% का फायदा हो रहा है। और वो कैसे पता चला, देखो ए का 9 की जगह पे 8 लग रहा है, यानी ए का गेन आया कितना वन परसेंट, ए का गेन आया वन परसेंट, और वही बी का भी देखो एट की जगह पे कितना लग रहा है, सेवन लग रहा है, तो बी का भी गेन आया कितना, वन परसेंट, ये गेन आ गया। मतलब दोनों का गेन जो है वन परसेंट वन परसेंट दोनों का गेन हुआ, ये हमने निकाला। और हम ये भी कह सकते हैं यहाँ पर वैल्यू में ए का जो गेन हुआ है वो कितना हुआ है, one percent of dollar two lakh की तो बोरोइंग की है, यानी डॉलर टू थाउजेंड का ए का गेन हुआ है, ये हमने समझा। और अगर हम बात करें बी का, बी का भी गेन हुआ है कितना, वन परसेंट हुआ है, और उसने भी तो डॉलर टू थाउजेंड का इक्विवेलेंट ही तो बोरो किया है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, डॉलर का येन कन्वर्ट करके दिखा देंगे। येन का रेट क्या है बताया हुआ है ना, येन का रेट है वन ट्वेंटी, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, डॉलर का इक्विवेलेंट को कन्वर्ट कर देंगे वन ट्वेंटी से, तो ये बन जाएगा येन। तो हम देखो डॉलर टू लाख का वन परसेंट होता है टू थाउजेंड डॉलर का, इसका भी गेन हुआ, पर ये इक्विवेलेंट येन में बताए तो इंटू वन ट्वेंटी कर देंगे, क्योंकि येन में कन्वर्ट करना है तो वन ट्वेंटी आपका है ना, पर डॉलर वन ट्वेंटी येन है, तो इससे क्या आ रहा है, बी का गेन टू लाख फोर्टी थाउजेंड येन पे गेन आ रहा है। तो मतलब हमारा आंसर ये रहा, हमारा आंसर यही है कि ए का गेन हुआ डॉलर टू थाउजेंड और बी का गेन हुआ येन टू लाख फोर्टी थाउजेंड। ये तो मैंने आपको समझा दिया पूरा अच्छी तरीके से समझ लिया हमने शॉर्टकट में, पर इसको ऐसे तो प्रेजेंट नहीं करेंगे ना। तो अब हम मैं फटाफट से आपको दिखा देता हूँ कि प्रेजेंट कैसे करना है। अगर आप बोलोगे आईसीए का सोल्यूशन, मैं आपको दिखाऊंगा, आप डर जाओगे। चलो दिखाई देता हूँ पहले आईसीए का सोल्यूशन ये रहा क्वेश्चन। आईसीए का सोल्यूशन अगर आप करोगे तो आप पागल हो जाओगे, इतना बड़ा बड़ा सोल्यूशन उन्होंने किया है। और एंड में आपको पता है, एंड में वही निकाला जो हमने निकाला, सेविंग ऑफ वन परसेंट कंक्लूजन। और यहाँ पर भी देखो इतना बड़ा सोल्यूशन करके सेविंग ऑफ वन परसेंट का कंक्लूजन निकाला। तो जो हमने किया वही इन्होंने किया है, वैसे ही किया इन्होंने, बस इनका लंबा चौड़ा आंसर हम ऐसा लिखेंगे एग्जाम में तो एक ही क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे एग्जाम में, और कोई क्वेश्चन सॉल्व होगा भी नहीं आपका, फिर सारा इसी में टाइम चला जाएगा आपका। तो ऐसा गलती नहीं कर सकते ना, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ, मैं जैसा प्रेजेंट कर दे रहा हूँ वैसा प्रेजेंट करना, बात खत्म। यहाँ पर हम लिखेंगे ए का बात करेंगे यहाँ पर हम, और नीचे हम बात करेंगे बी का। तो ए का अगर हम बात करें, एक आउटफ्लो टू बैंक लिखेंगे ए का ऑन येन बोरोइंग, क्योंकि ए तो अगेंस्ट द डिजायर जाके येन बोरोइंग कर रहे हैं ना, तो इसका आउटफ्लो टू बैंक कितना हो रहा है, फाइव परसेंट हो रहा था। और अगर हम बात करें बी का, बी का आउटफ्लो होगा to bank on dollar borrowing, ये येन बोरोइंग किसके लिए कर रहा है, फॉर बी, और ये किसके लिए कर रहा है, फॉर ए। यानी यहाँ पर देख लो, यहाँ पर ए का लगेगा येन में फाइव, बी का टेन लगेगा, जो हमने पहले लिख लिया था। ये आएगा कितना, टेन परसेंट। तो ध्यान रहे ये आपका आउटफ्लो है, ये भी आपका आउटफ्लो है, मैंने लिख दिया। अब आगे, आगे क्या बोला गया कि बी ए को देगा वन परसेंट ओवर द येन, यानी सिक्स परसेंट देगा बी को ए को, तो बी का आउटफ्लो होगा।
Paid to A one percent over five percent, यानी सिक्स परसेंट इसका आउटफ्लो होगा, और यहाँ पर होगा inflow from B five plus one, है ना, यानी सिक्स परसेंट इसका इनफ्लो हो गया, इसका आउटफ्लो क्योंकि उसको दिया गया, इनफ्लो हो गया। फिर नेक्स्ट लास्ट में ए ने बी को दिया नाइन परसेंट, तो एक आउटफ्लो हुआ टू बी नाइन परसेंट, ये आपका हो गया आउटफ्लो, और यहाँ पर इनफ्लो फ्रॉम ए नाइन परसेंट, इसका क्या हो गया, इनफ्लो हो गया। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि नेट पे क्या हुआ, नेट आउटफ्लो कितना हुआ, फाइव और नाइन आउटफ्लो है, सिक्स इनफ्लो है, मतलब एट परसेंट आउटफ्लो इधर। और इधर अगर हम बात करें नेट आउटफ्लो कितना हो रहा है, आउटफ्लो आउटफ्लो सिक्सटी नाइन, यानी सेवन परसेंट आउटफ्लो हो रहा है, ये हमें पता चल गया। अब हम थोड़ा सा इस पर स्पेस बना लेते हैं। अब आप देखो यहाँ पर हम देखेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे इंस्टेड ऑफ, जो अगर आप डिज़ायर पे जाते तो नाइन परसेंट होता है ना आपका, इंस्टेड ऑफ नाइन आपका एट लगा, तो देयरफॉर गेन हो गया कितना, one percent of dollar two lakh, यानी डॉलर टू थाउजेंड का गेन हो गया यहाँ पर। और अगर हम इनका बात करें तो इसका लगा इंस्टेड ऑफ डायरेक्टली लेता है तो इसका एट परसेंट पड़ता, डिज़ायर में जाता, तो गेन इसका भी आया one percent of dollar two lakh का इक्विवेलेंट, यानी आप बोलोगे डॉलर टू थाउजेंड, और आपका सिंस येन पर डॉलर जो है वो है वन ट्वेंटी, देयरफॉर गेन, ये तो बी तो येन का चाहिए इसे, तो गेन भी येन में निकालेंगे, two thousand into one twenty, two lakh forty thousand yen इसका गेन हो गया। तब दोनों का इसका आंसर ये वाला हो गया, इसका ये वाला हो गया। और हम ये भी बोल सकते हैं और वन परसेंट गेन यहाँ पर और वन परसेंट गेन, परसेंट में भी बता देंगे, बस बात खत्म। तो डन। देखो सिंपल क्वेश्चन था, सिंपल वे में हमने किया, अंडरस्टैंडिंग लिया और अच्छी तरीके से कर लिया, ठीक है। सो, हमने डिस्कस किया अभी यहाँ पर interest rate risk management में सबसे पहले हमने ये समझा था कि कैप ऑप्शन बाई करते, फ्लोर ऑप्शन सेल करते, वो कैसे करते, डेट इज कॉलर स्ट्रेटेजी का अंडरस्टैंडिंग लिया, जो आपके प्रैक्टिस मैनुअल के अंदर दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसका आने का बहुत चांसेस रहेगा, दोनों न्यू सिलेबस ओल्ड सिलेबस दोनों के लिए चांसेस रहेगा, हमने वो समझा, अच्छे से क्वेश्चन किया। एंड उसके बाद मैंने आपको समझा फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है, फिर उसके भी क्वेश्चन आंसर हमने किए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। और मैंने एक और बात बताया था आपको, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर का मैंने आपको वादा किया कि आप वो वीडियो मेरा जो वहाँ पर, वहाँ से आप देख सकते हो प्ले स्टोर से आप जाके मेरा एप्लीकेशन डाउनलोड करके मैं वहाँ पर अनलॉक रख दूंगा, वो आप कर लेना। और ध्यान रहे जो कैप और फ्लोर वाला मैंने क्वेश्चन आपको बताया था आपका आईसीआई से मैच नहीं करेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था ना कि उनका गलत किया हुआ सोल्यूशन, तो ये ध्यान पे रखना आपको। एंड उसके बाद हमने पढ़ा FR के बाद हमने पढ़ा स्वैपिंग, तो स्वैपिंग भी हमने अच्छे से सीखा, क्वेश्चन आंसर भी किया हमने उसका, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे सारे मैंने कराई दिया आपको, अंडरस्टैंडिंग भी मैंने आपको दे दिया। और पहले derivatives में हमने ऑलरेडी फ्यूचर सीखा था, ऑप्शन सीखा था, बाइनोमियल मॉडल सीखा था, यानी ऑल टुगेदर मैंने आपका derivatives और interest rate risk management जो कि इंटर रिलेटेड है मैंने अच्छे से क्लियर करा दिया। एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है, देखो पसंद नहीं आ रहा कोई बात नहीं, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है, आपको बेनिफिट मिल रहा है, तो जरूर जरूर से सब्सक्राइब करना। चलो बाय बाय।